तो देखें, चैप्टर का नाम है स्ट्रेटेजिक चॉइसेस। चैप्टर के ओवरव्यू में सबसे पहले हमने ब्रॉड स्ट्रेटेजीज को पढ़ा। ब्रॉड स्ट्रेटेजी थी stability, growth and expansion, retrenchment, combination. One more time, stability, growth and expansion, retrenchment, combination. Example दिए थे हमने, स्टेबिलिटी पार्ले जी से, ग्रोथ और एक्सपेंशन पतंजलि और रिलायंस से, रिट्रेंचमेंट जेट सहारा और एयर इंडिया से, और कॉम्बिनेशन टाटा एंड सन्स जिसके हैं मल्टीपल प्रोडक्ट मल्टीपल सर्विसेज। उसके बाद सेकंड ऑप्शन था स्ट्रेटेजिक एग्जिट का। तीन एग्जाम्पल देखे थे हमने, टर्न अराउंड, डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन। टर्न अराउंड का मतलब होता है जब स्थितियां आपके विपरीत हो, उन स्थितियों से लौट के अच्छी स्थितियों में आना, मतलब लॉस मेकिंग से ब्रेक इवन और ब्रेक इवन से प्रॉफिट पे ले जाना अपने आप को। बाटा और रॉयल एनफील्ड बुलेट का हमने एग्जाम्पल दिया था। और डाइवेस्टमेंट जो है <clears throat> उसको हम पार्शियल लिक्विडेशन कहते हैं, क्योंकि इसमें हम सब कुछ नहीं बेचते, एक हिस्सा ही बेचा करते हैं, जबकि लिक्विडेशन में हम कंप्लीटली बेच दिया करते हैं, plant, machinery, land and so on. उसके बाद फिर उस क्षेत्र में काम नहीं करते। एग्जाम्पल जेट, सहारा, एयर और एयर इंडिया का हमने इसमें एग्जाम्पल लिया था। आज हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस पे, जिसमें बात होगी पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड की, और उसमें भी हम चार मेथड डिस्कस करने जा रहे हैं पोर्टफोलियो के। कौन से चार मेथड डिस्कस होंगे आज? आज डिस्कस होगा आइगोर एनसॉफ मैट्रिक्स, फिर डिस्कस होगी एडीएल, फिर डिस्कस होगी बीसीजी, और लास्ट में डिस्कस करेंगे अपन जनरल इलेक्ट्रिक जीई। मेहरप्रीत कह रहा है कल थोड़ी सी क्लास लेट हुआ, मेरे को पता नहीं लगा। बेटा हम अगर किसी दिन क्लास ऑफ करेंगे तो बकायदे मैसेज ग्रुप में डालेंगे बेटा, ब्रॉडकास्ट वाला जो आप सबका ग्रुप बना हुआ है ना, जिसमें आप सब जुड़े हुए हैं, उसमें मैसेज आएगा कि हम क्लास नहीं ले रहे हैं। और अगर हमने ऐसा मैसेज नहीं डाला है तो फिर क्लास देर सवेर होगी। कल कुछ टेक्निकल ग्लिच आ गया था Batra Sir के पास। अब बेटा तीन तीन ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, पर दो जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन कल काम कर रहे थे वो उन्होंने काम करना बंद कर दिया, इसलिए मुझे तीसरा लगवाना पड़ा। मेरे पास जियो है, मेरे पास एयरटेल है, और मैंने कल एक्साटेल का और लगाया, क्योंकि दोनों दिक्कत कर रहे थे कल और क्लास को मैं लगातार ले नहीं पा रहा था, इसलिए कल हुआ हमें थोड़ा सा लेट, लेकिन हमने क्लास ली और क्लास में कल आरिश मौजूद था। इसलिए जब तक बेटा हम ऑफ नहीं करते, ग्रुप में मैसेज नहीं डालते, तब तक ऑफ नहीं है। लेट हो सकता है थोड़ा, वो मैसेज आपको आ जाएगा। हमने कहा था हम थोड़ी देर में शुरू करेंगे। चलिए तो आइए टोटलिटी में एक साथ रखते हैं इसको और समझने की कोशिश करते हैं चैप्टर चार क्या है। चैप्टर चार का नाम है स्ट्रेटेजिक चॉइसेस। तीन मेन टॉपिक पढ़ेंगे, ब्रॉड स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजिक एग्जिट और strategic option. Strategy, broad strategies जो हैं हमारी कौन कौन सी हैं? Stability, growth and expansion, retrenchment, combination. Stability में है पार्ले जी, ग्रोथ और एक्सपेंशन में है Patanjali, Reliance, Adani group, retrenchment में Jet, Sahara, Air India, combination है टाटा एंड सन्स। स्टेबिलिटी मतलब यथास्थिति, जो चल रहा है जैसा चल रहा है वैसे ही चलता रहे, एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाएंगे, पर सेम लेवल ऑफ एफर्ट जरूर लगाएंगे। और इसमें हमने पढ़ा था ये do nothing strategy नहीं है, ये do something strategy है, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ता है।
ग्रोथ और एक्सपेंशन स्टेबिलिटी की बिल्कुल उल्टी है। इसमें क्या होता है, हम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ पाते हैं, मैमथ ग्रोथ पाते हैं, कुछ नया करते हैं, नया प्रोडक्ट, नया, अ, सर्विसेज, नए फीचर्स, हर चीज नया करने की कोशिश करते हैं रिलेटेड या अनरिलेटेड फील्ड में। रिट्रेंचमेंट तब करता है काम जब हम रिसेशन में होते हैं, आर्थिक तंगी आई हुई होती है, डिप्रेशन आया हुआ होता है इकोनॉमी में, उस स्थिति में हम ऐसा करते हैं, तब हम कुछ पोर्शन बेच जाया करते हैं। जेट, सहारा, एयर इंडिया ने समय रहते ऐसे ही किया। और कॉम्बिनेशन उन कंपनियों के लिए जो मल्टीपल प्रोडक्ट और मल्टीपल सर्विसेज ऑफर करती हैं, तो उनके सारे प्रोडक्ट एक साथ एक समय में ना तो स्टेबिलिटी में होते हैं, ना ग्रोथ और एक्सपेंशन में होते हैं, ना रिट्रेंचमेंट में होते हैं, इसलिए उनके कुछ प्रोडक्ट स्टेबिलिटी, कुछ ग्रोथ एक्सपेंशन और कुछ रिट्रेंचमेंट में होते हैं, इसलिए इस परमुटेशन कॉम्बिनेशन के कारण नया तरीका कहलाता है कॉम्बिनेशन स्ट्रेटजी। तो ब्रॉड स्ट्रेटजी होगी चार, stability, growth and expansion, retrenchment, combination. फिर हमने स्ट्रेटेजिक एग्जिट पढ़ा था तीन, टर्न अराउंड, डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन। टर्न अराउंड का मतलब होता है जब स्थितियां आपके खिलाफ हो, परसिस्टेंट नेगेटिव कैश फ्लो हो, आपने कोई बिजनेस एक्वायर कर लिया वो मिसमैच चल रहा हो, आपके यहाँ मिसमैनेजमेंट चल रही हो, मोराल बहुत हाई हो, लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, ऐसी स्थिति में बुरे स्थिति से लौट के अच्छी स्थिति में आना कहलाता है यू टर्न लेना या टर्न अराउंड करना। बाटा और रॉयल एनफील्ड बुलेट ने ऐसा ही किया। डाइवेस्टमेंट का मतलब होता है हमने टर्न अराउंड की कोशिश कर ली या हमें लगा टर्न अराउंड से कुछ बैठेगा नहीं, तो हमने एक पोर्शन जो जबरदस्त लॉस दे रहा था उस लॉस मेकिंग डिवीजन को, प्रॉफिट सेंटर को, एसबीयू को सेल कर दिया, पोर्शन। तो ये पूरा नहीं है, पोर्शन बिकता है, इसलिए इसको कहते हैं पार्शियल लिक्विडेशन। और इसके बाद जो तीसरा स्टेज होता है लिक्विडेशन, उसमें हम complete plant, land, building, machinery सब बेच के इस बिजनेस को ही बंद कर देते हैं और उससे मिले पैसे से कुछ और किया करते हैं, उसको कहते हैं लिक्विडेशन या complete liquidation. Example Jet Airways, Sahara. आज ऑप्शन आएगा स्ट्रेटेजिक ऑप्शन का, जिसमें पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड आएंगे। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि कई सारी कंपनियां जैसे रिलायंस है, मुकेश अंबानी की कंपनी, वो पेट्रोकेम में काम करती है, वो कपड़े में काम करती है, टेलीकॉम में काम करती है, पेट्रोल पंप में काम करती है, एंटरटेनमेंट में काम करती है, मीडिया सेगमेंट में काम करती है, और भी कई सेक्टर में काम करती है, है ना। इवन, अ, आईपीएल में उन्होंने टीमें ली हुई है, और भी कई गेम्स में ली हुई है। इसी तरीके से अडानी ग्रुप पावर में है, एनर्जी में है, बहुत सारे सेक्टर्स में। इसी तरीके से टाटा एंड सन्स, इसी तरीके से पतंजलि, इसी तरीके से एचयूएल, ऐसी सारी कंपनियां जिनके बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, बहुत सारी सर्विसेज हैं। जब स्थितियां अच्छी होती है तो क्या करना चाहिए, जब स्थितियां विपरीत हो जाए, रिसेशन आ जाए तो क्या करना चाहिए, इन सब चीजों को पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड में डिस्कस किया जाता है, जिसको हम कहते हैं स्ट्रेटेजिक ऑप्शन। ऐसे चार मेथड हम डिस्कस करेंगे अपने कोर्स में जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। आइगर एंसॉफ मैट्रिक्स, ADL Arthur D Little matrix, Boston Consulting BCG matrix और चौथा और अंतिम जनरल इलेक्ट्रिक और मैकेंजी द्वारा बनी हुई जनरल इलेक्ट्रिक मेथड। सर आप पूरा कोर्स ही ऐसे पढ़ा देंगे, दिमाग में हमारे बिठा देंगे? बिल्कुल बच्चा, पूरा कोर्स इसी तरीके से दिमाग में दही की तरह जमा दिया जाएगा आपके, क्योंकि आप पढ़ रहे हैं Batra Sir के पास, जिन्होंने पूरी की पूरी मैनेजमेंट की स्टडी की है बेटा, उनसे जिन्होंने मैनेजमेंट के सिद्धांत प्रतिपादित किए, उनका नाम है Michael E Porter, living legend. Batra sir बेटा उनके स्टूडेंट रहे हैं, तो Batra Sir अगर आपके गुरु हैं तो वो Batra Sir के गुरु हैं, तो बेटा महागुरु से Batra Sir सीख के आए हैं मैनेजमेंट और फिर अपने प्रैक्टिकल लाइफ में इसको अपनाया है बेटा, अपने बिजनेस में भी हमने इसको यूज किया है और इसी के हम कंसल्टेंसी भी दिया करते हैं ऑटोमेशन के साथ। हम चीज़ों को कंप्यूटराइज भी करते हैं और साथ में बेटा मैनेजमेंट की टेक्निक भी बताते हैं। इसलिए हर चीज़ आपके दिमाग में इसी तरीके से बैठ जाएगी जैसे पिछले सारे तीनों चैप्टर बैठे हुए हैं और ये चौथा चैप्टर भी आज खत्म करेंगे हम, तो आपके दिमाग में हर बात बैठ जाएगी। जल्दी से मुद्दा बताएं चैट बॉक्स में अपने अब तक जितना पढ़ा है और Batra Sir के साथ आप क्लासेस में हो, क्या हर चीज आपको अच्छे से समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? क्या हर कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है कि नहीं है? क्या हर एक दिमाग में गूंज रहा है कि नहीं गूंज रहा है कॉन्सेप्ट? क्या उसके एग्जाम्पल आपको याद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? जल्दी से बताएं मुझे चैट बॉक्स में। सभी लोग बताएं। सभी बच्चे कह रहे हैं यस, एक एक कंसेप्ट दिमाग में हमारे क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, कोई डाउट नहीं है हमारे को, no doubt, no doubt, no doubt. बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, नो डाउट। तो मैं दो मिनट के लिए ये चैप्टर का ओवरव्यू आपके सामने रख रहा हूं, फटाफट से दिमाग में खुली आंखों से इसको याद कर लो। चलिए तो आइए बात करते हैं अपन स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस पे सीधा, ठीक है। मैं क्विकली ले लेता हूं। हमने पढ़े थे तीन लेवल होते हैं, top level, middle level, low level. Top level पे थॉट प्रोसेस होता है, कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी बनती है, मिड लेवल पे डिटेलिंग होती है, बिजनेस लेवल स्ट्रेटेजी बनती है, लो लेवल पे एग्जीक्यूशन होता है, फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी बनती है, स्ट्रेटेजी सभी लेवल पे बनती है। विलियम ग्लूक और जार्ज के शब्दों में चार जेनरिक स्ट्रेटेजी होती है, स्टेबिलिटी, ग्रोथ और एक्सपेंशन, रिट्रेंचमेंट और कॉम्बिनेशन।
इन्हें ग्रैंड और डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी भी कहा जाता है, लेकिन माइकल पॉटर के अनुसार कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटेजी तीन है, कॉस्ट लीडरशिप सबसे सस्ता बेचना, डिफरेंशिएशन अलग करके बेचना और फोकस छोटे मार्केट सेगमेंट के लिए सस्ता या अलग करके बेचना, फोकस कॉस्ट लीडरशिप या फोकस डिफरेंशिएशन। और फिर इसके तहत हम फंक्शनल स्ट्रेटेजी बनाते हैं जो इंडिविजुअल डिपार्टमेंट के लेवल पे होती है, जैसे marketing, finance, human resources, logistic and so on. अगर हम सारी स्ट्रेटेजी को कहीं एक जगह टेबल में क्लासीफाई करना चाहें तो तीन प्रकार के क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू लेवल। तीन लेवल होते हैं, टॉप, मिडिल और लो। यहाँ पे स्ट्रेटेजी होती है कॉर्पोरेट, बिजनेस और functional. Stages of business cycle जो होती हैं वो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के अनुसार बनती हैं, जो एस शेप कर्व में बनती है। यहाँ पे तीन चार स्टेजेस हैं, एंट्री ऑब्लिक इंट्रोडक्शन स्टेज जिसमें मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रेटेजी आती है, फिर आती है ग्रोथ स्टेज जहां ग्रोथ और एक्सपेंशन आती है, फिर आती है मैच्योरिटी स्टेज जहां स्टेबिलिटी आती है, जहां आती है डिक्लाइन स्टेज वहां रिट्रेंचमेंट और टर्न अराउंड स्थिति आती है। बात आई क्या सबको समझ में? नेक्स्ट है कंपटीशन ओरिएंटेड। कंपटीशन जो स्ट्रेटजी है वो है कॉस्ट लीडरशिप, डिफरेंशिएशन और फोकस। कोलाबोरेटिव स्ट्रेटजी है जो मिलकर करती है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से, joint venture, merger and acquisition और स्ट्रेटेजिक अलायंस। मेरे ख्याल से इतना सब कुछ हम पढ़ चुके हैं, दोबारा से आपको क्लियर हो रहा होगा, इस पे एमसीक्यू या बड़े सवाल हो सकता है। उसके बाद हमने बताया था कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी की चार ब्रॉड कैटेगरी हैं, स्टेबिलिटी, एक्सपेंशन, रिट्रेंचमेंट और कॉम्बिनेशन, जिसको चित्र के अनुसार भी बताया था। फिर हमने इसके बेसिक फीचर बताए थे। स्टेबिलिटी का मतलब होता है फर्म अपने सेम बिजनेस में रहती है, करंट प्रोडक्ट मार्केट को डील करती है, सेम लेवल एफर्ट लगाती है और सेटिस्फाइड है विद इंक्रीमेंटल ग्रोथ। एक्सपेंशन में सिग्निफिकेंट ग्रोथ चाहिए जिसको मैमथ और एक्सपोनेंशियल कहते हैं। ये करंट बिजनेस या डिफरेंट बिजनेस में भी हो सकती है, एग्जिस्टिंग बिजनेस से हम रिलेटेड या अनरिलेटेड भी हो सकते हैं। बात आई सबको समझ में? नेक्स्ट है रिट्रेंचमेंट। रिट्रेंचमेंट का मतलब कुछ एक्टिविटीज को कम कर लेना, क्योंकि हमें लगता है स्थितियां हमारे विपरीत जा रही हैं तो हम कुछ बिजनेस को ड्रॉप कर देते हैं, सारा नहीं, कुछ को ड्रॉप कर देते हैं, सेल आउट कर देते हैं, इसको हम कहते हैं रिट्रेंचमेंट। रिट्रेंचमेंट की तीन स्थितियां हैं, टर्न अराउंड, डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन, और इसको हम स्ट्रैटेजी एग्जिट के तहत पढ़ते हैं। इसके लिए जो टॉपिक हमारे लिए लिखा गया है वो क्या है, strategy exits, turn around, divestment और लिक्विडेशन। उसके बाद हमने कॉम्बिनेशन पढ़ा था, जब स्ट्रेटजियां परमुटेशन कॉम्बिनेशन में यूज आती हैं, स्टेबिलिटी, एक्सपेंशन, रिट्रेंचमेंट, तो इसे हम क्या कहते हैं, कॉम्बिनेशन कहते हैं। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी का परसूट करनी चाहिए जब आप सेम बिजनेस में कंटिन्यू करना चाहते हैं सेम स्टेज पे, और आप मैच्योरिटी स्टेज में पहुंच चुके हैं प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के। इसको हम डू नथिंग स्ट्रेटेजी नहीं कह सकते, इसे डू समथिंग कहेंगे, क्योंकि सेम लेवल ऑफ एफर्ट तो करने पड़ते हैं। फिर हमने कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी थी किसकी, स्टेबिलिटी की। हम सेम बिजनेस में रहते हैं, सेम प्रोडक्ट में करते हैं, सेम लेवल ऑफ एफर्ट लगाते हैं। फंक्शनल एफिशिएंसी इंक्रीमेंटल वे में है, रीडेफिनेशन ऑफ बिजनेस नहीं हुआ करती है। ये एक सेफ्टी ओरिएंटेड स्ट्रेटजी है, स्टेटस को है। मेरे साथ रिवाइज करते चलें बेटा, Batra Sir कर रहे हैं ब्रेथलेस रिवीजन, ठीक है, मतलब Batra Sir रिवाइज करेंगे, आप अपने घर पे सांस रोक लो, ठीक है। Batra Sir यहाँ पढ़ाएंगे, आपको घर पे सांस रोक लेनी है, इसको कहते हैं ब्रेथलेस रिवीजन। तो इससे क्या होता है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते चले जाते हैं।
सीरियसली मत ले लेना, यूं नहीं सांस लेना बंद कर दो और मालूम पड़ा कुछ और हो जाए, घर वाले मुझे फोन करके बोले कि आपने ऐसा क्या कह दिया, बच्चे आपकी बात अक्षरशः मानने लग गए और उन्होंने सांस रोक ली, अब दुनिया में ही नहीं है। ऐसा मत कर लेना। इसमें बिजनेस की रिडेफिनेशन नहीं होती है, ये सेफ्टी ओरिएंटेड है, स्टेटस को है। यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है, रिस्क भी बहुत कम हुआ करती है। यहाँ हम एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज पे ही अपना कंसंट्रेशन किया करते हैं और ग्रोथ ऑब्जेक्टिव मॉडेस्ट होता है। रीजन क्या है यहाँ पे, जब आप मैच्योरिटी स्टेज ऑफ पीएलसी में पहुंच जाते हैं तो इसको फॉलो करना चाहिए और आपका स्टाफ कंफर्टेबल फील करता है जो चल रहा है उसमें, तो स्टेटस को फॉलो किया जाता है। इन्वायरमेंट अगर रिलेटिवली स्टेबल है तो हमें भी बहुत ज़्यादा अफरा तफरी करने की जरूरत नहीं हुआ करती है। अगर कई लोगों को लगता है कि कुछ भी नया करने से थ्रेटनिंग हो जाएगा तो स्टेबिलिटी पे चलना चाहिए। तो स्टार्टअप स्टेबिलिटी है कि कुछ और है? स्टार्टअप हमेशा ग्रोथ चाहते हैं, इसलिए वो कभी स्टेबिलिटी में नहीं रहते, वो ग्रोथ और एक्सपेंशन पाथ पे ही चला करते हैं। ग्रोथ और एक्सपेंशन बिल्कुल उल्टा है स्टेबिलिटी का। यहाँ बिजनेस की रीडेफिनेशन होती है, बिजनेस का एनलार्जमेंट होता है, सब्सटेंशियली इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज किया जाता है। डायनामिज्म, विगर, प्रॉमिस और सक्सेस के चार गुण हैं। नया प्रोडक्ट, नई टेक्नोलॉजी, नए मार्केट में हम जाते हैं, अननोन और रिस्की पाथ पे हम चलते हैं। कैरेक्टरिस्टिक क्या है? बिल्कुल रिवर्स है स्टेबिलिटी की। यहाँ पे बिजनेस का रीडेफिनेशन है, ये ऑपोजिट ऑफ स्टेबिलिटी है। यहाँ रिवार्ड्स जो है वो हाई है, रिस्क भी बहुत हाई है। यहाँ बिजनेस ग्रोथ होती है, मेमथ होती है, एक्सपोनेंशियल होती है, रिन्यूअल ऑफ बिजनेस होता है, फ्रेश इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ती है। हाईली वर्सेटाइल है, कई परमुटेशन कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। दो स्ट्रेटेजी रूट है इसके, इंटेंसिफिकेशन और डाइवर्सिफिकेशन। इंटेंसिफिकेशन सेम बिजनेस के लिए है, डाइवर्सिफिकेशन में सेम और डिफरेंट बिजनेस भी अडॉप्ट किया जा सकता है। मेजर रीजंस क्या है? जब इन्वायरमेंट में तेजी से बदलाव आता है तो जरूरी हो जाता है कि हम भी ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे तेजी से बदलाव करें प्रोडक्ट और आ, आ, सर्विस लाइन में। कई बार ऑर्गेनाइजेशन के जो सीईओ होते हैं वो अपने आप को सेटिस्फाइड पाते हैं जब उनको लगता है वे ग्रोथ ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन को हेड कर रहे हैं। ऐसा करने से मार्केट में उनका कंट्रोल और नियंत्रण बढ़ जाता है। एक्सपीरियंस कर्व का फायदा और स्केल ऑफ ऑपरेशन हम यहाँ से उठा सकते हैं। इसके अलावा इंटेंसिफिकेशन, डाइवर्सिफिकेशन, एक्विजिशन और मर्जर इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं एक्सपेंशन में। दो प्रकार के ग्रोथ स्ट्रेटजी है हमारी, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल में है intensification, diversification. Intensification same field में, डाइवर्सिफिकेशन सेम और डिफरेंट फील्ड में होता है। एक्सटर्नल का मतलब होता है बाहरी फर्मों से, अंदर से नहीं, अपने रिसोर्सेज से नहीं, बाहर दूसरी फर्मों से मिलकर काम करना। Strategic alliance, merger and acquisition और जॉइंट वेंचर ऐसे कुछ तरीके हैं। इंटरनल ग्रोथ में इंटेंसिफिकेशन, डाइवर्सिफिकेशन देखें, इसके लिए हमने तरीका देखा था जो आइगर एनसॉफ में बताया गया है। आइगर एनसॉफ कहता है इसके चार तरीके होते हैं, market penetration, market development, product development और डाइवर्सिफिकेशन। मार्केट पेनिट्रेशन का मतलब होता है एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में ज़्यादा बेचा जाए। जैसे जियो अभी 37% पे बैठा है, ये चाहेगा 40 हो जाए, 42 हो जाए, तो ज़्यादा माल बेचना का तरीका अगर वो अपनाता है तो मार्केट पेनिट्रेशन है।
इसके लिए वो प्रोडक्ट में फीचरल एडवांसेस ला सकता है, फ्रीक्वेंसी ऑफ यूज बढ़ा सकता है, यूसेज बढ़ा सकता है। मार्केट डेवलपमेंट का मतलब होता है आप नया प्रोडक्ट, नया मार्केट विकसित करते हो, नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया में जाते हो, साउथ से ईस्ट इंडिया में जाते हो, या किसी और देश से भारत में आते हो, भारत से किसी और देश में जाते हो। वोडाफोन भारत में आया, एप्पल भारत में आया, फॉक्स, फॉक्स वैगन भारत में आया, भारतीय कंपनियां दुनिया में गई। प्रोडक्ट डेवलपमेंट, इसमें सब्सटेंशियल मॉडिफिकेशन करते हैं अपन एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट बिल्कुल नया आता है। जैसे सिक्स जी हम लॉन्च करने वाले हैं प्रोडक्ट के तौर पे आने वाले टाइम में, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लॉन्च करने वाले हैं पेट्रोल डीजल के बाद में। ये सारी चीज़ें बता रही है कि हमारी चीज़ें एग्जिस्टिंग से बिल्कुल अलग है। इन सबको आइगर एंसो फ्रेमवर्क में दिखाया जा सकता है, चित्र आपके सामने है। मार्केट पेनिट्रेशन जियो के एग्जांपल से समझ सकते हैं, market development Vodafone and India से समझ सकते हैं, प्रोडक्ट डेवलपमेंट सिक्स जी टेक्नोलॉजी जो बहुत जल्दी बी एस एन एल देगी भारत को, ऐसा हमारे मंत्री अनिल वैष्णव जी कह रहे हैं। और डाइवर्सिफिकेशन के दो तरीके, रिलेटेड सेम फील्ड में, अनरिलेटेड डिफरेंट फील्ड में काम करना। एक्सपेंशन और ग्रोथ जो होती है वो दो तरीके से होती है, सेम और डिफरेंट फील्ड में। सेम फील्ड को अपन कहते हैं इंटेंसिफिकेशन, डिफरेंट को अपन कहते हैं डाइवर्सिफिकेशन। अब जो ब्रॉड कैटेगरी है यहाँ पे वो है सेम फील्ड में काम करना, that is concentric, same, conglomerate मतलब डिफरेंट, तो एक सेम में है और एक डिफरेंट में है। सेम वाले को कहते हैं कंसेंट्रिक रिलेटेड बिजनेस और कॉन्ग्लोमेरेट होता है अनरिलेटेड बिजनेस, जिसका पुराने से कोई लेना देना नहीं है। जहां तक कंसेंट्रिक की बात है, इसके चार तरीके हम देखते हैं, vertical integration, horizontal integration, concentric और कॉन्ग्लोमेरेट। वर्टिकल इंटीग्रेशन का मतलब होता है प्रोडक्ट प्रोसेस में ही बने रहेंगे, प्रोडक्ट प्रोसेस में बने रहेंगे और वर्टिकली या तो पीछे की तरफ बैकवर्ड जाएंगे या हम फॉरवर्ड आगे की तरफ आएंगे। तो जैसे अगर एक कंपनी है जो कि अपना एक प्रोडक्ट बनाया करती थी, जैसे कैमलिन अपना पेन बनाया करते थे, और कल को वो इंक भी बनाने लग जाए, रॉ मटेरियल की तरफ चले जाएं, तो ये बैकवर्ड इंटीग्रेशन वर्टिकल का ही एग्जाम्पल कहलाएगा। और इसी तरीके से कैमलिन खुद के स्टोर डाल दे, खुद के स्टोर खुद डाल दे, तो इसका मतलब वो सेल्स और मार्केटिंग में चला गया, वो ये जाना कहलाएगा फॉरवर्ड इंटीग्रेशन। मैंने इसके उदाहरण दिए थे आपको। अगर CA Inter का टीचर एक लेवल पीछे सीए फाउंडेशन पढ़ाए तो वो रॉ मटेरियल की तरफ जा रहा है, और सीए फाइनल पढ़ाए तो वो फॉरवर्ड इंटीग्रेशन की तरफ जा रहा है। ये पूरा तरीका बैकवर्ड फॉरवर्ड वर्टिकल कहलाता है, वर्टिकल इंटीग्रेशन। ये क्या कहलाता है? वर्टिकल इंटीग्रेशन कहलाता है। यहाँ जो कुछ हम करते हैं खुद से करते हैं, अपने रिसोर्सेज से, बाहर से कोई मदद नहीं लेते। कैमलिन पेन वाला बैकवर्ड इंटीग्रेशन करके कैमलिन इंक बनाएगा और फॉरवर्ड करके कैमलिन के स्टोर डालेगा। रिलायंस फ्रेश जो हमारे फ्रेंचाइजी स्टोर्स हैं, अगर वो अपने खुद के फार्म हाउस खरीद लेते हैं, रिलायंस फ्रेश फार्म हाउस ले लेता है तो बैकवर्ड इंटीग्रेशन है, और रिलायंस डिलीवरी करने लग जाए तो फॉरवर्ड इंटीग्रेशन है। ये हमने देखा था एग्जाम्पल के तौर पे। उसके बाद हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेटेड डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है हम इमीडिएटली अपने कॉम्पिटिटर को अक्वायर करें। जैसे वॉलमार्ट अक्वायर करता है फ्लिपकार्ट को, फ्लिपकार्ट करता है मिंत्रा को, एडिडास करता है रीबॉक को, एक्वायर होता है। यहाँ पे एक्विजिशन is must.
अपने इमीडिएट कॉम्पिटिटर को अक्वायर करना ही ये कहलाता है। आरिश कह रहा है मुझे आज मिल गई बुक, कैसी लगी बेटा, कैसी लग रही है? अरे कैसा लगता है, अरे अच्छा लगता है, अरे Batra Sir की बुक से पढ़ना कैसा लगता है, बताओ रे। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। <clears throat> डायग्राम से हमने समझा दिया था कि कैसे मैन्युफैक्चरिंग कंपनी रॉ मटेरियल की तरफ जावे तो बैकवर्ड है और आफ्टर सेल सर्विस की तरफ आवे तो फॉरवर्ड कहलाएगा। उसके बाद हमने कॉन्ग्लोमरेट पढ़ाया था, ये अनरिलेटेड है, डिसजॉइंट है, कोई लिंकेज एग्जिस्ट नहीं करता, कोई कनेक्शन नहीं है पीछे के पिछले साथ में। जैसे सीमेंट बनाने वाली कंपनी रबड़ और स्टील बनावे टाटा, तो ये कहलाएगा कॉन्ग्लोमरेट। हमने एग्जाम्पल दिए थे दो, भारती ग्रुप ने सबसे पहले एयरटेल नाम का टेलीकॉम प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया, फिर भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस, फिर digital TV set top box, और उसके बाद एफएम रेडियो। हर काम पहले से अलग है, कोई लेना देना नहीं है पीछे से उसका, डिसजॉइंट है, अनरिलेटेड है, ये कहलाएगा कॉन्ग्लोमरेट। टाटा एंड सन्स ने स्टील दिया, सीमेंट दिया, रबड़ दिया, हॉस्पिटल दिया और भी बहुत सारी चीजें दी, पुराने से कोई लेना देना नहीं है। एग्जाम्पल किसका है? कॉन्ग्लोमरेट। ये कहलाता है डिफरेंट वाले फील्ड में काम करना। फिर क्या इतना सारा एक्सपेंशन करना अनरिलेटेड फील्ड में जायज है? बिल्कुल जायज है। जब आप अनरिलेटेड फील्ड में अपने आप को एक्सपेंड करते हैं तो एक नया ग्राहक वर्ग तैयार होता है। उस नए ग्राहक वर्ग को आप पुराने जो प्रोडक्ट आप बनाते थे जिनका इससे कोई लेना देना नहीं था, उसको प्रोडक्ट बेच सकते हो, उसको कहते हैं क्रॉस सेलिंग। उसको क्या कहते हैं? क्रॉस सेलिंग। क्योंकि ये ग्राहक वर्ग अलग है और वो अलग है, तो इस ग्राहक वर्ग को वो प्रोडक्ट और इस ग्राहक वर्ग को ये वाला प्रोडक्ट दे सकते हैं। तो अलग-अलग ग्राहक वर्ग को हम जो प्रोडक्ट अब तक नहीं देते थे वो भी इंट्रोड्यूस करते हैं। This is known as cross selling. इसलिए ग्रोथ अनरिलेटेड फील्ड में पाना जरूरी है, अच्छा है। एक तरीका और है एक्सपेंशन का जिसको हम कहते हैं इनोवेशन के साथ काम करना। इनोवेशन का मतलब क्या होता है? नए नए प्रोडक्ट लेके आना, नए फीचर लेके आना। जैसे एप्पल का उदाहरण दिया जाता है, माइक्रोसॉफ्ट का उदाहरण दिया जाता है, टेस्ला का उदाहरण दिया जाता है। ये सब लोग अग्रणी कंपनियां हैं इनोवेशन के माध्यम से। माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, ये सब के सब अग्रणी हैं इसमें।
तो इनोवेशन जो होता है <clears throat> ये एग्जिस्टिंग प्रोडक्टों में अपग्रेडेशन लाता है। इससे आपका मार्केट शेयर बढ़ता है, रेवेन्यू बढ़ता है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है और सबसे खास बात कस्टमर में सेटिस्फेक्शन आता है। नई चीज, जैसे ये नया कोर्स, अब तक हम पुराना कोर्स सेल करते थे, वो पुरानी रिकॉर्डिंग्स थी, अब ये नया कोर्स है, नई रिकॉर्डिंग्स है, नई चीज़ें मिल रही हैं आपको। तो जब आप भी क्लासेस को देखते हैं, अगर कोई पुराना स्टूडेंट पास नहीं और अब ये नई क्लासें लेता है तो उसको भी ज़मीन आसमान का अंतर नजर आता है। नई रिकॉर्डिंग्स मिल रही हैं, नए नोट्स मिल रहे हैं, नए एग्जाम्पल्स मिल रहे हैं जो पुराने नहीं मिलते थे, उसका सेटिस्फेक्शन बढ़ता है। अब हमारे को जो इनोवेशन है वो चार चीज़ ऑफर करता है। एक, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्व करने में मदद करता है। दुनिया की हर कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए नए और इनोवेटिव सॉल्यूशन आए हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स के शब्दों में, अगर कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व होने में ज़्यादा समय लगता है तो उसको किसी लेजी आदमी को सौंपना चाहिए, क्योंकि वो लेजी आदमी अपने नेचर के कारण ज़्यादा तो काम करेगा नहीं, तो वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का कोई इनोवेटिव तरीका ही निकालेगा। आपने इंटेलिजेंट आदमी को दिया तो प्रॉब्लम का सोल्यूशन लंबा हो सकता है, लेकिन लेजी आदमी को दे दिया आपने तो वो चाहेगा कि इसका कोई इनोवेटिव सोल्यूशन निकाले जिसमें मुझे मेहनत कम करनी पड़े। तो बिल गेट्स हमेशा कहते थे कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लेजी व्यक्ति को काम पे लगाओ, आपको इनोवेटिव सॉल्यूशंस मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है जैसे सोलर है, विंड है, इन सब में काम करना नया इनोवेशन है। इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, सिंप्लीफिकेशन हो जाता है। जब आप प्रोडक्टिविटी बढ़ाते हैं, अपनी ऑटोमेशन करते हैं, तो सिंप्लिसिटी बढ़ती है आपकी, और इससे हमारे काम पहले से अच्छे हो जाते हैं, हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफिसेज में एम एस एक्सेल, और अब उसके अंदर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैट जीपीटी का भी यूज़ करने लगे हैं, तो उससे हमारा काम आसान होने लग गया है। उसके बाद एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलती है, क्योंकि आप इनोवेटर माने जाते हैं, नया कुछ करने वाले माने जाते हैं, दूसरे लोग पुरानी लकीर पे ही चलने वाले हैं, आप कुछ नया करने वाले हैं, तो इससे आपके कुछ नए कस्टमर ज़्यादा बनते हैं। तो तीन ही है इसमें। अब बात करते हैं एक्सटर्नल ग्रोथ स्ट्रेटेजी। उसमें पहला है मर्जर एंड एक्विजिशन और दूसरा है स्ट्रेटेजिक अलायंस। ये बाहर की दूसरी कंपनियों से मिलकर होता है। पहले बात करते हैं मर्जर एंड एक्विजिशन की। ये हमारे इंस्टेंट तरीके हैं ग्रोथ पाने के। अगर आप खुद से कुछ नहीं कर पा रहे हो तो इमीडिएटली किसी और कंपनी के साथ मिल जाओ या फिर उसके साथ काम करना शुरू कर दो। ये अट्रैक्टिव और टेम्पटिंग प्रपोजिशन है। इससे हमारी चीज़ों के बीच में फिजिकल फैसिलिटीज़ और टेली टेक्निकल और बाकी स्किल्स में बढ़ोतरी हुआ करती है, सिनर्जी आती है। तो मर्जर और एक्विजिशन वैसे तो दो अलग अलग चीज़ें हैं, तो आओ उनको डिफाइन कर लेते हैं। मर्जर का मतलब होता है दो या दो से अधिक कंपीटिंग कंपनियां अपने हाथ मिलाकर एक नई एंटिटी का निर्माण करती हैं और फ्रेंडली मैनर में काम को आगे बढ़ाती हैं। उसके बाद पुरानी दोनों एंटिटी का अस्तित्व खत्म हो जाता है, एक नई एंटिटी का निर्माण हो जाता है। इसके लिए मैंने एक छोटा सा गाना भी आपको बताया था, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते। मर्जर होता है ये, और मर्जर का एग्जाम्पल हमने दिया था, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते। A is Brooke Bond, B is Lipton India, company बन गई Brooke Bond Lipton India limited.
ए है वोडाफोन, बी है आइडिया, दोनों ने मिलकर बना दिया वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, ठीक है। दूसरा है एक्विजिशन। एक्विजिशन में क्या होता है, एक बड़ी फाइनेंशियली स्ट्रांग कंपनी छोटी फाइनेंशियली वीक कंपनी जिसकी स्थिति खराब हो रखी है उसको अनफ्रेंडली टर्म्स पे जनरली अक्वायर कर लेती है और उसका अस्तित्व समाप्त कर देती है। तो अब ए और बी में से जो बड़ी कंपनी है ए का ही एग्जिस्टेंस होगा, बी उसमें खत्म हो गई, मर्ज हो गई, खत्म हो गई, एक्वायर हो गई। तो ये तरीका क्या कहलाता है, टाटा ने एक्वायर किया कोरस को, कोरस को एक्वायर करके कोरस का अस्तित्व समाप्त कर दिया, कंपनी अब मूल मानी जाती है टाटा, ठीक है। इसके लिए मैंने गाना बनाया था, तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है, हाँ हाँ खाई है, तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है, हाँ हाँ खाई है। अस्तित्व समाप्त कर देगा ये। तो ये दो तरीके हमने पढ़े थे इंस्टेंट एक्सपेंशन के, क्लियर है। उसके बाद मर्जर के चार तरीके डिस्कस हुए थे, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, को जेनरिक और कॉन्ग्लोमरेट। को जेनरिक को कंसेंट्रिक की माने, पर यहां वर्ड इसके लिए को जेनरिक है। हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है सेम इंडस्ट्री में अपने कॉम्पिटिटर को अपने साथ मिला लेना, मर्ज कर लेना, एक नई एंटिटी बना देना। दो एग्जाम्पल हम पढ़ के आए हैं, Brooke Bond Lipton India limited और वोडाफोन आइडिया। वर्टिकल मर्जर का मतलब होता है सेम इंडस्ट्री में रहते हुए बैकवर्ड या फॉरवर्ड जाना, बैकवर्ड या फॉरवर्ड जाना। मैंने उदाहरण दिया था एसएस बाथरूम फर्निशिंग फिटिंग के पास सेल्स चैनल नहीं था, एशियन पेंट्स के पास में बाथरूम के फर्निशिंग फिटिंग सामान नहीं थे, तो दोनों ने मर्ज कर लिया कि एशियन पेंट्स बैकग्राउंड में गया, नए प्रोडक्ट को अपने में इंट्रोड्यूस किया, SS bathroom furnishing fitting forward आया मार्केटिंग और सेल्स के सुविधा को लेने के लिए एशियन पेंट्स के साथ में, और रूरल एरियाज में जहां एशियन पेंट्स की प्रेजेंस बहुत तगड़ी है, एसएस बाथरूम फर्निशिंग फिटिंग भी पहुंच गया, जहां पहले केवल शहरी क्षेत्रों में सीमित था। नेक्स्ट है को जेनरिक, जिसको कंसेंट्रिक कहते हैं, एग्जिस्टिंग के साथ काम कर लेना। जैसे कैमलिन, जैसे कैम, जैसे हाँ, जैसे स्टर्लिंग रिजॉर्ट, जैसे स्टर्लिंग रिजॉर्ट जो कि रिजॉर्ट वाली कंपनी है, वो थॉमस कुक के साथ जो बुकिंग करती है उसके साथ में हाथ मिला लेती है, मर्ज कर लेती है, तो ये कहलाएगा को जेनरिक या कंसेंट्रिक। इसी तरीके से पीजन ब्रांड जो कि कुकर प्रेशर बनाते हैं, चिमनियां बनाते हैं, वो अगर रेफ्रिजरेटर वाली कंपनी सैमसंग के साथ में हाथ मिला लेते हैं, ठीक है, तो क्या कहलाएगा ये ये कहलाएगा व्हाइट गुड कंपनी के साथ काम करना, को जेनरिक या कंसेंट्रिक। नेक्स्ट है कॉन्ग्लोमरेट, जो इसका नाम है वैसे ही है, ये डिसजॉइंट है, कोई कनेक्शन नहीं है, कोई लिंकेज नहीं है, अनरिलेटेड होता है, है ना, पुराने से कोई लेना देना नहीं है। जैसे टीवी एटीन ग्रुप जो राघव बहल का था, जिसमें आई बी एन सेवन जैसे चैनल है, सी एन बी सी आवाज़ और सी एन बी सी इंग्लिश वाला चैनल है, है ना, होम शॉप एटीन जैसे चैनल है, वो सारे के सारे हमारे मर्ज हो गए रिलायंस इंडस्ट्री में, मुकेश अंबानी की कंपनी में। तो इंटरटेनमेंट कहाँ आ रहा है, पेट्रोकेम में, कोई लेना देना नहीं है। एग्जाम्पल is को कॉन्ग्लोमरेट।
फिर उसके बाद हमने बात की थी आपको स्ट्रेटेजिक अलायंस की। जब दो या दो से अधिक बिजनेसेस इंडिविजुअली जो खुद अचीव नहीं कर सकते, मिलकर किसी एक सर्टेन ऑब्जेक्टिव को अचीव करना चाहते हैं, अपनी अपनी एंटिटी को बनाए हुए, खो नहीं जाती है इसमें, अपनी अपनी एंटिटी बनी हुई है और हम मिलकर काम करेंगे इस एक ऑब्जेक्टिव के तहत, तो हम इसे कहते हैं स्ट्रेटेजिक अलायंस। पार्टनरशिप होगी एक तरीके की। अब इसमें हमने कई एग्जाम्पल दिए थे। स्ट्रेटेजिक अलायंस एक एग्रीमेंट है जो काफी लंबे समय के लिए किया जाता है, सेपरेट एंटिटी मेंटेन्ड होती है इनकी। टाटा ने स्काई के साथ किया ताकि एक सर्टेन ऑब्जेक्टिव अचीव कर सके। टाटा ने स्टारबक्स के साथ किया, उबर ने स्पॉटिफाई के साथ किया, जियो ने सावन के साथ किया, तोशिबा ने जनरल इलेक्ट्रिक के साथ किया, तोशिबा ने एप्पल के साथ किया, तोशिबा ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ किया, ताकि कुछ नया कर सके जो वो इंडिविजुअली करने में सक्षम नहीं हो पा रहे थे। तो स्ट्रेटेजिक अलायंस भी एक तरीका है एक्सटर्नल, जहां हम दूसरी फर्मों के साथ एक कॉमन ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, कॉमन गोल को अचीव करने के लिए अपनी एंटिटीज को मेंटेन करते हुए मिलकर काम करते हैं गोल ओरिएंटेड मैनर में, जिसके कई उदाहरण आपके सामने हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? Is everything loud and clear to all of you? फटाफट से चैट बॉक्स में मुझे बताएं। सभी कह रहे हैं yes sir, yes sir, yes sir, समझ में आ रहा है। अब बात करते हैं एडवांटेज क्या है स्ट्रेटेजिक अलायंस के। पहला बेनिफिट है ऑर्गेनाइजेशनल। हम एक दूसरे से सीखते हैं, जिसके साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस करते हैं उसकी स्किल्स, उसके काम करने के तरीके <clears throat> हमें कुछ अपने आप को इंप्रूव करने में मदद करते हैं। इकोनॉमिक बेनिफिट है कि हम दोनों की फैसिलिटीज मिलकर इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हमारे कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है, रिस्क रिड्यूस हो जाती है और इक्वली डिवाइड हो जाता है रिस्क हमारे बीच में, और इस तरीके से हम ज़्यादा बड़े प्रोडक्शन और वॉल्यूम पे काम कर सकते हैं। तीसरा है स्ट्रेटेजिक एडवांटेज। राइवल्स जो है उन्होंने आपके साथ हाथ मिला लिया है तो आप मार्केट में राइवलरी नहीं चलेगी, हम मिलके मार्केट को कब्जे करेंगे। कॉम्पिटेटिव एडवांटेज मिलती है रिसोर्सेज के पूल होने से हमारे को। चौथा है पॉलिटिकल एडवांटेज। कई बार किसी देश में लोकल कंपनी को साथ लेके व्यापार किया जा सकता है, तो वहां पे हमारे को ये स्ट्रेटेजिक अलायंस क्रिएट करने से उस देश में एंट्री आसानी से मिल जाती है। हमने एग्जांपल दिया था, रैनबैक्सी ने अपनी कुछ दवाई बनाई थी कैंसर के लिए, उसे एंट्री नहीं मिल रही थी यूएस मार्केट में, क्योंकि यूएस मार्केट की शर्तें बड़ी कठिन थी दवाइयों को वहां पे इंट्रोड्यूस करने की। तो उन्होंने वहां दाइची नाम की कंपनी के साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस किया और इमीडिएटली अमेरिकन मार्केट में अपनी दवाइयों को बेच दिया। तो ऐसा कर सकते हैं हम। डिसएडवांटेज क्या है?
फायदे हैं तो कुछ प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम यह है कि हमने दोनों एक दूसरे की हमने स्किल्स को सीख लिया, दोनों ने एक दूसरे के काम करने के तरीके को सीख लिया, तो आज जो गहरे मित्र हैं कल जब ये अलग होंगे तो एक दूसरे के गहरे शत्रु होंगे, क्योंकि हम जानते होंगे अगला कहाँ कमजोर है, अगला क्या करता है, कैसे करता है, तो उसका काउंटर हम अपने पहले से ही तैयार रखेंगे। इसीलिए कहा जाता है जो आपका गहरा मित्र होता है वही बात बिगड़ने पर आपका गहरा शत्रु बन जाता है, क्योंकि आपके बारे में सब कुछ जानता है, क्योंकि आप ही ने उसके साथ नॉलेज और स्किल शेयर की थी, ट्रेड सीक्रेट शेयर किए थे, अब वही आपको नुकसान पहुंचा रहा है। तो एल आई आपका क्या हो जाएगा, फ्यूचर का ओपोनेंट हो जाएगा। उसके बाद हमने स्ट्रेटेजिक एग्जिट में तीन तरीके पढ़े थे। जब ऑर्गेनाइजेशन रिसेशन के दौर में चल रही होती है और सबको ठीक नहीं चल रहा होता है, तो फिर हम क्या करते हैं, प्रॉब्लम एरिया फाइंड आउट करके उसके सोल्यूशन को निकालने की कोशिश करते हैं, या तीन तरीके की रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी काम करती है। पहला, अगर हम वो तौर तरीके अपना दें जिससे हम प्रोसेस ऑफ रिवर्स पे चले जाएं, मतलब नुकसान से फायदे की स्थिति में आ जाएं, तो हम इसे कहेंगे टर्न अराउंड स्ट्रेटेजी, जैसा बाटा और रॉयल फील्ड इनफील्ड बुलेट ने किया, तो इसको कहेंगे हम टर्न अराउंड। अगर आप लॉस मेकिंग यूनिट को कट डाउन करते हो, एसबीयू को बंद करते हो और रिड्यूस करते हो कुछ फंक्शंस को जो परफॉर्म कर रहे थे, तो इसको हम डाइवेस्टमेंट या पार्शियल लिक्विडेशन कहेंगे। तीसरा, अगर आप टोटल एक्टिविटी बंद कर देते हो, अबंडन कर देते हो, प्लांट मशीनरी बेच देते हो, बिजनेस से बाहर आ जाते हो पैसा लेके, तो फिर हम इसे टोटल लिक्विडेशन का नाम दिया करेंगे। टर्न अराउंड की बात पहले करते हैं। रिट्रेंचमेंट जो इंटरनली किया जाता है उसे टर्न अराउंड कहा जाता है, और जो एक्सटर्नली करते हैं उसे अपन लिक्विडेशन का नाम दिया करते हैं। इंटरनल रिट्रेंचमेंट के लिए आपको अपनी इंटरनल एफिशिएंसी को बढ़ाना होगा, और इसके लिए कुछ हमारे पास में सर्टेन कंडीशन और इंडिकेटर्स हैं जो कि डेंजर सिग्नल बताया करते हैं कि कब हमें कर लेना चाहिए क्या टर्न अराउंड। बिल्कुल सही कहा हरीश। परसिस्टेंट नेगेटिव कैश फ्लो, लगातार आपके यहाँ से पैसा बैलेंस शीट में से कम होता चला जा रहा है, फ्लो होता चला जा रहा है, बाहर निकलता चला जा रहा है, नुकसान होता चला जा रहा है। अनकॉम्पिटेटिव प्रोडक्ट है आपके, मार्केट शेयर डिक्लाइन कर रहा है, फिजिकल फैसिलिटी डिटोरिएट हो रही है, स्टाफ बहुत ज्यादा है, छोड़ छोड़ के लोग चले जा रहे हैं, मोराल आपका खत्म हो चुका है, आपको लगता नहीं है हम मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे और आपका मैनेजमेंट ठीक नहीं है। ऐसी परिस्थितियों में हमें करना चाहिए टर्न अराउंड। एक्शन प्लान क्या है टर्न अराउंड का? पांच अलग अलग स्थितियां होती है टर्न अराउंड की। पहली स्थिति होती है असेसमेंट ऑफ करंट प्रॉब्लम, पता लगाओ हमारी प्रॉब्लम किस वजह से है, रूट कॉज उसका क्या है। जैसे बीएसएनएल की बात करूं तो रूट कॉज क्या है? अनकॉम्पिटेटिव प्रोडक्ट, मार्केट कहीं और जा रहा है, बीएसएनएल पता नहीं क्या कर रहा है। अब उसमें सुधार ला रहे हैं, सिक्स जी के बाद में आएंगे सुधार, अश्विनी वैष्णव जी कर रहे हैं ये काम। लेकिन अब तक कैसा था बीएसएनएल, दुनिया से रिलेक्टेड, दुनिया क्या कर रही है उसे मतलब ही नहीं है, वो अपना कुछ अलग ही किया जा रहा है। और इसीलिए रूट कॉज थी कि उसके सारे प्रोडक्ट थे अनकॉम्पिटेटिव प्राइस के मामले में और फिजिकली प्रोडक्ट के मामले में। Stage number two, analyse the situation and make a strategic plan. अब आपको वो प्लान बनाना पड़ेगा जिससे आप अपने गोल अचीव कर पाओ।
तीसरा, implement the emergency action plan to stop the financial losses, crisis और ब्लीडिंग। अगर आपको लगता है कि इमीडिएटली मुझे कुछ हिस्सों पे ध्यान देना चाहिए जहां से मुझे नुकसान ज़्यादा हो रहा है, तो उन हिस्सों पे काम करना क्या कहलाता है, इंप्लीमेंट द इमरजेंसी प्लान होता है। चौथा स्टेज होता है रीस्ट्रक्चर द बिजनेस। अब क्या करो आप बिजनेस में जो काम नहीं आ रहे हैं, जिनसे लॉस हो सकता है, जिनको नहीं चलाना चाहते, जो मिसमैच है, आपकी इच्छा नहीं है, उन्हें ड्रॉप कर दो। और ड्रॉप करना और बाकी को कंटिन्यू करना ये कहलाता है रीस्ट्रक्चरिंग। और सबसे अंत में होता है रिटर्निंग टू नॉर्मल, मतलब अब हम लौट आए हैं, हमारे प्रॉफिट आने शुरू हो गए हैं, अब हमें बाहरी सहायता की जरूरत नहीं है, साइंस ऑफ प्रॉफिट हमें शो हो रहे हैं। ये पांच स्टेजेस से जब हम निकलते हैं तब जाके हम बनते हैं वर्केबल एक्शन प्लान। बात आई क्या सबको समझ में, टर्न अराउंड के केस में। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स क्या है टर्न अराउंड के, पहले देखा हमने मैनेजमेंट में चेंजेस करो, change in the top management, credibility action build करो, टीवी में ऐड दो, लोगों से कहलवाओ सब ठीक ठाक है, एक्सटर्नल प्रेशर न्यूट्रलाइज करो, quick pay off activities develop करो, कॉस्ट रिडक्शन मेथड लाओ और रेवेन्यू जनरेट करो, एसेट लिक्विडेट करो और बेटर इंटरनल कोऑर्डिनेशन विकसित करो। बात आई समझ में? ये सब है important element of turn around. फिर हमने डाइवेस्टमेंट के बारे में पढ़ा था। डाइवेस्टमेंट का मतलब सेल और लिक्विडेशन ऑफ ए पोर्शन। यहाँ खास बात है, पूरा नहीं, एक पोर्शन की बात हो रही है। पूरा कर दोगे तो लिक्विडेशन है, पोर्शन करोगे तो वो डाइवेस्टमेंट में। Major division, profit centre, SBU, जहां भी दिक्कत आ रही है उसको करो। ये एक तरीके का रिहेबिलिटेशन प्लान होता है, रीस्ट्रक्चरिंग प्लान होता है स्थितियों को सुधारने के लिए। और अगर आपको लगता है टर्न अराउंड नहीं करना चाहिए, हमें सीधा जाना चाहिए आगे, तो डाइवेस्टमेंट सीधा भी अपना सकते हैं। डाइवेस्टमेंट कब अडॉप्ट करना चाहिए? जब आपके एक्वायर्ड बिजनेस को आप मिसमैच पाते हैं और आपको लगता है मैंने गलत बिजनेस एक्वायर कर लिया तो मुझे इसे छोड़ देना चाहिए। फिर परसिस्टेंट नेगेटिव कैश फ्लो, ये आपकी और समस्या है। कंपटीशन मीट आउट नहीं कर पा रहे हैं, टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन चाहिए, पैसा नहीं है आपके पास में, बेटर ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है, आप यहाँ क्यों लगे हुए हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ ऐसी हैं कि कुछ एक्टिविटीज़ को हम डाइवेस्ट करते हैं, सेल आउट करते हैं और कुछ पैसा जो बनता है उसको रिस्ट्रक्चर प्लान में लगाते हैं। डाइवेस्टमेंट को एक इंटीग्रल पार्ट की तरह माना जाए और इससे कोई भावनात्मक लगाव न रखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया होगा। मेजर रीजंस क्या है? आप एग्जिस्टिंग बिजनेस में पार्शियली या होली नहीं रहना चाहते तो आप रिट्रेंचमेंट अपनाओ। मैनेजमेंट को लगता है कि ये वायबल नहीं है तो इसको छोड़ के कुछ और करना ज़्यादा बेटर रहेगा, ये अनप्रॉफिटेबल है, प्रॉफिटेबल करेंगे। हमने कोई बिजनेस मिस अक्वायर किया, वो मिसमैच साबित हो रहा है तो उसे छोड़ दो। परसिस्टेंट नेगेटिव कैश फ्लो है तो हमें करना चाहिए। सीवियरिटी ऑफ कंपटीशन और आप मीट आउट नहीं कर पा रहे तो करना चाहिए। टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन की जरूरत है और हम कोप अप नहीं कर पा रहे, करना चाहिए। बेटर ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है तो यही क्यों करें, छोड़ के कुछ और ना करें।
अब बात आती है क्या टर्न अराउंड केवल और केवल लॉस मेकिंग का करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। टर्न अराउंड का मतलब यहाँ पे होता है एफिशिएंसी से। आप पुअरली परफॉर्म कर रहे हैं, उसको बढ़ाना चाहते हैं, तो पुअरली परफॉर्मिंग ऑर्गेनाइजेशन के लिए चाहे वो प्रॉफिट मेकिंग हो, लॉस मेकिंग हो, सबके लिए टर्न अराउंड किया जा सकता है। बात आई क्या सबको समझ में? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बिल्कुल। तो यहाँ तक अपन पढ़ चुके हैं। आज हमने आगे बात करनी है स्ट्रेटेजिक ऑप्शन से। तो हम पोर्टफोलियो एनालिसिस को शुरू करने जा रहे हैं। उससे पहले अगर आपकी कोई समस्या है, इतना जो हमने पढ़ लिया उसमें कोई दिक्कत है तो वो पूछ ले। मेहरप्रीत क्या कह रहे हैं? सर मंत्रा वॉलमार्ट में मर्ज हो गया। बिल्कुल, फ्लिपकार्ट मिंत्रा में मर्ज हो गया। फ्लिपकार्ट मिंत्रा में नहीं, मिंत्रा फल फ्लिपकार्ट में। तो फिर सर हमको मिंत्रा फ्लिपकार्ट की वेबसाइट क्यों दिखती है? वो तो बेटा उन्होंने मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बना रखी है। बिल्कुल मर्ज हो गई, उसका तो एग्जिस्टेंस खत्म होना जाना चाहिए। बिल्कुल कंपनी ने किया नहीं है, क्योंकि जो लोग मिंत्रा से जुड़े वो मिंत्रा को ही देखना चाहते हैं। अगर मिंत्रा हटा देंगे तो लोग शायद हो सकता ना आए। ठीक है, तो आप अच्छे से समझो। समझना क्या है, मिंत्रा इसको एक्वायर किया है किसने? फ्लिपकार्ट ने। लेकिन उसने मिंत्रा का एग्जिस्टेंस खत्म नहीं किया, क्योंकि लोग मिंत्रा के नाम से जो जुड़े हुए थे वो मिंत्रा पे ही आना चाहते हैं, वो फ्लिपकार्ट पे नहीं जाना चाहते। तो एक मार्केटिंग टेक्टिक्स के तौर पे उसको जीवित रखा हुआ है, वरना मर्ज होके उसका एग्जिस्टेंस खत्म ही है एक तरीके से, केवल ब्रांड नेम चल रहा है। इसी तरीके से फ्लिपकार्ट में 80% एक्विजिशन वॉलमार्ट का हो चुका है, लेकिन चूंकि वॉलमार्ट एक अमेरिकन कंपनी और फ्लिपकार्ट एक इंडियन कंपनी बोली जाती है, और इस समय देश में देश भावना उफान पर है, तो वॉलमार्ट को हो सकता है बिजनेस नहीं दे, इसलिए फ्लिपकार्ट के नाम से वो भारत में व्यापार चला रहा है, जबकि उसमें मैक्सिमम पैसा किसका लगा हुआ है? अमेरिकन लगा हुआ है। इसी तरीके से आपको मालूम होगा मेक माई ट्रिप, ये एक इंडियन कंपनी थी, इसमें अभी चाइना का पैसा लगा हुआ है। ठीक है, हुआ क्या अभी, जैसे ही हमने मालदीव वाला किस्सा देखा और हमने बायकॉट करना शुरू किया तो लोगों ने मेक माई ट्रिप पे जितनी कैंसिल की थी बुकिंग वो बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि लोगों को पता चला इसमें चाइना का पैसा लगा हुआ है, और चाइना जो है वो उसी ने भड़काया है किसको, मालदीव के राष्ट्रपति को, मौजू को। तो हमने क्या किया, मेक माई ट्रिप का भी बहिष्कार कर दिया। अगर यही इंडियन कंपनी चला रही होती और इसके पीछे पैसा उसका नहीं होता तो शायद आज नुकसान नहीं होता। इसी तरीके से एक और कंपनी है ईजी ट्रिप, वो चढ़ गई इसका फायदा उठाते हुए, उसमें सारा पैसा इंडियन ओरिजिन का है तो उसको फायदा हुआ इसका। इसलिए कई बार हम मर्ज करने के बाद भी उस ब्रांड नेम को जीवित रखते हैं ताकि उससे जुड़े हुए कस्टमर जिनका भावनात्मक लगाव है वो उसी से जुड़ के चीज़ें लेते रहे, ख़त्म नहीं करते। ख़त्म कर देने से हो सकता है कस्टमर भी हमसे मुंह मोड़ ले। तो ये एक मार्केटिंग डिसीजन है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। मेरे ख्याल से मेहरप्रीत को क्लियर है।
तो समझ गया मेहरप्रीत। बाकी बताओ भाई, सबको समझ में आ गया? इज एवरीथिंग क्लियर? 110% क्लियर हो गया। ओहो, जितना समझना था उससे भी 10% ज्यादा समझ गया। चलिए आइए तो बात करते हैं अब लोग स्ट्रेटेजिक ऑप्शन की। स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस के तहत हम पढ़ेंगे पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड। ये किन के लिए है? ये उन कंपनियों के लिए है जो बनाती हैं मल्टी प्रोडक्ट, जो है मल्टी ब्रांड। ये केवल उनके लिए, हर एक के लिए नहीं है। यहाँ चार मेथड पढ़ेंगे, बीसीजी, आइगर एंसॉफ, एडीएल और जीई। ठीक है, और ऑर्डर ऑफ पढ़ने का क्या रहेगा? ये बीसीजी यहाँ नहीं आएगा, पढ़ने का ऑर्डर क्या रहेगा मैं बता देता हूँ, ये यहाँ आएगा। पहले हम आइगर एंसॉफ पढ़ेंगे, फिर एडीएल पढ़ेंगे, फिर बीसीजी पढ़ेंगे और बाद में जीई पढ़ेंगे। इस ऑर्डर में हम पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, पहले आइगर एंसॉफ मैट्रिक्स, फिर एडीएल आर्थर डी लिटिल, फिर बीसीजी बॉस्टन कंसल्टिंग, फिर जीई जनरल इलेक्ट्रिक। तो आइए शुरू करते हैं स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस को। चार ऑप्शंस अपन यहाँ पे देखने जा रहे हैं। Strategic options are the primarily use for competitive analysis. किसके लिए हम करते हैं? हम यूज करते हैं, एमसीक्यू के सवाल में पूछा जा सकता है ये, कॉम्पिटिटिव एनालिसिस के लिए। And corporate strategic planning in the multi product and multi business firm. कौन करता है ये? जो मल्टी प्रोडक्ट और मल्टी बिजनेस फर्म है, ऐसी कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी वाली कंपनियां करती है। स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस का प्रयोग मल्टी प्रोडक्ट मल्टी बिजनेस वाली कंपनियां, मतलब Ambani, Adani, HUL, Tata and sons, ऐसी कंपनियां करेंगी। ठीक है, वो भी किस लिए करेंगी? कॉम्पिटिटिव एनालिसिस, किस प्रोडक्ट को रखना है किसको नहीं रखना है, तेजी और मंदी में किसको रखना है किसको नहीं रखना है। जैसे शेयर मार्केट की बात करूं तो Batra Sir के पास ब्लू चिप कंपनीज का ढेर है। Batra Sir ने सारी ब्लू चिप कंपनियों के शेयर बहुत पहले से ले रखे हैं। एसबीआई हो गई, मारुति हो गई, ओएनजीसी हो गया, रिलायंस हो गया, ठीक है, इस तरीके की कंपनियां ले रखी है। अब अगर मैंने कोई और छोटी कंपनियां भी ले रखी होती है ना, मिड, मिड कैप वाली, स्मॉल कैप वाली, तो मुझे सोचना पड़ता कि तेजी और मंदी जब शेयर मार्केट में आता है तो मुझे करना क्या है, है ना, क्योंकि मेरे पास है मल्टीपल शेयर्स, तो मैं सारे शेयर तो रख नहीं सकता। मुझे उस पोर्टफोलियो में, ये मेरे पास जो ग्रुप ऑफ शेयर्स हैं इसको क्या कहते हैं अपन, पोर्टफोलियो। वैसे ही अगर आप, आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट एंड ब्रांड्स हैं तो उनसे मिलके जो बनता है उसको क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो मतलब ग्रुप ऑफ थिंग्स, पोर्टफोलियो का मतलब क्या है यहाँ पे? ग्रुप ऑफ थिंग्स। तो टाटा के पास बहुत सारी ग्रुप ऑफ कंपनीज हैं, वो रबड़ बनाती हैं, स्टील बनाती हैं, हॉस्पिटल चलाती हैं, है ना, इसके अलावा टेलीकॉम का प्रोडक्ट देती हैं, हॉस्पिटल चलाती हैं, होटल चलाती हैं, शिक्षा के क्षेत्र में हर तरीके का काम करती है, कंसल्टेंसी है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, दुनिया भर के काम करती है। तो क्या सारी कंपनियों को चलाएंगे बुरी स्थिति में? नहीं, उन्हीं को चलाएंगे जिनसे होता है फायदा, बाकियों को या तो डाइवेस्ट करेंगे या लिक्विडेट करेंगे। They may also be used in less diversified firm if these consist a main business and other minor complementary interest. <coughs> तो आप एक से अधिक बिजनेस करते हैं, फिर चाहे वो सारे बिजनेस मेन हो या एक मेन और बाकी सब कॉम्प्लीमेंट्री बिजनेस हो। The main advantage in the adoption of a portfolio approach in the multi-product, multi-business firm is that resources could be channelized at the corporate level to those companies or businesses that possess the greater potential. Main advantage जो है पोर्टफोलियो अप्रोच का वो क्या है? अगर आप मल्टी प्रोडक्ट और मल्टी बिजनेस फर्म हैं तो आपके रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से हम चैनलाइज कर सकते हैं कि उसका मैक्सिमम पोटेंशियल हम उपयोग में ला सकें कि कहाँ किस रिसोर्स को मूव किया जाए। स्थितियां जब एक जैसी नहीं होती तो हम क्या करते हैं, अपने रिसोर्सेज को, कौन से रिसोर्सेज को, man power, machine, material, money, methodology है तो कंपनी का ही ना। अब टाटा एंड सन्स के रिसोर्सेज है, अब वो टाटा स्टील में यूज़ करे, टाटा रबड़ में यूज़ करे, टाटा डोकोमो में यूज़ करे, टाटा ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल में यूज़ करे, ताज ग्रुप ऑफ होटल में यूज़ करे, या एयर इंडिया में यूज़ करे, विस्तारा में यूज़ करे, उसकी मर्जी। Vice president of Vistara can be transfer to vice president of Taj group of hotels, उसको वहां से उठा के यहाँ ला सकते हैं। रिसोर्स तो मेरा है ना, पैसे उधर भी देता हूँ इधर भी देता हूँ, पर मुझे लगता है उसकी काबिलियत उसकी बजाय यहाँ अच्छी है कंसोलिडेशन करने में, तो मैं यहाँ ले आया उसको, यहाँ काम ठीक नहीं हो रहा था। तो मल्टी प्रोडक्ट और मल्टीपल बिजनेस करने वाली कंपनियां ही पोर्टफोलियो एनालिसिस करती है। सिंगल बिजनेस सिंगल प्रोडक्ट वाली कंपनियों को ऐसा करने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि उनके पास ऑप्शन ही नहीं है। जो मल्टीपल प्रोडक्ट मल्टीपल बिजनेस कर रहा है वही ये करेगा, बाकी को करने की जरूरत नहीं है। पोर्टफोलियो का मतलब ही ग्रुप ऑफ कंपनी से है, ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट से है। तो ग्रुप होगा तभी तो बात होगी, सिंगल है जब कुछ नहीं करते। अगर आपका सिंगल प्रोडक्ट है, सिंगल ब्रांड है, सिंगल सर्विस है, तो आपके लिए पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड नहीं है, आपके लिए स्ट्रेटेजिक ऑप्शन नहीं है, मान लें आप। For instance, a diversified company may decide to divert resources from its cash rich business to more prospective ones that hold the promise of faster growth so that company achieve its corporate level objective efficiently. तो कंपनी क्या कर सकती है, जो डाइवर्सिफाइड है मतलब मल्टी प्रोडक्ट मल्टी ब्रांड, वो अपने रिसोर्सेज को डाइवर्ट कर सकती है। कैश रिच बिजनेस मतलब जहां रोज कैश आता था उससे ज़्यादा प्रोस्पेक्टिव वाले बिजनेस पे जहां प्रॉमिस है कि फास्टर ग्रोथ आएगी वहां पैसा डाल सकते हैं ताकि हम अल्टीमेट गोल अचीव कर सकें ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करने का। तो यही तो पोर्टफोलियो है कि हम अच्छे और और अच्छे की तरफ जाएं इसकी मदद से।
In order to design the business portfolio, the management must analyze its current business portfolio. अभी हमारे पास में कौन-कौन से बिजनेस है? अभी हम स्टील में हैं, रबड़ में हैं, टेलीकॉम में हैं, इंश्योरेंस में हैं, शिक्षा में हैं, है ना, ऐसे बहुत सारे बिजनेस हैं, इंश्योरेंस में हैं। फिर हमें लगता है कुछ क्षेत्र अब अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो इन क्षेत्रों से निकला जाए, यहाँ से डाइवेस्ट करें या कंप्लीटली लिक्विडेट करें, और जो पैसा मिले वो बाकी प्रॉफिटेबल बिजनेस पे लगाया जाए ताकि वो और ग्रोथ करे पाए। ये कौन करेगा? जो मल्टीपल प्रोडक्ट और मल्टीपल ब्रांड्स में काम करते हैं। And decide which business should receive more, less और no investment. Depending upon the analysis, management may develop growth strategy for adding new product और businesses to the firm portfolio. तो ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके एनालिसिस के ऊपर कि आपका एनालिसिस क्या कहता है, किस कंपनी को उभारा जाए, किस में पैसा डाला जाए, किससे निकाला जाए, किसको रिस्ट्रक्चरिंग में डाला जाए, ताकि हमें मिल सके एक्चुअल ग्रोथ, हमें मिल चुके एक्चुअल फायदा। बात आई कि नहीं आई सबको समझ में? तो स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस में पोर्टफोलियो एनालिसिस वही करे जिसके पास हो multiple product, multiple brand, product and services, ताकि किससे फायदा उठाया जा सके उसे कंटिन्यू करें, जिससे नहीं हो रहा है उसे बंद कर दें। Is it clear, is it clear, is it clear? क्या इतनी बात सबको समझ में आ रही है जो Batra Sir आपको बता रहे हैं? चैट बॉक्स में बताएं। बच्चे कह रहे हैं yes sir, yes sir, yes sir, हमें समझ में आ रिया है। बहुत अच्छी बात है, सभी को आ रिया है, किसी को जारिया नहीं है, हर एक को आरिया है। चलिए आइए पहला मैट्रिक्स पढ़ते हैं जिसका नाम है एनसॉफ प्रोडक्ट ग्रोथ मैट्रिक्स। किस किस के बीच में? प्रोडक्ट की ग्रोथ को लेके है, प्रोडक्ट की ग्रोथ को लेके है। किसने प्रपोज किया? आइगर एनसॉफ ने प्रपोज किया। प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स कहलाती है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स। चलिए पहले मैं बनाना सिखा देता हूं, फिर पढ़ लेते हैं अपन, ठीक है। पहले मैं बनाना सिखा देता हूं, फिर मैं इसको बताऊंगा आपको। चलिए बनाते हैं पहले इसको। देखो ये टू डायमेंशनल मैट्रिक्स है, तो इसकी एक्स एक्सेस होगी और वाई एक्सेस होगी। एक्स एक्सेस जो है उस पर हम प्रोडक्ट बताते हैं और वाई एक्सेस जो है उसमें हम मार्केट बताते हैं। तो ये प्रोडक्ट और मार्केट के बीच में हम कहते हैं ये टू बाय टू मैट्रिक्स है।
टू बाय टू मैट्रिक्स है। तो टू बाय टू मैट्रिक्स होगी तो क्या होगा, प्रोडक्ट हमारा एग्जिस्टिंग हो सकता है, प्रोडक्ट हमारा न्यू हो सकता है, मार्केट हमारा एग्जिस्टिंग हो सकता है, मार्केट हमारा न्यू हो सकता है। ठीक है, तो क्या है ये टू बाय टू की मैट्रिक्स है, पहली चीज। दूसरा, मार्केट वर्सेस प्रोडक्ट की स्थिति बताता है, जो कि दो स्थिति में हो सकते हैं, existing and new. Two by two matrix है, एक्स एक्सिस पे है प्रोडक्ट, वाई एक्सिस पे है market, so market versus product बनना है ये। और तीसरा एग्जिस्टिंग और न्यू, दो स्थितियां। अब अगर आपके पास में एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है और एग्जिस्टिंग मार्केट है तो ये स्ट्रेटेजी कैसी है, ग्रोथ ओरिएंटेड है। किसके लिए है ये? ये ग्रोथ मैट्रिक्स है। हर चीज़ ग्रोथ के हिसाब से देखेंगे, हर चीज़ ग्रोथ के हिसाब से देखेंगे। तो अगर आपके पास में एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है, एग्जिस्टिंग मार्केट में आप ग्रोथ चाहते हैं, तो इसको हम कहते हैं मार्केट पेनिट्रेशन। जैसे जियो कर रहा है, सैंतीस परसेंट से बढ़ने की कोशिश कर रहा है, सैंतीस प्लस हो जाए। तो मार्केट पेनिट्रेशन के तरीके आपने पढ़े थे, आप जो है उसके उपयोग को बढ़ा दें, चाहे फ्रीक्वेंसी बढ़ा दें उसकी, चाहे क्वांटिटी बढ़ा दें उसको, करंट, करंट प्रोडक्ट के नई एप्लीकेशन ऑफ यूजर्स ढूंढें। इससे क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट की उपयोगिता बढ़ने से, उसका उपयोग बढ़ने से क्या हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट शेयर आपका बढ़ता चला जाएगा। तो मार्केट पेनिट्रेशन होता है। प्रोडक्ट आपका एग्जिस्टिंग है और मार्केट आपका नया है, तो नया मार्केट है तो ये कहलाएगा मार्केट डेवलपमेंट। एग्जाम्पल हमने दिया था वोडाफोन इन इंडिया, भारत में वोडाफोन का आना मार्केट डेवलपमेंट कहलाता है, यहाँ के मार्केट विकसित किया उसने। अगर आपका प्रोडक्ट नया है, मार्केट एग्जिस्टिंग है, product is new market is same, तो इसे कहते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट। जैसे इस समय हम सिक्स जी लॉन्च करने में लगे हुए हैं, सिक्स जी टेक्नोलॉजी लाने में लगे हुए हैं, अब तक नहीं आई तो ये कहलाएगी प्रोडक्ट डेवलपमेंट, नया प्रोडक्ट बनाना मार्केट के लिए। और लास्ट है न्यू प्रोडक्ट बनाना, न्यू मार्केट के लिए बनाना, न्यू प्रोडक्ट न्यू मार्केट के लिए बनाना, इसे कहते हैं डाइवर्सिफिकेशन।
अब ये या तो सेम फील्ड में हो सकता है रिलेटेड, या हो सकता है अनरिलेटेड। बात आई कि नहीं आई समझ में? क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं आइगर एंसॉफ मैट्रिक्स। क्या कहलाती है ये? ये कहलाती है Eiger Ansoff matrix, Eiger Ansoff matrix. Clear है? क्लियर है? क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो ये हम पढ़ चुके हैं पहले भी। इसको कहते हैं Eiger Ansoff matrix two by two. ठीक है, जिसकी चार स्थिति हमने बता दी, पहले भी आपने इसी यूनिट में इसको पढ़ रखा है। चलिए, तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा बच्चे बच्चे कह रहे हैं। टू बाय टू मैट्रिक्स है, मार्केट वर्सेस प्रोडक्ट है, एग्जिस्टिंग और न्यू दो स्थितियां हैं, ये ग्रोथ की मैट्रिक्स है, इसलिए जो ऑप्शन इसमें लिखे जाएंगे उन सब का मकसद है मार्केट में ग्रोथ पाना। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। क्लियर है? एक बार इसको अपने हाथ से बना लो, अपने इसको हाथ से बना लो एक बार। ये अपने हाथ से बनाना आना चाहिए। मैं चारों मेथड अभी आपसे अपने हाथ से बनाने जा रहा हूँ, चाहे एडीएल हो, चाहे आगे बीसीजी हो या चाहे जीई हो, सारे आपको हाथ से बनाने आने चाहिए। तो एक बार अपने हाथ से बना लो ताकि याद भी हो जाए और आपको पता भी चल जाए। आरिश कह रहा है समझ में नहीं आया ये, वापस से देखें बेटा।
मार्केट में हम सब लोग फायदा करने के लिए बैठे हैं, नुकसान करने के लिए कोई नहीं बैठा है। हम चाहते हैं ग्रोथ हो। अब आपके पास में प्रोडक्ट नया हो सकता है, प्रोडक्ट पुराना हो सकता है, मार्केट पुराना हो सकता है, मार्केट नया हो सकता है। एक स्थिति ये बनती है। इसको आइगर एनसॉफ नाम के एक पर्सन ने मैट्रिक्स के माध्यम से समझाया कि आपको पोर्टफोलियो एनालिसिस में कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए। तो उसके लिए टू बाय टू की एक मैट्रिक्स बनती है। टू बाय टू मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो एक्सेस होंगी, और दो बाय दो मतलब चार खाने बनेंगे इसके अंदर। अब इसमें जो हमारी हॉरिजॉन्टल एक्सेस है, एक्स एक्सेस, वो प्रोडक्ट को बता रही है, vertical axis Y axis market को बता रही है। प्रोडक्ट जो है वो पुराना हो सकता है आपका, प्रोडक्ट आपका नया हो सकता है, ये दो स्थितियां हो सकती है प्रोडक्ट में। मार्केट भी आपका पुराना हो सकता है और मार्केट भी आपका नया हो सकता है, ये दो स्थितियां हो सकती है यहाँ पर। अब पोर्टफोलियो एनालिसिस में हमें करना क्या है, अगर आप एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट बनाए हुए हो और एग्जिस्टिंग मार्केट में ही बेचना चाहते हो और आप ग्रोथ चाहते हो, तो ग्रोथ कैसे आएगी? जब आप मार्केट में ज़्यादा शेयर कैप्चर करोगे, और मार्केट में ज़्यादा शेयर कैप्चर करने को कहते हैं मार्केट पेनिट्रेशन। ये इसके लिए एक वर्ड यूज हुआ है। जैसे जियो कर रहा है अभी सैंतीस परसेंट पे, पर वो चाहेगा अड़तीस हो जाए, चालीस हो जाए, पैंतालीस हो जाए। तो ज़्यादा मार्केट शेयर प्राप्त करने की कला या ज़्यादा मार्केट शेयर प्राप्त करने की स्ट्रेटेजी को क्या कहेंगे पोर्टफोलियो एनालिसिस में? मार्केट पेनिट्रेशन कहेंगे। क्या इतना आपको समझ में आया आरिश? अब बात करते हैं बाकी ऑप्शंस की। अगर आपका एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है, मतलब टेलीकॉम, वोडाफोन 2008 में इंग्लैंड की एक कंपनी थी, भारत में एक बढ़ता हुआ बाजार उसने देखा, वो भारत आई, उसने हच एसआर को टेक ओवर किया और भारत में ही एग्जिस्टिंग मार्केट को बढ़ाना शुरू किया। तो उसने क्या किया, अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को भारत में, जो कि उसके लिए एक नया मार्केट था, विकसित किया। ये तरीका क्या कहलाएगा? मार्केट डेवलपमेंट। ये भी ग्रोथ ओरिएंटेड स्ट्रेटेजी है, ये भी ग्रोथ ओरिएंटेड स्ट्रेटेजी है। तो मार्केट डेवलप कर सकते हैं वोडाफोन इन इंडिया। तीसरा, अगर आपका प्रोडक्ट बिल्कुल नया है लेकिन मार्केट एग्जिस्टिंग है, आप यहीं पे three G, two G, three G, four G, five G ला चुके हो, अब यहीं आप सिक्स जी लाने की कोशिश कर रहे हो, सेम मार्केट है टेलीकॉम का, इन्हीं लोगों को सिक्स जी दोगे तो मार्केट तो एग्जिस्टिंग ही है, कस्टमर वही है, लेकिन अब उसको आप एक नई चीज देने वाले हो, नया प्रोडक्ट देने वाले हो, तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा प्रोडक्ट डेवलपमेंट। जैसे सिक्स जी टेक्नोलॉजी का लॉन्च होना, एप्पल के नए फ़ोन का आना, है ना, गाड़ी का नया मॉडल आना।
ये सब कहलाते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट। ये भी ग्रोथ ओरिएंटेड स्ट्रेटजी। अब ये सारे के सारे जो काम अब तक हुए हैं, market penetration, product development, market development, ये सब के सब क्या है, सेम फील्ड में। इसको इंटेंसिफिकेशन भी कहते हैं। अगर अलग फील्ड में करते हैं तो उसको डाइवर्सिफिकेशन कहते हैं। ये भी सेम और डिफरेंट में हो सकता है, रिलेटेड अनरिलेटेड। और इसके एग्जाम्पल हमने आपको दिए हैं। अगर Bharti Airtel, Bharti AXA life insurance, उसके बाद सेट टॉप बॉक्स और एफएम रेडियो में जाती है तो ये डाइवर्सिफिकेशन अनरिलेटेड फील्ड में आता है, जिसको हम कॉन्ग्लोमरेट डाइवर्सिफिकेशन के नाम से भी जानते हैं। लेकिन अगर आप सेम फील्ड में करते हो, जैसे Batra Sir सीए पढ़ाते हैं, अब सीएस भी पढ़ाने लग जाए, सीएमए भी पढ़ाने लग जाए, सीएफए भी पढ़ाने लग जाए, है ना, तो ये क्या कहलाएगा, रिलेटेड फील्ड को पढ़ाना कंसेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन कहलाएगा। बात आई कि सबको समझ में? अब क्लियर हो गया आरिश को? चलिए क्लियर हो गया, सभी को क्लियर हो गया। ओके, तो बनाया कैसे जाता है, आपने हाथ से बना के देख लिया, समझ में आ गया। अब आओ नोट्स में क्या कहा गया इसके बारे में, आओ नोट्स में क्या गया, क्या कहा गया है। Ansoff product growth matrix, the Ansoff product market growth matrix propose by Iger Ansoff. तो ये एमसीक्यू में याद रखना, किसने हमें दिया है, ये आइगर एनसॉफ ने दिया। It is a useful tool, ये एक यूजफुल टूल है, ठीक है। एनसॉफ ने क्या दिया है, प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स दिया हमें। तो एक हो गया ये, दूसरा दिया इसने, तीसरा यूजफुल है। तो help the businesses decide their product and market growth strategy, ये प्रोडक्ट और मार्केट ग्रोथ स्ट्रेटेजी के बारे में जानकारी देते हैं। तो प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स बनाई है, किसने बनाई है, आइगर एनसॉफ ने बनाई है। ये यूजफुल टूल है, प्रोडक्ट और मार्केट ग्रोथ स्ट्रेटेजी के बारे में जानकारी देता है। With the use of this matrix, a business can get a fair idea about how its growth depends upon its market in the new or existing product, both in new and existing market. तो हमारे को एक फेयर आइडिया मिल जाता है कि प्रोडक्ट अगर पुराना है और मार्केट पुराना है तो क्या ग्रोथ स्ट्रेटेजी यूज़ करें। प्रोडक्ट पुराना है, मार्केट नया है, नया मार्केट है, पुराना प्रोडक्ट है, पुराना प्रोडक्ट नया मार्केट, नया प्रोडक्ट नया मार्केट, ऐसी कई सारी परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन सकती है। तो हमें ये देता है फेयर आइडिया कि वहाँ कौन सी स्ट्रेटेजी का प्रयोग करना चाहिए। Company should always be looking to the future, ये फ्यूचर की डायरेक्शन बताता है। One useful advice for identifying the growth opportunity for the future is the product market expansion growth. तो फ्यूचर में हमें क्या करना चाहिए, फ्यूचर में ग्रोथ किस में आएगी, उसकी जानकारी आइगर एनसॉफ मैट्रिक्स देती है। The product market growth matrix is a portfolio planning tool for identifying the growth objective of the company. तो ये जो हमारी प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स है, ये पोर्टफोलियो का एक प्लानिंग टूल है जो कि ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज को आइडेंटिफाई करता है।
क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे चार स्थितियाँ बनती है, देखें। पहला मार्केट पेनिट्रेशन को देखते हैं। Market penetration refer to the growth strategy, ये भी ग्रोथ स्ट्रेटेजी है, मार्केट पेनिट्रेशन भी ग्रोथ स्ट्रेटेजी मानी जाती है। Where the business focuses on selling existing product to the existing market. Existing product को एग्जिस्टिंग मार्केट में ज़्यादा कैसे बेचा जाए। It is achieved by making more sales to present customer, ज़्यादा सेल्स कर लो without changing the product in any major way. ठीक है, तो ऐसा करना आसान नहीं होता है। Penetration might require greater spending and advertisement और पर्सनल सेलिंग, इसके लिए आपको ज़्यादा खर्च करने की जरूरत पड़े। Overcoming the competition in the mature market requires an aggressive promotion campaign supported by the pricing strategy designed to make the market unattractive for competitor. Penetration is also done by effort on increasing usage by exit, existing customer. For example, Gucci. Gucci क्या है? एक कपड़े का ब्रांड है, ये लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है, selling the luxury clothing in Europe market with new design, its market penetration. तो गुची क्या कर रहा है यहाँ पे, जो कि एक लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है, वो वहाँ से निकल के यूरोप में जा रहा है और वहाँ पे कपड़े बेच रहा है। तो बेच तो कपड़े ही रहा है ना, क्या कोई हो, बेच तो कपड़े ही रहा है। तो हम इसको गुची का काम, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में बेचना क्या कहलाएगा? मार्केट पेनिट्रेशन कहलाएगा। मार्केट में ज़्यादा गहरे उतरना कहलाएगा। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो मार्केट पेनिट्रेशन का मतलब एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में ज़्यादा सेल करने के लिए मजबूर करना। अब आ जाओ बात करते हैं मार्केट डेवलपमेंट की, नया मार्केट बनाना। Market development refer to the growth strategy where the business seeks to sell the existing product into the new market. Existing product को नए मार्केट में बेचना है। It is a strategy for the company's growth. Her strategy growth के लिए है। By identifying and developing a new market for the current company product. This strategy may be achieved through the new geographical markets, new product dimension और packaging, new distribution channels और डिफरेंट प्राइसिंग पॉलिसी। ये सब चीज़ों से अपन मार्केट को विकसित कर सकते हैं। मार्केट को विकसित करने का मतलब एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को नए मार्केट में देना। अब यहाँ भी गुच्ची का एग्जाम्पल लेते हैं। गुच्ची आपको मालूम है एक लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है। तो गुच्ची जो कि लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है वो सेल कर रहा है अपने लग्जरी क्लॉथ को चाइना मार्केट में, चाइना मार्केट में बेच रहा है। इसे कहेंगे चाइना मार्केट को विकसित करना, इसको कहते हैं चाइनीज मार्केट को विकसित करना।
अब यहाँ सबसे बड़ा खतरा यही है कि अगर कॉम्पिटिटर आपके बारे में सब जान ले तो फिर वो इस नहीं किसी भी स्थिति में आपको मात दे देगा। तो हम यहाँ क्या, क्या करते हैं, उतना ही बताते हैं जितना बताना जरूरी है, बाकी सब फिजिकली आप जाके वहाँ पे पता कर सकते हैं। तो मार्केट डेवलपमेंट में क्या हुआ, नया मार्केट विकसित करना, जैसे गुची जो कि लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है, वो क्या कर रहा है, अपना यूरोपियन मार्केट को छोड़कर चाइना में एंटर कर रहा है, तो न्यू मार्केट डेवलपमेंट करने की कोशिश कर रहा है। नंबर तीन, प्रोडक्ट डेवलपमेंट। प्रोडक्ट डेवलपमेंट मतलब एग्जिस्टिंग मार्केट में नया प्रोडक्ट लेके आना। Product development is a growth strategy. Growth strategy यही है where business aim to introduce new product into the existing market. Business को नए प्रोडक्ट के तौर पे मार्केट में लेके आना है। It is a strategy for companies growth by offering modification of a new product to the current market. ये एक ऐसी स्ट्रेटजी है जिसमें हम क्या कर सकते हैं, ऑफर कर सकते हैं मॉडिफाइड या न्यू प्रोडक्ट को नए मार्केट में। हालांकि हम जनरली नए ही लॉन्च करते हैं क्योंकि पुराना पुराना ही दिखता है, इसलिए हम क्या करते हैं, मॉडिफाई नहीं करते, नया ही लॉन्च कर देते हैं ताकि वाकई नयापन लोगों को नजर आए। This strategy may require the development of new competence and require the business to develop modified purchases product that can appeal into the existing market. Example क्या है यहाँ पे, गुची एक लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है, सेल कर रहा है casual clothing in Europe market and it is a product development. ये प्रोडक्ट को क्या कर रहा है, आपको विकसित करके दे रहा है। क्लियर है? तो हमारा तीसरा एग्जाम्पल भी समझ में आ गया, problem development, product development. Product development का मतलब ऐसी ग्रॉस स्ट्रेटजी जिसमें हम क्या करते हैं, एग्जिस्टिंग मार्केट में नया प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, जैसे सिक्स जी लॉन्च किया है किसने, बी एस एन एल ने भी एग्जिस्टिंग मार्केट में। और हम ऐसी होप करते हैं जब ये नया प्रोडक्ट आता है तो मार्केट में हलचल जरूर मचती है। तो ग्रोथ स्ट्रेटजी जिससे हम न्यू प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में डाल सकें। क्लियर है? अब यहाँ पे गुची का एग्जाम्पल आ रहा है। Gucci luxury clothing brand selling casual cloth in Europe market and is a product development. तो गुची जो क्लोथिंग ब्रांड है हमारा, वो सेल कर रहा है अपना क्लोथ को, ठीक है, जिसको हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। प्रोडक्ट डेवलपमेंट हो गया, नया प्रोडक्ट बनाना हो गया। तो एक एक एग्जाम्पल लिख लेता हूँ। मार्केट पेनिट्रेशन में एग्जाम्पल हो गया जियो, सैंतीस प्लस जितना भी बन जाए परसेंटेज। मार्केट डेवलपमेंट का मतलब होता है नए मार्केट को विकसित करना, नए मार्केट को विकसित करना। दूसरा एग्जाम्पल, तो नया मार्केट कैसा विकसित होगा, लग्जरी क्लोथ आप चाइना में बेचने लग गए, बताओ जरा, वोडाफोन इन इंडिया, तीसरा प्रोडक्ट डेवलपमेंट है। प्रोडक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है एग्जिस्टिंग मार्केट में नया प्रोडक्ट लॉन्च करना, जैसे six G by B S N L की टेस्टिंग शुरू कर दी है उसने, ठीक है। गुची लग्जरी ब्रांड के बारे में बात करो तो वो अपने क्या कर रही है, कैजुअल क्लोथ को यूरोप मार्केट में बेच रही है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट। अब आ जाओ चौथी बात करते हैं। अच्छा, मैट्रिक्स आ गई पहले। मैट्रिक्स में आप क्या देख रहे हैं, existing product new product, existing market new market, वही तरीका है। तो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में ज़्यादा बेचने के लिए मार्केट पेनिट्रेशन चाहिए। एग्जिस्टिंग मार्केट में नया प्रोडक्ट बेचना तो प्रोडक्ट डेवलपमेंट करना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि मार्केट भी नहीं रहे, मतलब न्यू मार्केट हो जाए आपका और आपका एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट रहे, न्यू मार्केट एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, तो मार्केट डेवलपमेंट कहलाएगा। और अगर आप न्यू प्रोडक्ट न्यू मार्केट लेके आते हो तो ये डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा, जो रिलेटेड अनरिलेटेड दो फील्ड में हो सकता है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। क्या ये डायग्राम फिर से समझ में आ रहा है आपको? चलिए, तो मेरे ख्याल से अब सबको अच्छे से क्लियर हो गया आइगर एंसॉफ मैट्रिक्स के बारे में। अब कोई भ्रम किसी को नहीं है। ये ग्रोथ मैट्रिक्स है, बताती है कैसे प्रोडक्ट और मार्केट के बीच में existing product, existing market, new product और एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के बीच में ग्रोथ लाई जा सकती है, market penetration, product development, market development और डाइवर्सिफिकेशन से। तो अब बात करते हैं डाइवर्सिफिकेशन की। Diversification refers to a growth strategy, ये भी अपने आप में ग्रोथ स्ट्रेटजी है, where a business market new product into the new market, new product new market होता है ये, ठीक है। अब ये अपने आप में एक रिस्की प्रोपोजिशन है। आप ऐसे पाथ पे चलते हैं जहां आपको लिटिल या नो एक्सपीरियंस है, जैसे गुची जो लग्जरी क्लोथिंग ब्रांड है, सेल करे कैजुअल क्लॉथ को चाइना में, तो कैजुअल क्लॉथ क्या है, न्यू प्रोडक्ट, लग्जरी प्रोडक्ट बनाता था ये।
और चाइनीज मार्केट क्या है? न्यू मार्केट, तो न्यू प्रोडक्ट न्यू मार्केट में ले आए, और ये कहलाता है डाइवर्सिफिकेशन। ठीक है, मार्केट कंडीशन चेंज होती है over a period of time. जैसे प्रेजेंट मार्केट फुल्ली सैचुरेटेड है तो कंपनी के पास चॉइस ही नहीं है, वो नए मार्केट में एंटर होना ही पड़ेगा उसको। अगर एग्जिस्टिंग मार्केट सैचुरेट हो जाए किसी का तो उसे नए मार्केट में जाना ही पड़ेगा। कहाँ जाना पड़ेगा उसे? नए मार्केट में जाना पड़ेगा। चलिए क्लियर हो गया सबको। ठीक है, तो एंसॉफ मैट्रिक्स क्या है? ये बिजनेस को ग्रोथ किस डायरेक्शन में मिल सकती है उसके बारे में जानकारी देती है। चलिए आइए अब दूसरी मैट्रिक्स पे चलते हैं जिसका नाम है एडीएल मैट्रिक्स। अब एडीएल के बारे में कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूं before we start with matrix. पहला, एडीएल मैट्रिक्स का नाम पड़ा है आर्थर डी लिटिल, इसके बनाने वाले के नाम पे। एडीएल मैट्रिक्स का नाम पड़ा है इसके बनाने वाले के नाम से, उसका नाम था आर्थर डी लिटिल। ये एक पोर्टफोलियो एनालिसिस टेक्निक है, ये एक पोर्टफोलियो एनालिसिस टेक्निक है आर्थर डी लिटिल द्वारा दी हुई, based on product life cycle, PLC पे आधारित है। पीएलसी में चार स्टेजेस होती हैं, आपको पता है कौन सी चार स्टेजेस होती हैं यहाँ पे? इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी, डिक्लाइन, चार स्टेजेस होती हैं, तो उस पर यह आधारित है। ठीक है, अब ये अप्रोच जो है ये भी टू डायमेंशन है। ये अप्रोच भी क्या है? Two dimension. It is a two dimensional matrix based on stages of industry maturity जो पीएलसी से आती है, and the firm's competitive position, firm की कॉम्पिटिटिव पोजीशन जो पांच प्रकार की होती है। स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी तो चार हैं, लेकिन फर्म की कॉम्पिटिटिव पोजीशन पांच होती है। तो स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी जो है वो इन्वायरमेंटल मेजर है कि उसकी पोजीशन क्या है इंडस्ट्री में। वहीं कॉम्पिटिटिव मेजर्स जो होते हैं वो बिजनेस की स्ट्रेंथ को बताते हैं। जनरली किसी प्रोडक्ट के पांच कॉम्पिटिटिव पोजीशन होते हैं। डोमिनेंट होना मतलब नंबर वन होना किसी क्षेत्र में, स्ट्रांग होना मतलब नंबर टू, नंबर थ्री होना, फेवरेबल होना, उसके बाद आता है फेवरेबल होना। फेवरेबल होना मतलब फेवरेबल होना इसका मतलब होता है अपनी मनमर्जी की चीज़ें कर लेना। और टीनेबल होना मतलब वीक है, वीक से थोड़ा बढ़िया है, रक्षणीय इसको कहते हैं, रक्षणीय इसी तरीके से बना हुआ है। और वीक का मतलब कमज़ोर है, वीक का मतलब कमज़ोर है। फेवरेबल का मतलब होता है can do whatever. तो डोमिनेंट वो होता है जो नंबर वन प्लेयर होता है, मर्जी आए जो कर सकता है वो। स्ट्रांग वो होता है जो उसके पीछे नंबर टू नंबर थ्री पोजीशन पे होता है। फेवरेबल वो है जो स्ट्रांग तो नहीं है लेकिन फिर भी अपनी मर्जी का कुछ बहुत कुछ कर पा रहे हैं, उनकी स्थिति उनके काफ़ी हद तक पक्ष में बात की जाती है। टीनेबल जो है उसको किसी तरीके से हम बनाए हुए हैं, वो कमज़ोर तो हो चुका है लेकिन किसी तरीके से हम उसको बनाए हुए हैं। और वीक जो है वो कमज़ोर है, वो कभी भी मार्केट से चला जाएगा। तो ये पांच जो हैं वो बिजनेस की कॉम्पिटिटिव पोजीशन है। तो एडीएल के बारे में समझ लो, एडीएल के बारे में समझ लो, ये टू डायमेंशनल है। किस किस के बीच में? एडीएल ने बनाया है, आर्थर डी लिटिल ने बनाया है। तीसरा पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो एनालिसिस टेक्निक है। चौथा किस किस के बीच में ये, ये है stages of industry maturity versus competitive position, competitive position of environment. जहां स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी जो है वो चार प्रकार की है, कॉम्पिटिटिव पोजीशन पांच प्रकार की है। तो ये फोर बाय फाइव की एक मैट्रिक्स है, ये फोर बाय फाइव की एक मैट्रिक्स कहलाएगी। तो कुछ चीज़ें मैं आपको बनाने से पहले याद करवा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, ये एग्जाम में लिख के आनी है अपने को। ADL matrix Arthur D Little नाम के व्यक्ति ने प्रपोज की है। ये पोर्टफोलियो एनालिसिस की एक टेक्निक है कि कौन सा बिजनेस रखना है, कौन सा चलाना है। ये प्रोडक्ट लाइफ साइकिल जिसको स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी कहते हैं वो, और फर्म की कॉम्पिटिटिव पोजीशन के बीच में टू डायमेंशन में बनाई जाती है। स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी चार हैं, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी और डिक्लाइन। पांच तरीके की कॉम्पिटिटिव पोजीशन है, डोमिनेंट, स्ट्रांग, फेवरेबल, टीनेबल और वीक। इनके बीच में फोर बाय फाइव की एक मैट्रिक्स बनती है जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ से। क्या इतना सबको सब कुछ क्लियर हो गया? Is it clear to all of you? क्या इतना सबको सब कुछ समझ में आ चुका है या नहीं आया है? Let me understand this first. पहले मुझे बताओ इतना सबको समझ में आया कि नहीं आया? आया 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 आया, समझ में आया।
ठीक है, आ गया। अब आओ फोर बाय फाइव की एक मैट्रिक्स बनाते हैं। ये आपके सामने है, मैं भी बनाऊंगा। इसको बनाया है आर्थर डी लिटिल ने। अब आप देख रहे हो stages of industry maturity Arthur D Little ने हमें दिया है। ये हमारी है एक्स एक्सिस, हॉरिजॉन्टल, नीचे नीचे कर लो ऊपर कर लो एक ही बात है। और ये हमारी कॉम्पिटिटिव पोजीशन है वाई। यहाँ हमारी कॉम्पिटिटिव पोजीशन बताइए और यहाँ अपनी industry of stage of industry maturity बनाइए। फिर से मैं बताऊंगा आपको कैसी बनी है, ये देख लो। ये एक्स है, ये वाई है, बनाते चलो साथ साथ, ठीक है। ये बनाते चलते हैं अपन। यहाँ लिखेंगे स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी, ठीक है। ये चार हिस्सों में बढ़ जाएगा, एक, दो, तीन और चार। क्या लिखेंगे इसमें? इसमें लिखेंगे इंट्रोडक्शन, इसमें लिखेंगे ग्रोथ, इसमें लिखेंगे मैच्योरिटी, इसमें लिखेंगे डिक्लाइन। यहाँ इंट्रोडक्शन की जगह एक और वर्ड यूज हो सकता है, एम्ब्रायोनिक। डिक्लाइन की जगह एक वर्ड आ सकता है एजिंग, ठीक है। तो ये लिखेंगे अपन। इंट्रोडक्शन की जगह एम्ब्रायोनिक भी लिख सकते हैं, ग्रोथ ग्रोथ है, मैच्योरिटी मैच्योरिटी है, डिक्लाइन की जगह एजिंग बुढ़ापा लिख सकते हैं। वाई एक्सिस जो है वो हमारे डिनोट करती है, वाई एक्सिस डिनोट करती है कॉम्पिटिटिव पोजीशन, वो कॉम्पिटिटिव पोजीशन को बताती है। कॉम्पिटिटिव पोजीशन होती है हमारी पांच। सबसे पहले को अपन कहते हैं स्ट्रांग, नहीं पहले को कहते हैं डोमिनेंट, पहले को कहते हैं अपन डोमिनेंट। दूसरा जो आता है उसको अपन कहते हैं स्ट्रांग। तीसरा जो आता है उसको अपन कहते हैं फेवरेबल। चौथे को अपन कहते हैं टीनेबल। लास्ट को कहते हैं अपन वीक। इस तरीके से ये फोर इंटू फाइव की एक मैट्रिक्स बनती है।
दो डायमेंशन में, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। टू डायमेंशन मतलब एक्स और वाई। मैट्रिक्स है फोर बाय फाइव। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है, कैसे बन रही है ये मैट्रिक्स? Batra Sir अभी आपको हाथ से बना के याद भी करवा देंगे। Batra Sir की इसमें एक्सपर्टीज है कि जो पढ़ा देते हैं, समझा देते हैं, वो दिमाग में बैठ जाती है, दही की तरह जम जाती है, कभी भी न भूलने वाला एक्सपीरियंस हो जाती है। जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे अगर पूछा गया तो आपको। हाथ से बनाना पड़ेगा एक बार, Batra Sir के साथ साथ हाथ से बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। अगर आप नंबर चाहते हैं तो बनाना पड़ेगा, बनाना। फिर से देख लो, हम हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस पे बनाएंगे स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी, जिसकी चार स्टेजेस हैं, इंट्रोडक्शन या एम्ब्रायोनिक, ग्रोथ, मैच्योरिटी, डिक्लाइन या एजिंग, ये चार लिखने पड़ेंगे। वर्टिकल एक्सिस जो है वो कॉम्पिटिटिव पोजीशन को बताती है बिजनेस के, वो पांच प्रकार हैं, डोमिनेंट, स्ट्रांग, फेवरेबल, टीनेबल और वीक। ये फोर बाय फाइव की मैट्रिक्स कहलाती है टू डायमेंशन में। टू डायमेंशन मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो एक्सेस है, एक्स और वाई। इतना बना लो, इतना बना लो, इतना बना लो और क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है ऐसा लिख दो तो हम आगे बढ़े। तो क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ऐसा बाचा बाचा कह रहा है।
चलिए आगे बढ़ें। अब देखो इसको फिल कैसे करते हैं, है ना। मैं एक ये, ये वाली रो फिल करना सिखाता हूं आपको कैसे करना चाहिए। अगर आप इंट्रोडक्शन या एम्ब्रियोनिक स्टेज हैं, मतलब किसी प्रोडक्ट की अभी शैशव स्थिति है, अभी वो शुरू ही हुआ है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल अभी शुरू ही हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के हम शुरुआत मान सकते हैं, दो तीन साल हुए हैं, अब इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बन रहे हैं, टू व्हीलर फोर व्हीलर बन रहे हैं, थ्री व्हीलर बन रहे हैं, लोग धीरे धीरे इसको यूज़ करना शुरू कर चुके हैं। अब अगर इसमें टेस्ला कंपनी है डोमिनेंट पोजीशन पे, हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की, ठीक है, चल रहा है उनका इंट्रोडक्शन स्टेज, और इस समय डोमिनेंट पोजीशन पे कौन बैठा है? टेस्ला। तो टेस्ला को ग्रोथ के लिए क्या करना चाहिए? अगर ग्रोथ अपनाना है तो टेस्ला को क्या करना चाहिए? कॉमन सेंस से सोच के देखो, कॉमन सेंस से सोच के देखो, अभी नया नया है सब कुछ, तो टेस्ला क्या करेगा? फास्ट ग्रो करेगा। टेस्ला क्या करेगा? फास्ट ग्रो करेगा। फिर अपने चारों तरफ क्या करेगा? बिल्ड बैरियर, अपने चारों तरफ बैरियर खड़ा करेगा ताकि कोई और उसके क्षेत्र में ना आने पाए। और फिर क्या करेगा? एक्ट ऑफेंसिवली, छोटी कंपनियों को खा जाएगा, छोटी कंपनियों को खा जाएगा। सबसे पहले तेजी से ग्रो करेगा, फिर अपने चारों तरफ बैरियर बिल्ड करेगा ताकि कोई उसके हिस्से को नहीं ले जाए, और फिर जो छोटी छोटी कंपनी उसको दिख रही है उसको अपने में मिलाने की कसम खाएगा, तुम्हें अपना बनाने की कसम खाएगा। तो पहले फास्ट ग्रो करेगा, फिर बैरियर बिल्ड करेगा और फिर ऑफेंसिवली एक्ट करेगा, दूसरों को खा जाएगा। क्या ये बात सबको समझ में आई? डोमिनेंट वाला क्या करता है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। अब बात आती है, आप ग्रोथ स्टेज पे आ गए, कुछ साल बाद, पाँच सात साल बाद क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल स्टैब्लिश हो चुके होंगे भारत भर में, हर आदमी यूज़ कर रहा होगा, बसें भी ये है ना, टू व्हीलर भी ये, फोर व्हीलर भी ये, पेट्रोल डीजल ऑलमोस्ट खत्म दुनिया से, ग्रोथ स्टेज होगी हमारी। तब डोमिनेंट कंपनी टेस्ला क्या करेगी? तब डोमिनेंट कंपनी टेस्ला क्या करेगी? तब भी तो फास्ट ग्रो करेंगे, तब भी हम कौन सा रुकने का नाम लेंगे, हम तब भी ग्रो करना चाहेंगे फास्ट। फिर क्या करेंगे? मार्केट में टिके रहने के लिए अटेंड कॉस्ट लीडरशिप, सबसे सस्ते बनेंगे।
Attend cost leadership, cost leadership attend करेंगे, फिर अपनी पोजीशन को डिफेंड करेंगे कि कोई हमसे हमारा हिस्सा छीन ना ले, डिफेंड करेंगे। और उसके बाद छोटी कंपनियों को खा जाएंगे, एक्ट ऑफेंसिवली, छोटी कंपनियों को खा जाएंगे, एक्ट ऑफेंसिवली। तो पहले हम भी ग्रो करना चाहेंगे, फिर हम सबसे सस्ते बनना चाहेंगे ग्रोथ स्टेज पे, क्योंकि हम नंबर वन कंपनी है। फिर हम अपनी पोजीशन को डिफेंड करेंगे, कोई हमारा हिस्सा नहीं ले जाए, और फिर जो छोटी छोटी कंपनियां मार्केट में उसे खाने की कोशिश करेंगे। सब ग्रोथ के लिए, सारा काम किसके लिए कर रहे हैं हम लोग? ग्रोथ के लिए कर रहे हैं। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है। मेहप्रीत बोल नहीं रहा है, आरिश ही बोल रहा है केवल। कॉस्ट लीडरशिप का मतलब सबसे सस्ता माल बेचना, आरिश इसका मतलब सबसे सस्ता बेचना, हमसे सस्ता कोई नहीं। जैसा चाइना कई क्षेत्रों में कॉस्ट लीडर है, सबसे सस्ता बेचता है, जो भी वो बेचता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दस पंद्रह साल बाद क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल भी सेचुरेशन वाली स्टेज में पहुंच जाएंगे। मतलब अब सब लोगों के पास इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल हो गए और कोई जगह बची नहीं जहां कोई खरीदने वाला मिले हमें, तो फिर क्या हो जाएगा, से, सेल जो है स्टैग्नेशन हो जाएगी, सेचुरेशन में पहुंच जाएगी, फर्दर हो नहीं सकती है। मेहरप्रीत कह रहा है मैं ध्यान से क्लास देख रहा हूं। अच्छी बात है बेटा, मुझे चैट में नहीं दिखे इसलिए मैंने पूछ लिया, अच्छी बात है। तो मैच्योरिटी है और टेस्ला क्या करेगी, मतलब आज से पंद्रह बीस साल बाद जब मार्केट में सेल ऑलमोस्ट सैचुरेशन हो जाएगी, कोई बेचने के लिए खरीदने के लिए कोई बंदा नहीं मिलेगा, बेचने के लिए कोई बंदा नहीं मिलेगा आपको, तब क्या करेंगे आप? तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे बताओ? डिफेंड पोजीशन, डिफेंड पोजीशन, अपनी पोजीशन को बनाए रखो, पोजीशन को डिफेंड करो। अभी भी कोशिश करो कि आप कॉस्ट लीडर ही रहो, अटेंड कॉस्ट लीडरशिप, आप सबसे सस्ते बने रहो। उसके बाद उस मार्केट में फास्ट ग्रो करने की कोशिश करो और छोटी छोटी कंपनियों को अपने में मिला लो, ऑफेंसिवली एक्ट करो। नंबर वन कंपनी तो हमेशा ये चाहेगी मार्केट में कंपटीशन खत्म हो जाए, वही वही रहे, इसलिए उसको ऑफेंसिवली एक्ट तो करना ही पड़ेगा ताकि छोटी मोटी कंपनियों को ख़त्म कर दे वो, मार्केट में उसी का बोलबाला रहे, शेयर उसी के पास रहे सबसे ज़्यादा। तो हम पहले अपने आप को डिफेंड करेंगे, मेच्योरिटी स्टेज में कोई ज़्यादा सेल है नहीं, फिर उसके बाद और कॉस्ट लीडरशिप पे जाएंगे ताकि हमसे सस्ता कोई ना हो जाए, और फिर हम तेज़ी से आगे बढ़ेंगे और छोटी छोटी कंपनियों को खा जाएंगे।
चौथा आता है डिक्लाइन और एजिंग स्टेज, कि अब इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल आज ये चल रहा है 2024, हो सकता है 2040 आते आते, 2045 आते आते इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल भी मार्केट से खत्म हो जाए, कोई नई चीज ही आ जाए। तो ऐसी स्थिति में डोमिनेंट कंपनी टेस्ला क्या करेगी? टेस्ला क्या करेगी बताओ? टेस्ला अपनी पोजीशन डिफेंड करेगी। टेस्ला अपनी पोजीशन क्या करेगी? डिफेंड करेगी, क्योंकि वो नंबर वन कंपनी है, इसलिए वो चाहेगी बनी रहे मार्केट में वो। उसके बाद अपने छोटे मार्केट पे फोकस करेगी। मार्केट तो बड़ा रहेगा नहीं, कोई और टेक्नोलॉजी का आ जाएगा, जैसे पेट्रोल डीजल अब धीरे धीरे सिकुड़ रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के सामने, तो हम फोकस करेंगे। और फिर हमें लगेगा कि अब इसमें फ़ायदा नहीं है, तो कंसीडर विड्रॉल, हम बाहर निकलेंगे। कंसीडर विड्रॉल, हम इसको छोड़कर बाहर निकलेंगे, हम इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के बिजनेस में ही नहीं रहेंगे, हम कुछ और करना चाहेंगे। तो देखा आपने कैसे अलग-अलग मार्केटिंग स्ट्रेटजी अपनाई जाती है ग्रोथ के लिए। जब हम आर्थर डी लिटिल की मैट्रिक्स को देखते हैं, नाम तो आर्थर डी लिटिल है और मैट्रिक्स बहुत लंबी चौड़ी बना दी इसने फोर बाय फाइव की। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? Exam में ये पूरा बनाना नहीं आएगा, पाँच बीस कॉलम भरने नहीं आएंगे, इतना समय नहीं होता है। देखो आपको समय का एलोकेशन कैसे करना होता है, समय का एलोकेशन कैसे करना होता है। पांच मार्क्स का सवाल है, पांच मार्क्स का सवाल है और आपको मिलते हैं एक मार्क्स को अचीव करने के लिए वन पॉइंट एट मिनट, तो कितना हो जाएगा? नौ मिनट आपको टोटल मिलेंगे। नौ मिनट में आप ये पूरी टेबल बना लें, हो ही नहीं सकता, टीचर भी नहीं बना सकता इतने समय में। इसलिए कभी भी ये पूरा बनाना नहीं पूछते। हमसे पूछेंगे बताओ आर्थर डी लिटिल का स्केलेटन ढांचा क्या है, तो हम ये इतना बना लेंगे, बहुत है। हमसे पूछा जा सकता है पांच स्टेजेस कॉम्पिटिटिव पोजीशन की कौन सी है बताओ जरा, तो हम कहेंगे डोमिनेंट है, स्ट्रांग है, फेवरेबल है, टीनेबल है, वीक है। हमसे पूछेंगे प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की चार स्टेजेस कौन सी है, हम कहेंगे इंट्रोडक्शन है, ग्रोथ है, मैच्योरिटी है, डिक्लाइन है। या हमसे पूछ सकता है खास बात क्या है एडीएल की, तो हम बताएंगे आर्थर डी लिटिल नाम के व्यक्ति ने इसको बनाया है, ये टू डायमेंशन मैट्रिक्स है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी है जिसकी चार स्थितियां होती हैं, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मैच्योरिटी और डिक्लाइन। वर्टिकल एक्सिस पे कॉम्पिटिटिव पोजीशन है जो पांच स्थितियों में होते हैं, dominant number one, strong number two and three, favourable मतलब whatever you can do in the market, tenable मतलब किसी तरीके से बने हुए हैं, वीक मतलब कमजोर है। ये फोर बाय फाइव की मैट्रिक्स है जो एक्स और वाई एक्सिस के माध्यम से मिलकर बनी हुई है। इसमें ग्रोथ के लिए क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए वो हमने डोमिनेंट के लिए बता दिया आपको कि अगर आप डोमिनेंट हैं, टेस्ला हैं, और अगर आप इंट्रोडक्शन वाली स्टेज है जैसे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की स्टेज की बात कर रहे हैं, तो आप फास्ट ग्रो करेंगे, बैरियर बिल्ड करेंगे, एक्ट ऑफेंसिवली, एक दो शब्द आगे पीछे भी हो जाए तो चिंता नहीं है।
दिक्कत नहीं है इसमें। दूसरा, ग्रोथ वाली स्टेज आई हुई और आप डोमिनेंट हैं तो आप फास्ट ग्रो करेंगे, कॉस्ट लीडरशिप अटेंड करेंगे, डिफेंड करेंगे पोजीशन को, ऑफेंसिवली एक्ट करेंगे। अगर मेच्योरिटी है और डोमिनेंट है तो डिफेंड करेंगे पोजीशन को, कॉस्ट लीडरशिप है, फास्ट ग्रो करेंगे, ऑफेंसिवली एक्ट करेंगे। अगर डिक्लाइन स्थिति पे अगर आप डोमिनेंट हैं तो डिफेंड करेंगे, फोकस करेंगे, विड्रॉल करेंगे। बात आई कि नहीं आई सबको समझ में? क्या इतना सबको समझ में आया है जो Batra Sir ने बताया है? क्या इतना समझ में आया है Batra Sir ने बताया है? चलिए, तो आपने इतना बना लिया होगा, आपको समझ में भी आ गया होगा। अब देखो क्या कहता है नोट्स में। नोट्स में भी यही कहा हुआ है हमने जो आपको बताया। देखो आर्थर डी लिटिल के बारे में क्या कहा हुआ है, आर्थर डी लिटिल के बारे में एडीएल मैट्रिक्स जो है वो आर्थर डी लिटिल ने बनाई। ये पोर्टफोलियो एनालिसिस की एक टेक्निक है जो कि बेस्ड है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, जिसको स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी कहते हैं। चार स्थितियों में होती है ये, और कॉम्पिटिटिव पोजीशन जो पांच स्थितियों में होते हैं उनके बीच में। तो ये टू डायमेंशन है, एडीएल ने दी है, पोर्टफोलियो एनालिसिस की टेक्निक है। स्टेजेस ऑफ इंडस्ट्री मैच्योरिटी जो चार होती हैं, introduction, growth, maturity and decline versus competitive position जो पांच हैं, कौन सी, डोमिनेंट, स्ट्रॉन्ग, फेवरेबल, टीनेबल और वीक, ये फोर बाय फाइव है। इतना आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद ये हमारी बन गई, मैट्रिक्स बन गई। तो जैसा मैंने बताया आपको, डोमिनेंट पोजीशन है आपकी, आप एम्ब्रियोनिक स्टेज पे हो, ग्रोथ पे हो, मैच्योरिटी पे हो, एजिंग पे हो, तो fast grow, build barrier, act offensively, fast grow, attend cost leadership, defend position, act offensively, defend position, cost leadership, fast grow, act offensively, defend position, focus, consider withdrawal. जो मैंने बताया वही बना रखा है इसमें। ये जो हरे हरे वाले हैं इनमें इन्वेस्ट किया जा सकता है, ठीक है। फिर ये थोड़ा से और कलर में दे रखे हैं ये, ठीक है, येलो से थोड़ा सा अलग कलर है, नारंगी नारंगी, तो यहाँ पे थोड़ा सा हम क्या करते हैं, कॉशियसली काम करते हैं। और रेड जो होते हैं ये हमारे लिए खतरे की स्थिति है, यहाँ से हमें बाहर निकलना होगा, ठीक है। अब स्ट्रांग हो आप और एम्ब्रियोनिक स्थिति है आपकी, आप टेस्ला के बाद दूसरे नंबर की कंपनी हो दुनिया की जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बनाती है, तब क्या करेंगे आप? तो टेस्ला के सामने टिके रहने के लिए आपको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, फिर आप फास्ट ग्रो करोगे, कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। फिर स्ट्रांग हो और ग्रोथ स्टेज आई है तो क्या करोगे, तब भी आप अपने प्रोडक्ट में डिफरेंशिएशन लाओगे, कॉस्ट को कम करने की कोशिश करोगे और छोटी फर्मों को अटैक करके उन्हें अपने में मिलाओगे।
जब मैच्योरिटी पे आओगे तो आप कॉस्ट को कम करोगे, प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट करोगे, इंडस्ट्री की रफ्तार से बढ़ोगे। और जब स्ट्रांग पोजीशन है और एजिंग वाली स्थिति आई हुई है, इंडस्ट्री खत्म हो रही है, तब आप अपना फोकस फाइंड नीश करोगे, होल्ड नीश करोगे या हार्वेस्ट करोगे, कुछ पोर्शन बेच के निकल जाओगे। हार्वेस्ट और डाइवेस्ट दो शब्द होते हैं। हार्वेस्ट का मतलब होता है कंप्लीट और डाइवेस्ट का मतलब होता है पार्शियल। तो हार्वेस्ट का मतलब कंप्लीट बेच के निकल जाना, फसल को पूरी काट कूट के बेच देना, हार्वेस्टिंग कर ली हमने। ऐसे ही बाकी की स्थिति है। अगर आप फेवरेबल स्थिति में हो, ये पूरा याद नहीं करना है आपको, मैं केवल जस्ट समझा रहा हूँ आपको। एग्जाम में तो केवल डोमिनेंट पोजीशन की रो ही बनानी है। डोमिनेंट में एम्ब्रियोनिक में क्या करोगे, डोमिनेंट में ग्रोथ में क्या करोगे, डोमिनेंट में मैच्योरिटी में क्या करोगे, डोमिनेंट में एजिंग क्या करोगे, बाकी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, मैं वैसे ही समझा रहा हूँ आपको। फेवरेबल है आपकी पोजीशन, मार्केट में थोड़ा बहुत फ्रीडम है आपको, तो अपने आप को प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट करो, किससे, डोमिनेंट और स्ट्रॉन्ग दोनों से अपने प्रोडक्ट को अलग करो, फिर अपने हिस्से को फोकस करो और फिर उस फोकस वाले हिस्से में ग्रो करो। ग्रोथ में अपने हिस्से को फोकस करो, डिफरेंशिएट करो और अपने पोजीशन को डिफेंड करो। मैच्योरिटी में अपने को फोकस करो, अपने को डिफरेंशिएट करो, जरूरत पड़े तो हार्वेस्ट करो, अपने एरिया में बने रहो, टर्न अराउंड की कोशिश करो और छोटी फॉर्मों को हिट करो। यहाँ हार्वेस्ट करो या अपनी पोजीशन को टर्न अराउंड करो। या तो हार्वेस्ट कर लो, आपको लगता है आपके बस की नहीं है, या अपनी पोजीशन को टर्न अराउंड कर लो। अगर आप टीनेबल हैं, रक्षणीय है किसी तरीके से, तो आप इंडस्ट्री के रफ्तार के साथ चलो और अपने एरिया पे फोकस करो। यहाँ पे अपने एरिया को पकड़ के रखो, होल्ड नीश मतलब hold small area of segment, turn around करो, स्थितियों को बुरे से अच्छे में लाओ, इंडस्ट्री की रफ्तार से बढ़ो, नहीं तो विड्रॉल कर लो। टर्न अराउंड करो, स्थितियों को ठीक करने की कोशिश करो, टर्न अराउंड करो, नहीं बनता है तो अपना हिस्सा पकड़ो और रिट्रेंच कर लो। यहाँ पे कंप्लीटली, पार्शियली डाइवेस्ट कर लो या रिट्रेंच कर लो। इसी तरीके से अगर आप वीक पोजीशन पे बैठे हो मार्केट में, तो आपको क्या करना चाहिए, अपने हिस्से को पकड़ना चाहिए और इंडस्ट्री की रफ्तार से बढ़ना चाहिए। यहाँ टर्न अराउंड करना चाहिए आपको और विड्रॉल करना चाहिए। विड्रॉल और डाइवेस्ट ऑप्शन है और यहाँ केवल एक ही ऑप्शन है, विड्रॉल। तो ये याद होना चाहिए आपको। वीक हो आप और एजिंग आई हुई है, आप वीक हो और स्थिति इंडस्ट्री की खत्म होने वाली है, तो आपको वहां से विड्रॉ जितना जल्दी हो सके कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ बचा नहीं है आपके लिए। बात आई क्या सबको समझ में? ये सारा नहीं बनाना है, सारा कोई नहीं बना सकता, ना एग्जाम में पूछा जाता है। अब तक एग्जाम में जो पूछा गया है, एडीएल के बारे में खासियत क्या है बता दो, एडीएल का स्केलेटन क्या है वो बता दो, एडीएल में पांच कॉम्पिटिटिव पोजीशन क्या है बता दो, इंडस्ट्री के स्टेजेस ऑफ मैच्योरिटी में चार स्थिति प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के अनुसार क्या है बता दो। ऐसे तीन चार अलग अलग सवाल आए हैं, पर कंप्लीट ये बनाने का सवाल कभी नहीं आता ना आएगा।
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तमी बोलता नथी। चलिए तो आइए, एडीएल हमने पढ़ के फिनिश कर दिया। एडीएल मैट्रिक्स चार में से दो मेथड हमारे हो चुके हैं। हाँ, इस पे एग्जाम में सवाल बना हुआ है। कॉम्पिटिटिव पोजीशन के बारे में क्या है, बात करो। तो हमें मालूम है फर्म की कॉम्पिटिटिव पोजीशन जो होती है वो पांच होती हैं। उसके क्राइटेरिया में पहला है डोमिनेंट होना, दूसरा है स्ट्रांग होना, तीसरा है फेवरेबल होना, चौथा है टीनेबल होना, पांचवा है वीक होना। आओ डोमिनेंट की बात करते हैं। This is comparatively rare position, ये आसान नहीं है, रेयर होती है। In many cases it is attributable either to a monopoly, क्या आपका पास ऐसा प्रोडक्ट है, और a strong projected technological leadership जिससे कोई आपके आसपास ही फटक नहीं रहा है। जैसे टेस्ला इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल में है, माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में है, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप है, इन जैसा कोई नहीं है। ठीक है। दूसरी पोजीशन है स्ट्रॉन्ग की। स्ट्रॉन्ग मतलब the firm has a considerable degree of freedom over the choices, कि वो अपनी मर्जी की चॉइस बना सकता है, and often able to act without the market position being unduly threatened. वो ये सोच के काम नहीं करता कि मैं कुछ डिसीजन लूंगा तो मेरी मार्केट पोजीशन पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो ये नंबर टू, नंबर तीन की कंपनियां होती हैं किसी भी क्षेत्र में जिनको इतनी फ्रीडम होती है। तीसरा है favourable, which generally comes about when the industry is fragmented, छोटे छोटे प्लेयर में बनी हुई है, and no one competitor stands out clearly, कोई एक बड़ा लीडर नहीं है। Result in the market leader reasonable degree of freedom. तो छोटे छोटे प्लेयर हैं, एक सिंगल बड़ा प्लेयर है नहीं, तो ऐसी पोजीशन कहलाती है आपके लिए फेवरेबल। क्या आप डिग्री ऑफ फ्रीडम है, कुछ भी कर सकते हैं, कोई बड़ा प्लेयर आपके सिर पे नहीं है, सब प्लेयर ऑलमोस्ट बराबर बराबर के हैं, थोड़े बहुत अंतर के साथ में। नेक्स्ट है टीनेबल। टीनेबल मतलब these are able to perform satisfactorily, ये सेटिस्फैक्टरीली तो काम कर सकते हैं, लेकिन they are generally vulnerable in the face of increase competition, कि जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ेगा ये कंपनियां ही खत्म हो जाएंगी, गायब हो जाएंगी। तो अभी आपके पक्ष में है कि आप किसी तरीके से सर्वाइव कर रहे हैं, पर कंपटीशन बढ़ा तो आप मार्केट से ही आउट हो जाएंगे।
पांचवा पोजीशन है वीक। वीक का मतलब होता है ये जनरली इनकी जो परफॉर्मेंस होती है वो अनसेटिस्फैक्ट्री होती है, ठीक है, कि मार्केट में अपॉर्चुनिटी तो है पर ये काम नहीं कर पा रहे, है ना। मैं अगर इस समय बात करूं, मैं इस समय बात करूं अगर टेलीकॉम सेक्टर की, तो टेलीकॉम में इस समय डोमिनेंट कौन है? Jio. Jio is dominant. Strong कौन है? स्ट्रांग है एयरटेल। फेवरेबल कौन है? Vodafone Idea. टीनेबल कौन है? किसी तरीके से बना हुआ है बीएसएनएल। और कौन है जो कभी भी निपट सकता है? एमटीएनएल। तो मैंने टेलीकॉम की पांच पोजीशन आपको बता दी है मार्केट परिस्थितियों के अनुसार। एक रियल टाइम एग्जांपल ले लो Batra Sir से आप। डोमिनेंट कौन है? नंबर वन प्लेयर कौन है? सैंतीस परसेंट मार्केट शेयर के साथ जियो। स्ट्रांग प्लेयर कौन है? एयरटेल। एयरटेल का मार्केट शेयर कितना है? करीब करीब बत्तीस प्रतिशत है, अभी पता कर लेते हैं। What is market share of Airtel in Indian telecom market in percentage? ये मैं गूगल असिस्टेंट से पूछ रहा हूं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से। तो चौंतीस प्रतिशत है इसका, थर्टी फोर परसेंट, ठीक है। अगर हमारा जियो बैठा है सैंतीस पे तो ये बैठा है चौंतीस पे, ठीक है। अब मैं आगे बात कर लेता हूं एयरटेल के बाद में वोडाफोन आइडिया की। बीस परसेंट के आसपास बता रहे हैं इसका, ठीक है, बीस परसेंट है इसका। अच्छा, नए नए सेगमेंट के अनुसार बता रहे हैं अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार तेईस के अनुसार जो आया है डेटा, ये करीब अड़तीस प्रतिशत है, सैंतीस की जगह ये अड़तीस हो गया, रफली एट थर्टी एट। और एयरटेल रफली हो गया है हमारा थर्टी फोर से थर्टी टू, और वोडाफोन आइडिया हो गया है nineteen point nine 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 two, मतलब ट्वेंटी परसेंट। अच्छा, बीएसएनएल कितना है जरा ये भी देख लेते हैं। बीएसएनएल करीब आठ परसेंट है। बीएसएनएल करीब करीब आठ परसेंट है, थोड़ा आठ से ऊपर ही है। और एमटीएनएल बता देते हैं हम आपको कितना है। ये तो एक परसेंट से भी कम बता रहा है, एक परसेंट से भी कम बता रहा है, लेस देन वन परसेंट। तो ये हालत है, आप देख लो, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है सबको। तो ये मार्केट शेयर है प्रेजेंट स्थितियों में, ठीक है। तो ये मार्केट शेयर हो गया। आरिश कह रहा है सर आज जैसे एआई के जरिए आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, क्या ठीक ऐसे एआई ही एआई के जरिए हम भी अपनी जगह सीए के एग्ज़ाम में एआई से एग्ज़ाम दिलवा सकते हैं? बेटा इसके लिए icai की परमिशन लगेगी, बाकी दे तो सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। देने को तो सब पॉसिबल है बेटा, लेकिन icai इसकी परमिशन नहीं देगी, उसको आपकी प्रेजेंस की जरूरत पड़ेगी। बाकी ये पॉसिबल है, टेक्नोलॉजिकल इट इज पॉसिबल। क्लोन तो आपने देखा ही है, आपने अगर रोबोट मूवी देखी हो कि शंकर की चिट्टी चिट्टी बना था, वो चिट्टी जो है वो रजनीकांत की जगह सारा काम कर ही सक रहा था ना, पढ़ सक रहा था, सब कुछ कर सक रहा था। So it is quite possible, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, पर उसके लिए icai परमिशन नहीं देगी आपको। बाकी हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, एआई सब कुछ कर सकता है। तो बात आ गई सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। क्या इतना सबको क्लियर हुआ है?
अब इसके बाद एक और मेथड आता है बॉस्टन कंसल्टिंग। तो आइए पहले तो कुछ बातें इसके बारे में याद कर लेते हैं। सबसे पहले ये एक पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड है। ये उन कंपनियों द्वारा यूज किया जाता है जो मल्टीपल प्रोडक्ट बनाते हैं, मल्टीपल सर्विसेज दिया करते हैं, मल्टीपल ब्रांड में है। बॉस्टन कंसल्टिंग इसका पूरा नाम है। बीसीजी का पूरा नाम क्या है? बॉस्टन कंसल्टिंग, याद रखें ये आप। और दूसरा ये ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स है, ये दूसरा बात याद रखें। तो BCG stands for Boston Consulting Group, BCG, और दूसरा ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स इसका नाम है, ठीक है। ये बीसीजी ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स जो है ये सिंपलेस्ट वे है, सबसे आसान तरीका है अब तक जितने पढ़े हैं उन तरीकों में से, ठीक है। किसके लिए? कॉरपोरेशन का पोर्टफोलियो ऑफ इन्वेस्टमेंट डिसाइड करने के लिए कि किस में रहें और किस में ना रहें। तो किस में रहना नहीं, किस में रहना वो यहाँ से पता चलता है। ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स को कई बार हम काउ एंड डॉग मैट्रिक्स भी कहते हैं, क्योंकि इसमें काउ एंड डॉग जैसे कुछ रिप्रेजेंट किया जाता है शब्दों को, इसलिए हम इसको कहते हैं, ठीक है। This is popularly use for resource allocation in the diversified company. किसके लिए उपयोग करता है इसमें? कौन सा रिसोर्स हम इसको यूज करने के लिए दें और कौन सा न दें, इस रिसोर्स एलोकेशन के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ये अपने आप में एक two dimensional growth share matrix है। कौन सी है ये? ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स है, लेकिन टू डायमेंशनल। यहाँ वर्टिकल एक्सेस जो होती है, वाई एक्सेस, वर्टिकल एक्सेस मतलब वाई एक्सेस, वो रिप्रेजेंट करती है मार्केट ग्रोथ रेट को, ठीक है, मतलब मार्केट कितना अट्रैक्टिव है, ठीक है। सात पॉइंट हो गया, ये आठ पॉइंट हो गया और ये नौ पॉइंट हो गया। आठवां पॉइंट क्या है? वर्टिकल एक्सेस रिप्रेजेंट करता है मार्केट ग्रोथ रेट को, जो कि मार्केट अट्रैक्टिवनेस को भी बताता है। वहीं जो हॉरिजॉन्टल एक्सेस है आपका, वो रिप्रेजेंट करता है रिलेटिव मार्केट शेयर को, और वो मेजर है किसका? कंपनी की स्ट्रेंथ इन द मार्केट को, वो कंपनी की स्ट्रेंथ को बताता है। इस तरीके से चार different type of product SBU के जो है इसमें बन सकते हैं, चार डिफरेंट तरीके के इसमें बन सकते हैं। ये बारहवां पॉइंट है। तो बारह पॉइंट अपनों को याद रखना है before we start drawing it. हम इसको चित्र द्वारा बनाएं, ये बारह पॉइंट आपको याद हो जाने चाहिए, समझ में आ जाने चाहिए। इसके कीवर्ड है। नंबर पहला, बीसीजी का पूरा नाम है Boston consulting group. Boston America का एक शहर है और अमेरिका के शहर में ये कंसल्टिंग ग्रुप है और उसी के आधार पर बीसीजी का नाम बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप है। दूसरा, ये ग्रोथ और शेयर के बीच में, ग्रोथ, मार्केट ग्रोथ और मार्केट शेयर के बीच में एक्स और वाई पे खींचा गया एक टू डायमेंशन मैट्रिक्स है। ये एक सिंपलेस्ट तरीका है कॉर्पोरेशन के पोर्टफोलियो ऑफ इन्वेस्टमेंट को समझने का। इसको काउ एंड डॉग मेटाफोर भी कहते हैं क्योंकि इनमें इन सिंबल्स का प्रयोग किया जाता है। ये पॉपुलरली यूज किया जाता है रिसोर्स एलोकेशन में, डाइवर्सिफाइड कंपनी में। ये एक टू डायमेंशनल ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स कहलाती है, जिसकी vertical axis Y axis represent करती है मार्केट ग्रोथ रेट को, और मार्केट ग्रोथ रेट जो है मार्केट अट्रैक्टिवनेस को बताती है। वहीं हॉरिजॉन्टल एक्सेस बताती है रिलेटिव मार्केट शेयर को, और ये कंपनी की स्ट्रेंथ को बताया करती है। इन मैट्रिक्स में चार डिफरेंट प्रोडक्ट और एसबीयूज को बताया गया है। क्या इतनी बात सबको समझ में आई है? Is it clear, is it clear, is it clear? बताइए जरा, क्या इतना समझ में आया है? तो फिर मैं बीसीजी को आपके सामने ड्रॉ करूं। Is it clear to all of you? बस इतना सा याद रखना है, बस इतना सा याद है, हाँ बस इतना सा याद है, तो इतना सा याद रखना है। मेयरप्रीत कह रहा है क्या ये मेथड अमेरिका के उस शहर में बना था? यस, बॉस्टन नाम के शहर में ईजाद किया गया था, इसलिए इसका नाम बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप मेथड या बीसीजी है। चलिए चलिए चलिए, तो आपने बारह बातें समझ ली। पहला बीसीजी, बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप पूरा नाम है इसका। ये ग्रोथ और शेयर के बीच में मैट्रिक्स है। ये एक सिंपलेस्ट तरीका है कॉर्पोरेशन के पोर्टफोलियो एनालिसिस का, इससे बढ़िया मेथड हो नहीं सकता। ये एक टू डायमेंशन मैट्रिक्स है जो शेयर और ग्रोथ को बताया करता है। डाइवर्सिफाइड कंपनी में vertical axis market growth rate को बताती है, जिसे मार्केट अट्रैक्टिवनेस भी कहते हैं। Horizontal axis relative market share को बताती है, जिसे हम simply strength in the market भी कह सकते हैं। इसमें चार अलग अलग टाइप के डिफरेंट प्रोडक्ट जो एसबीयूज में रखे जाते हैं उनको बताया गया है। आइए अब इसे बना लेते हैं, आइए अब इसे बना लेते हैं। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे क्या डिनोट किया जा रहा है? Relative market share. Horizontal axis पर रिलेटिव मार्केट शेयर को बताया जा रहा है, और वर्टिकल एक्सिस पे क्या बता रहे हैं? मार्केट की ग्रोथ रेट बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं? Market growth rate. तो मार्केट किस रफ्तार से बढ़ रहा है वो यहां पे बता रहे हैं। अब इनमें टू बाय टू की स्थिति है, दो रो हैं और दो कॉलम है, दो रो हैं और दो कॉलम है, ठीक है। रिलेटिव मार्केट शेयर आपका क्या हो सकता है? हाई हो सकता है। रिलेटिव मार्केट शेयर आपका लो हो सकता है। इसी तरीके से मार्केट में जो ग्रोथ आती है वो हाई हो सकती है, मार्केट में जो ग्रोथ आती है वो समय के साथ लो हो सकती है। चार स्थितियां बनती हैं, high low high low high low high low high high low.
बिल्कुल इसका डायग्राम भी बनाना आता है, डायग्राम तो हर एक का बनाना आता है बेटा, इसलिए हर एक के डायग्राम को सीखना पड़ेगा, हाथ से बनाना पड़ेगा आपको। सबसे बढ़िया तरीका है अपने हाथ से एक बार ड्रॉ कर लो, फिर कभी भूलोगे नहीं। अरे मैं ना भूलूंगा, मैं ना भूलूंगी, अगर एक बार हाथ से बना दिया तो फिर आप भी बोलोगे मैं ना भूलूंगा, मैं ना भूलूंगी। तो एक बार हाथ से बनाना जरूरी है, फिर कोई नहीं भूलता है इसको। फिर से देखें, एक्स एक्सेस पे रिलेटिव मार्केट शेयर को बनाया गया है, वर्टिकल एक्सेस पे मार्केट ग्रोथ रेट को बनाया गया है, और दोनों में दो स्थितियां हैं, high low, high low, high low, high low. अब क्या होता है ऐसी परिस्थिति में जब हम करते हैं हाई लो हाई लो, ठीक है, मतलब क्या है, अगर आपका रिलेटिव मार्केट शेयर सबसे बड़ा है, हाई है, और अगर आपके पास मार्केट में ग्रोथ भी बहुत हाई है, तो ऐसी पोजीशन में हम कहते हैं हमारी पोजीशन कैसी बनी हुई है, हम पोजीशन पे बैठे हैं स्टार्स, हमारे यहाँ चमकते हुए तारे हैं, हमारे यहाँ चमकते हुए तारे हैं, स्टार्स हैं। जैसे इस समय टेलीकॉम सेक्टर में जियो बैठा हुआ है, तो स्टार्स जो है वो क्या है हमारे, डिनोट करते हैं तारों को, और जियो इस समय दुनिया में सबसे बढ़िया पोजीशन पर टेलीकॉम में बैठा है, चमकते हुए सितारे की तरह। रिलेटिव मार्केट शेयर उसका सबसे ज़्यादा टेलीकॉम में, और उसकी मार्केट में जो ग्रोथ रेट है वो भी सबसे ज़्यादा किसी और के मुकाबले। बात समझ में आई क्या? Star position. अच्छा, इस पोजीशन पे हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? What should be the strategy? हम इसको और बिल्ड करें, तो this is the strategy. Strategy ये होनी चाहिए, एग्जाम्पल ये होना चाहिए, पोजीशन ये होनी चाहिए। क्लियर है? तो अगर आप रिलेटिव मार्केट शेयर हाई में बैठे हो, जैसे जियो बैठा है, और आपका मार्केट ग्रोथ रेट भी फिनोमिनल है, तो ऐसी पोजीशन में क्या करना चाहिए? ऐसी पोजीशन में अपने को क्रूज पे होना चाहिए। स्टार बने हुए हम लोग, पोजीशन हमारी बहुत तगड़ी है, जैसे जियो के साथ है करीब करीब अड़तीस प्रतिशत का मार्केट शेयर है। तो ऐसे में हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी? इसको और बिल्ड करें, इस पोजीशन को और कंसोलिडेट करें, इसको और बेटर करें, लोगों को और ज़्यादा सेटिस्फाइड करें। तो हमारी अगली जो इसमें होगी कि वो स्टार पोजीशन पे अगर है तो हम स्ट्रेटेजी के तौर पे उसे बिल्ड करना चाहेंगे, उसे और बेटर बनाना चाहेंगे। ओके, आगे क्या होगा? अगर आपका मार्केट शेयर हाई है लेकिन मार्केट में ग्रोथ नहीं है, मार्केट में ग्रोथ कम हो रही है, तो इसको अपन कहते हैं कैश काउ, मतलब इनफ कैश जनरेट करती है जिससे हमारा काम चलता है। तो कैश काउ है। अब यहाँ काउ का चित्र बनाने की जरूरत नहीं है, कैश काउ लिखोगे तो भी चल जाएगा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल क्या है, कैश काउ वाला एग्जाम्पल रोजमर्रा की जिंदगी में।
कैश काउ का एग्जाम्पल क्या है हमारे पास में? तो कैश काउ मतलब क्या होता है? कैश काउ का मतलब होता है मार्केट शेयर आपका हाई है लेकिन मार्केट में ग्रोथ नहीं है, इसलिए आपको रिटर्न तो दे रहा है, कैश जनरेट करके दे रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं दे रहा है। तो हम इस पोजीशन में किसको मानेंगे? हम इस पोजीशन में मानते हैं एच यू एल को, Hindustan Unilever limited, H U L को मानते हैं। किसको मानते हैं? एच यू एल को मानते हैं। ये एग्जाम्पल है। और इस पोजीशन में कैश काउ पोजीशन में किसको देखना चाहते हैं आप? कैश काउ पोजीशन में किसको देखना चाहते हैं? स्ट्रेटेजी क्या होगी आपकी, ये बताओ। तो ऐसी पोजीशन में हम क्या करेंगे? ऐसी पोजीशन में हम क्या करें बताओ? इसको होल्ड करो, इस पोजीशन को कुछ समय तक बनाए रखो, होल्ड करो। ऐसे में पोजीशन बनी रहेगी, इसको होल्ड करो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। मार्केट शेयर आपका है लो, लेकिन आपके मार्केट में ग्रोथ है हाई। ऐसी पोजीशन पे क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आप ऐसे क्यों हैं कि मार्केट में ग्रोथ आई हुई है पर आपका शेयर कम है, क्वेश्चन मार्क। मतलब आप अपने आप से प्रश्न करें, आप ऐसे क्यों हैं? मैं ऐसा क्यों हूं, मैं वैसा क्यों हूं, मैं ऐसा क्यों हूं, क्वेश्चन मार्क करो आप अपने आप से, आप ऐसे क्यों हैं। जैसे आप अगर टेलीकॉम मार्केट की बात करेंगे तो बीएसएनएल इस स्थिति में है कि मार्केट में ग्रोथ बहुत है, जियो कमा रहा है, एयरटेल कमा रहा है, वोडाफोन आइडिया कमा रहा है, लेकिन क्वेश्चन मार्क है बीएसएनएल के ऊपर, मैं ऐसा क्यों हूं, मैं वैसा क्यों हूं। तो अब अश्विनी वैष्णव कह रहे हैं इसमें से समय आ गया है, हार्वेस्ट कर दिया जाए। क्या करेंगे अपन इसको? अपन इसको करेंगे हार्वेस्ट, हम इसको करेंगे हार्वेस्ट। हार्वेस्ट का मतलब होता है कुछ हिस्सा बेचना, हार्वेस्टिंग करेंगे, कुछ हिस्सा बेचेंगे हम इसका, ये स्ट्रेटजी होगी हमारी, ठीक है। अब चौथी स्थिति आती है जब मार्केट का शेयर भी लो है और मार्केट की ग्रोथ रेट भी लो है, तो ऐसी पोजीशन को हम कहते हैं वफादार कुत्ता है, डाग है, डाग। अब इस डाग वाली स्थिति को हम क्या कहेंगे? डाग वाली स्थिति को हम कहेंगे ये एमटीएनएल है, बना हुआ है हमारे पास में।
लेकिन इस स्थिति में हम किसको देखते हैं? डार्क पोजीशन में। इसमें कौन सी स्ट्रेटजी यूज की जाएगी? इसमें करना चाहिए हमें, इसमें हमें करना चाहिए डाइवेस्ट, पूरा ही पैसा बाहर निकाल लेना चाहिए। Divest is the ultimate strategy, सारा बेच बाच के हमें बाहर आना चाहिए। डाइवेस्ट करना चाहिए, सारा बेच बाच के बाहर आना चाहिए। So this is our, this is our BCG. क्या बन गई है? बीसीजी बन गई हमारी, star, cash cow, question mark, dog. Clear है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। Is it clear, is it clear, is it clear? तो स्टार पोजीशन मतलब आप हाई मार्केट शेयर सैंतीस परसेंट लेके बैठे हो ग्रोथ वाले मार्केट में, जहाँ टेलीकॉम बढ़ रहा है, तो स्टार मतलब चमकते हुए सितारे। जियो इस पोजीशन में बैठा है और इस पोजीशन में स्ट्रेटजी है कि हमें अपने आप को बिल्ड करना चाहिए और बेटर करना चाहिए। दूसरा, अगर आपकी मार्केट ग्रोथ रेट हाई है पर आपके मार्केट में शेयर लो हैं, तो आप पाएंगे कि आप बीएसएनएल वाले एग्जाम्पल में फंस गए हैं, जहां पे हार्वेस्ट करना ही स्ट्रेटेजी के तौर पे सही रिजल्ट रहेगा। और अगर हम हैं लो मार्केट ग्रोथ में और हाई मार्केट शेयर में, तो ये कैश काउ कहलाता है। दुधारू गाय की तरह आपको लगातार दूध देती रहती है, जिसको बेचकर आप अपना पैसा कमा लेते हैं। ये कैश, इनफ कैश जनरेट करने वाली स्थिति है। एचयूएल इसका एग्जाम्पल है। यह पोजीशन में अपने को होल्ड करना पड़ेगा स्ट्रेटजी के तौर पे, वरना लंबे समय तक ये आपको फायदा नहीं दे पाएगी। चौथी पोजीशन है डाग। ये डाग होता है ना, ये तब होता है जब आप, जब आप लो मार्केट शेयर वाली पोजीशन पे हो और लो मार्केट ग्रोथ रेट ही आपको हाथ में मिले, तो ऐसी पोजीशन को हम आइगर एंसॉफ मैट्रिक्स का नाम दिया करते हैं। बात आई क्या समझ में? कैश काउ नहीं समझा, मेहरप्रीत कह रहा है। कैश काउ का मतलब होता है मार्केट की ग्रोथ रेट हो गई है कम। मार्केट की ग्रोथ रेट क्या हो गई है? कम, मतलब मार्केट में अब ज्यादा माल बिक नहीं रहा है, लेकिन मार्केट का शेयर आपका सबसे बड़ा है। जैसे Hindustan Unilever limited HUL जो है वो हमारे एफएमसीजी सेक्टर में है ना, दाल, चीनी, चावल, टूथपेस्ट, टूथब्रश है ना, इनमें नंबर वन अग्रणी कंपनी है।
लेकिन इस कंपनी में हमें आगे ग्रोथ नहीं दिख रही है, जितना बढ़ना था ये बढ़ लिए, अब तो कुछ नया करने से ही काम हो सकता है। तो ये अपने आप को तैयार कर रहे हैं कुछ नया करने के लिए, इसलिए अभी एग्जिस्टिंग जो चल रहा है उसी को चला रहे हैं। और इस एग्जिस्टिंग को चलाना मतलब हाई मार्केट शेयर है, नंबर वन प्लेयर हो आप इस इंडस्ट्री के, कैश काउ पोजीशन पर। क्यों? क्योंकि आपके पास जो FMCG fast moving consumer goods है वो किसी और के पास नहीं है, और आपकी ग्रोथ रेट कम है, मार्केट की ग्रोथ रेट कम है, इसलिए एक्चुअल एग्जांपल है। और यहाँ आपको होल्ड करना पड़ेगा इस पोजीशन को, क्योंकि अगर आज मार्केट में ग्रोथ नहीं है तो ऐसा थोड़ी है कि जिंदगी भर नहीं होगी, कल वापस से लौट के भी आएगी। तो अगर आप नंबर वन प्लेयर हैं तो आप कैश काउ से स्टार पोजीशन पे भी जा सकते हो, और स्थिति विपरीत होने पर आप स्टार से कैश काउ पर भी आ सकते हो। क्या बात सबको समझ में आई, इंक्लूडिंग मेहरप्रीत? ग्रोथ पूरे मार्केट का देखा जाएगा, बिल्कुल क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बोलो हाँ, बोलो हाँ, बोलो हाँ, समझ गए, बहुत अच्छी बात। तो ये डाय चित्र बना लेना, डायग्राम बनाना आना चाहिए आपको। Horizontal axis X axis relative market share को बताती है, जहां दो स्थितियां हाई और लो। वर्टिकल मार्केट ग्रोथ रेट को बताती है, दो स्थितियां हाई और लो। हाई मार्केट शेयर में आप हाई मार्केट ग्रोथ पे बैठे हो, स्टार पोजीशन कहलाती है। जियो इसका एग्जाम्पल है, स्ट्रेटेजी को बिल्ड करेंगे। Number two, high market high high relative high market share में मार्केट ग्रोथ रेट लो है, ऐसे को कैश काउ कहते हैं, यहाँ एचयूएल द्वारा होल्ड किया जाता है। एग्जाम्पल इसमें है स्ट्रेटेजी होल्ड। क्वेश्चन मार्क, प्रश्न चिन्ह किसी को कितने हैं, प्रश्न चिन्ह की स्थिति क्यों बनी है? क्योंकि लो मार्केट शेयर है आपका और मार्केट में ग्रोथ बहुत जाता है। जैसे बीएसएनएल टेलीकॉम में मार्केट में ग्रोथ बहुत है, एयरटेल बड़ा बन रहा है, वोडाफोन बढ़ रहा है, लेकिन बीएसएनएल घट रहा है। तो वो अपने से सवाल पूछे, मैं ऐसा क्यों हूं, मैं ऐसा क्यों हूं? तो बीएसएनएल इसका एग्जाम्पल है। हार्वेस्ट करना चाहिए, पोर्शन बेच देना चाहिए, पोर्शन बेच देना चाहिए, ये स्ट्रेटजी है। जबकि dog position low market share low low growth rate वाली स्थिति है कि अब इस स्थिति में कोई काम हमारा रह नहीं गया है। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, एमटीएनएल एग्जाम्पल मानते हैं और डाइवेस्टमेंट एक स्ट्रेटजी के तौर पे माना करते हैं कि कुछ नया आगे करके देखने की कर, कोशिश करेंगे। बात आई क्या सबको समझ में? तो ये थी हमारी BCG matrix. Is it clear, is it clear, is it clear? बनाना सीख गए सभी लोग?
चलिए समझ गए, बहुत अच्छी बात। तो देखो यही बना हुआ है यहाँ पे भी, जो ग्यारह चीज़ें बताई थी, बारह चीज़ें एक बार फिर से देख लो। बीसीजी बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप इसका पूरा नाम है, ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स है, सिंपलेस्ट वे है, कॉर्पोरेशन का पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के बारे में जानकारी देता है, काउ एंड डॉग मेटाफोर कहलाता है, पॉपुलरली रिसोर्स एलोकेशन के लिए यूज किया जाता था डाइवर्सिफाइड कंपनी में। ये two dimensional growth share matrix है। इसका वर्टिकल एक्सिस रिप्रेजेंट करता है मार्केट ग्रोथ रेट को, जो मार्केट अट्रैक्टिवनेस को भी बताता है, और हॉरिजॉन्टल एक्सिस रिप्रेजेंट करता है रिलेटिव मार्केट शेयर को, जो कंपनी की स्ट्रेंथ इन द मार्केट भी बताया करता है। यहाँ पर टू बाई टू की एक मैट्रिक्स है जिसमें चार अलग अलग कोने आए हैं हमारे पास में। सबसे पहला आता है स्टार, जिसमें हमें एक्सपेंड करना चाहिए या जिसको हम बिल्ड करना भी कहते हैं, बिल्ड करेंगे हम। उसके बाद आती है कैश काउ। कैश काउ जो पोजीशन होती है हमारी, इसमें हम होल्ड करते हैं, और क्वेश्चन मार्क जो होता है उसमें हम हार्वेस्ट करते हैं। गलत लिख दिया है सब, ये गलत है। और डॉग पोजीशन में हम लोग डाइवेस्ट करते हैं, ये अब सही हुआ है, ये सब गलत गलत हो गया। तो हमने इसको अब सही कर दिया डायग्राम में, आप भी सही कर लें। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, स्टार्स आर द प्रोडक्ट और एसबीयू। स्टार वो प्रोडक्ट है कंपनी के या वो मुख्य बिजनेस है, एसबीयू मतलब मुख्य business, main business that are growing rapidly, जो तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। They are also need heavy investment to maintain their position and finance. अपनी पोजीशन बना के रखना और मेंटेन करना, इसके लिए बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। Their rapid growth potential encourage करती है कि अपन बेस्ट अपॉर्चुनिटी फॉर एक्सपेंशन का उपयोग करें। तो स्टार्स जो हैं वो प्रोडक्ट या एसबीयू हैं जो कि तेजी से आगे बढ़ रहे हैं बिजनेस में। इनमें हैवी इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ती है अपनी मार्केट और पोजीशन को बनाए रखने के लिए। रैपिड ग्रोथ पोटेंशियल में ये करना ठीक है क्योंकि आपको ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी नजर आती है इस एक्सपेंशन में। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear?
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? ओके, अब एक एक पोजीशन को बता देते हैं। सबसे पहला cash cow. Cash cow low growth high market share business होता है या प्रोडक्ट होता है ये। They generate cash and low cost. इनमें कैश जनरेट होता है लेकिन कॉस्ट इनकी कम है। तो cash cow low low growth है, हाई मार्केट शेयर बिजनेस है प्रोडक्ट और सर्विसेज का। अब ये स्टैब्लिश, सक्सेसफुल और लेस इन्वेस्टमेंट मेंटेन करने वाले मार्केट के लिए ठीक है, लेकिन लॉन्ग रन में ग्रोथ रेट जो होती है वो स्लो करती है और स्टार जो है कैश काउ बन जाते हैं। ग्रोथ रेट जब कम होगी तो आपके स्टार जो है वो अल्टीमेटली कैश काउ बन जाएँगे। क्या बन जाएँगे? आपके स्टार आपके कैश काउ बन जाएँगे। तो कैश काउ जो है वो लो ग्रोथ और हाई मार्केट शेयर वाली कंपनियाँ हैं जो प्रोडक्ट एंड सर्विस बनाती हैं। इनको हम कहते हैं enough cash, enough cash is generated with low cost. और ये सक्सेसफुल तभी है क्योंकि इनको लेस इन्वेस्टमेंट के साथ आसानी से मेंटेन किया जा सकता है और इनकी ग्रोथ रेट स्लो डाउन होती रहती है क्योंकि यहाँ स्टार बन जाते हैं कैश काउ और कैश काउ बन सकते हैं स्टार वंस अगेन। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? तो कैश काउ क्या होता है सबने समझ लिया। अब आ जाओ क्वेश्चन मार्क की बात करते हैं। क्वेश्चन मार्क, इसको कई बार प्रॉब्लम चिल्ड्रन या वाइल्ड कैट भी कहते हैं। ये दो नाम और हैं इसके। क्वेश्चन मार्क मतलब मैं ऐसा क्यों हूं, इस मैं ऐसा क्यों के साथ दो नाम और हैं। प्रॉब्लम चिल्ड्रन, आपके बच्चे इतने प्रॉब्लमेटिक क्यों हैं, इतने बदमाश क्यों हैं, इतने शैतान क्यों हैं, व्हाट इज द प्रॉब्लम? तो प्रॉब्लम चिल्ड्रन भी कहते हैं। और कई लोग इसे वाइल्ड कैट, जंगली बिल्ली भी कहा करते हैं। जंगली बिल्ली मतलब प्रियंका चोपड़ा, पीसी की बात नहीं हो रही है, मुझे मालूम है जंगली बिल्ली कहते हैं तुम्हें शान, डॉन, ये मूवियाँ ध्यान आ जाती हैं, लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रहा। यहाँ वाइल्ड कैट का मतलब जंगली बिल्ली से नहीं है। वाइल्ड कैट यहाँ शब्द यूज किया जा रहा है प्रॉब्लम चिल्ड्रन, या फिर यूज किया जा सकता है क्वेश्चन मार्क के लिए। ये लो मार्केट शेयर बिजनेस है हाई ग्रोथ में। मार्केट शेयर आपका कम है लेकिन मार्केट में ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। तो हम कह रहे हैं आप ऐसे क्यों हो, आप बीएसएनएल क्यों बने हुए हो, आप एचयूएल क्यों बने हुए हो, ठीक है। They require a lot of cash to hold their share, अपना पोजीशन बनाए रखने के लिए इन्हें कैश चाहिए। Need heavy investment with low potential to generate cash.
आसानी से जनरेट नहीं हो पा रहा है। If left unattended are capable of becoming a cash trap, अगर आपने इसे छोड़ दिया तो लगातार आपका नुकसान करता चला जाएगा। Growth rate is high, increasing it should be relatively easier. It is for business organisation to turn them stars when then to cash cow when growth rate reduces. तो हमारे स्टार ग्रोथ रेट रिड्यूस होने पर क्या बन जाता है, कैश काउ, और कैश काउ ग्रोथ रेट बढ़ने पे क्या बन जाता है, स्टार। तो स्टार से कैश काउ, कैश काउ से स्टार, ऐसे चलता रहता है depending upon the market growth rate, कम है कि ज़्यादा है। अगर ज़्यादा हो गई तो हम कैश काउ से क्या करेंगे, अपने आप को स्टार बना देंगे। और हम स्टार हैं और हमारी पोजीशन आगे ठीक नहीं रह रही है तो फिर हम क्या करेंगे, दोबारा से लौट आएंगे, हम दोबारा से लौट आएंगे। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पोजीशन है इसमें डाग। डाग क्या होता है? डाग मतलब low growth low share business, growth भी कम है, शेयर भी कम है इन प्रोडक्ट का। They may generate enough cash to maintain themselves, अपने को बनाए रखते हैं, but do not have much future, इनका फ्यूचर खराब है, इसलिए they need cash to survive, इसलिए इन्हें हर समय कैश चाहिए होता है। ये मिनिमाइज किया जा सकता है बाय मीन्स ऑफ डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन। ऐसा करने के लिए हम डाइवेस्टमेंट मांग सकते हैं ज़मीन के कुछ टुकड़े के साथ में। डाइवेस्टमेंट मतलब लिक्विडेशन कर सकते हैं, पोर्शन हम इसमें से निकाल सकते हैं या पूरा ही कर सकते हैं, हम यहाँ से लिक्विडेशन में जा सकते हैं। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो आपने सब स्थिति देख ली, आपने सटार देखे। सटार, सटार क्यों होते हैं यहाँ पे? सटार होते हैं यहाँ पे सबसे पहले सटार, सबसे पहले स्टार है यहाँ पे। स्टार जो है वो हैवी इन्वेस्टमेंट चाहिए क्योंकि ये बेस्ट एग्जांपल है एक्सपेंशन के। तो ऐसी पोजीशन को हम क्या करते हैं, होल्ड कर, ऐसी पोजीशन को हम क्या करते हैं, बिल्ड करते हैं और एक्सपेंड करते हैं, ठीक है। फिर कैश काउ वाली जो पोजीशन होती है वो low growth high market share होती है। यहाँ पे स्टार जो है स्लो डाउन होते हैं, कैश काउ बन जाते हैं। तीसरा क्वेश्चन मार्क जिसको प्रॉब्लम चिल्ड्रन या वाइल्ड कैट कहते हैं, ये लो मार्केट शेयर और हाई मार्केट ग्रोथ के लिए है, और अगर इन पे ध्यान नहीं दिया जाए तो ये कैश ट्रैप बन जाएंगे। ग्रोथ रेट हाई होने पर ये अपनी पोजीशन को सुधार कर सकते हैं। चौथी पोजीशन डाग है, ये low growth low share matrix business है जो इनफ कैश जनरेट करता है अपने आप को मेंटेन करने के लिए, लेकिन बहुत ज़्यादा इसका बड़ा फ्यूचर नहीं है, लेकिन ये सर्वाइव करने के लिए कैश की ज़रूरत रखते हैं और इन सबको हम डाइवेस्टमेंट या लिक्विडेशन से ठीक भी कर सकते हैं। बात आई क्या सबको समझ में? तो किस जगह क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट करनी है वो हमसे ज़्यादा कोई बेटर जान नहीं सकता। तो हम क्या करेंगे, स्टार में बिल्ड करेंगे या एक्सपेंड करेंगे, कैश काउ में होल्ड करेंगे, क्वेश्चन मार्क में हार्वेस्ट करेंगे, डाग आएगा तो बाय डाइवेस्ट करेंगे।
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो हमने आपको ये दूसरा मेथड भी बनाना सिखा दिया, हमने दूसरा मेथड भी बनाना सिखा दिया। तो बना लो भाई, बना लो इसको, बना लो, एक बार अपने हाथ से बना लो इसको। हर पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड को, चाहे वो एडीएल हो, चाहे अगर एनसॉफ हो, चाहे बीसीजी हो, चाहे अब अपन पढ़ेंगे जी, सबको एक बार अपने हाथ से बनाना है आपको। अरे बना लिया, अरे बना लिया है तुमने जो इसको, नंबर मिलेंगे पांच पांच तुमको। अरे बना लिया है तुमने जो इसको, नंबर मिलेंगे पांच पांच तुमको। तो बनाना आना चाहिए, पांच पांच नंबर कमा सकते हैं एक एक पोर्टफोलियो एनालिसिस मेथड पर। तो आरिश ने बना लिया, मेहरप्रीत ने बना लिया, सबने बना लिया, बहुत अच्छी बात, बना लिया। ओके, तो ये हो गया हमारा बीसीजी। अब आ जाओ आइडेंटिफिकेशन कर लेते हैं स्ट्रेटजी का, जो मैंने पहले ही बता दिया है। बीसीजी मैट्रिक्स में पोस्ट आइडेंटिफिकेशन स्ट्रेटजी चार होती है। बिल्ड करते हैं, होल्ड करते हैं, हार्वेस्ट करते हैं, डाइवेस्ट करते हैं, चार है। After a firm has classified its product और एसबीयू, एसबीयू मतलब क्या है? मेन बिजनेस। एसबीयू क्या है आपका? मेन बिजनेस है। It must determine what role each will play in the future. तो चार स्ट्रेटजी बनी। बिल्ड पहली स्ट्रेटजी होती है। Here the objective is to increase the market share. अब ये मार्केट शेयर आप किस में करोगे? स्टार पोजीशन पे करोगे। Even by foregoing the short term earning in the favour of building a strong future. तो ऐसा अपन कब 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 करते हैं? जब अपन स्टार पे होते हैं। तो स्टार में अपन और पोजीशन को बिल्ड करते हैं। मेहरप्रीत कहता है एडीएल तो आपने मना किया, वो बनाने के लिए नहीं आता है। अरे इतना तो बनाना पड़ेगा रे, ये ढांचा तो बनाना पड़ेगा, पूरा नहीं बनाना है, इतना तो बनाना आना चाहिए। ये इतना ढांचा तो आना चाहिए जिसमें ये एक बना सकें अपन, पूरा नहीं बनाना है लेकिन इतना तो आना ही चाहिए ढांचा। ये स्केलेटन पे तो सवाल आता है, इतना तो आना चाहिए। इसके लिए मना नहीं किया है मैंने, ये तो बनाना ही पड़ेगा, पूरा नहीं बनाना है, ये बनाना पड़ेगा जो ढांचा आपको मैंने दिखाया है स्क्रीन पर। ठीक है, मतलब ये बनाना आना चाहिए आपको, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है, इसको बनाने की जरूरत नहीं है जो पूरा बना हुआ है, पर आपको ये तो आना ही चाहिए। ये बनाना पूछा जा सकता है स्केलेटन, इसको करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे थे आइडेंटिफिकेशन स्ट्रेटजीज की। बिल्ड करेंगे मार्केट शेयर अगर आपको बढ़ाना है, और ये स्टार पोजीशन पे करते हैं, होल्ड करते हैं। Here objective is to preserve the market share. ऐसा अपन कैश काउ में करते हैं। इसमें करते हैं अपन ऐसा कैश काउ पोजीशन में करते हैं, होल्ड। हार्वेस्ट कब करते हैं? जब objective is to increase the short term cash flow, cash flow बने तो वहाँ अपन हार्वेस्ट करते हैं। ऐसा पोजीशन क्यों होता है? Question mark. और जब आपको लगता है आपका कुछ नहीं बनेगा, माँ कल्ला डल्ला बिगड़ गया, माँ कल्ला डल्ला बिगड़ गया, तो इसे बेदखल कर दो, तो डाइवेस्ट कर दो। Here the objective is to sell और लिक्विडेट द बिजनेस, पूरा खत्म करो। Resources can be better used elsewhere. ऐसा हम कहाँ करते हैं? ऐसा हम डाग पोजीशन पे करते हैं। तो स्टार पे हम बिल्ड करेंगे, कैश काउ पे हम होल्ड करेंगे, हार्वेस्ट करेंगे क्वेश्चन मार्क पे और डाइवेस्ट करेंगे डाग पे। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तमी बोलता नत्ती। चलिए आगे बात करते हैं बीसीजी के बारे में और कुछ लिमिटेशंस भी जानते हैं इसकी। The growth share matrix, BCG growth share है, has done much of the help in strategic planning. ये हेल्प करती है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में। However there are some problem and limitation, लेकिन इसकी भी कुछ लिमिटेशंस हैं। BCG matrix is difficult, time consuming and costly to implement. तीन चीजें, ये बनाने में मुश्किल है, समय लगता है चीजों को पहचानने में और इंप्लीमेंट करने में और भी महँगी है। मैनेजमेंट में find it difficult to define the SBO and measure market share and growth. तो आपको डिफिकल्टी हो सकती है ये नापने में कि मार्केट शेयर और ग्रोथ क्या है। It focuses on classifying the current business but provide little advice for the future planning. ये फ्यूचर प्लानिंग में आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दिया करती है। They can lead the company to placing too much emphasis on market share and growth through which entry in attractive new market. This can cause unwise expansion in hot new risky venture और divesting established unit too quickly. तो ये अनवाइज एक्सपेंशन कर सकता है अगर आपने सही ध्यान नहीं दिया ऐसी जगह पे जहां आपका रिजल्ट ठीक नहीं आएगा। इसलिए इसके साथ कुछ प्रॉब्लम है, ये डिफिकल्ट है, टाइम कंज्यूमिंग है और साथ साथ में कॉस्टली है इंप्लीमेंट होने में। बात आई क्या समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो बीसीजी जो ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स है वो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में हेल्प करती है, लेकिन इसकी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ रिस्क हैं इसकी। जैसे बीसीजी मैट्रिक्स बनाने में डिफिकल्ट है, बनाने में समय बहुत ज़्यादा लेती है, टाइम कंज्यूमिंग है और कॉस्टली है। ये डिफिकल्ट इसलिए है क्योंकि एसबीयू और मार्केट शेयर ग्रोथ को नापना आसान काम नहीं है। ये फोकस करती है केवल करंट बिजनेस, करंट मार्केट पे, फ्यूचर के लिए कोई एडवाइस नहीं दिया करती। ये इसकी सबसे बड़ी कमी है। इसके अलावा this can cause unwise expansion into hot new risky ventures, जिसका रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। तो आप इसकी मदद लेते हुए कहीं ऐसे एरिया में ना इन्वेस्ट कर बैठे हैं जहां का रिटर्न मिलना आसान ना हो, ना हो, ना हो। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपन लास्ट मैट्रिक्स की तरफ आ गए, जिसका नाम है जनरल इलेक्ट्रिक जीई मॉडल। इसके बारे में बात करेंगे अब अपन। अब हम बात करेंगे जनरल इलेक्ट्रिक मॉडल के बारे में, जीई मॉडल के बारे में। Let us talk about the GE model, General Electric. चलिए उससे पहले एक प्रैक्टिकल सवाल कर लेते हैं, एक, एक सवाल कर लेते हैं practical. Identify if the following is a star और कैश काउ। स्टार मतलब हाई मार्केट ग्रोथ में हाई शेयर लेके बैठा है, ठीक है। S O pharma limited developed a new age medicine which cure cough in 3 hours. अरे वाह, ये तो हमको चाहिए। कफ को, खांसी को 3 घंटे में ठीक करता है। With an investment of Indian rupees 80 crore in R and D, 80 crore खर्च किए उसने। And they named it's Cofix, उसका नाम है कफ को फिक्स करने वाला Cofix. Cofix need a lot of marketing spend to create awareness among the public and also need funds to get license from the regulator. पैसा चाहिए। Interestingly, Cofix has gained 60% market share within 6 months of the launch and has been profitable since day one. पहले दिन से कमा रहा है। Is Cofix a cash cow or star for SO Pharma Limited? तो मार्केट शेयर 60% है, ये तो हाई हो गया।
मार्केट शेयर और मार्केट ग्रोथ, और पहले दिन से प्रॉफिटेबल है। तो जब ये पहले दिन से प्रॉफिटेबल है, मार्केट शेयर हाई लिया हुआ है, तो फिर ये स्टार हो गया ना भाई। स्टार क्या होता है? High market share, high market growth. तो मार्केट शेयर 60% मतलब हाई, और मार्केट ग्रोथ मतलब प्रॉफिटेबल फ्रॉम नंबर वन, पहले दिन से ही है, तो तरीका क्या कहलाएगा? स्टार कहलाएगा। So it is a star. Star are the product और SBU that are growing rapidly, तेजी से बढ़ रही है, 60% की रफ्तार हो गई इनकी। They only need heavy investment to maintain, ये हो रहा है 80 करोड़ रुपए चाहिए। Their position and finance their rapid growth potential, they represent best opportunity for expansion. Just one parameter of the market share can not define the status of the SBU. It should be categorized based inherent characteristic and hence Cowfix has more representation as a star. क्योंकि इसमें क्या है, मार्केट शेयर की संख्या तो ज़्यादा है ही, पहले दिन से प्रॉफिटेबल भी है, हैवी इन्वेस्टमेंट भी चाहिए इसको। ये सारी चीज़ें बता रही है कि ये पोजीशन स्टार है, हाई मार्केट ग्रोथ में हाई मार्केट शेयर लेके बैठा है, इसलिए काउफिक्स इज स्टार पोजीशन। क्या ये सबको समझ में आया जो Batra Sir ने अभी अभी बताया? अरे क्या सबको समझ में आया है? Batra Sir ने बताया है, सबको समझ में आया है, Batra Sir ने बताया है। जरा चैट बॉक्स खुला पड़ा है, बताएं क्या समझ में आया ये स्टार क्यों है? क्योंकि ये है हाई मार्केट शेयर में हाई ग्रोथ वाला, प्रॉफिटेबल फ्रॉम डे वन। चलिए, तो सभी को समझ में आ गया ये स्टार कैसे है, बहुत अच्छी बात। आइए आगे बढ़ते हैं, लास्ट मेथड के बारे में बात करते हैं अपन। आइए, general electric model GE, general electric matrix stop light model कहलाता है। तो देखो, एक नाम है इसका जनरल इलेक्ट्रिक मैट्रिक्स, दूसरा नाम है स्टॉप लाइट। तो पहला है जनरल इलेक्ट्रिक, दूसरा है स्टॉप लाइट। स्टॉप लाइट मतलब जो ट्रैफिक की सिग्नल लाइट्स होती है वो, कई लोग इसे traffic signal, traffic signal light mat model भी कहते हैं, ये भी कहते हैं कहीं से ट्रैफिक सिग्नल लाइट मॉडल भी कहते हैं। जैसे ट्रैफिक पे लाइटें होती है ना, लाल पीली हरी नीली, वैसे। क्लियर है? तो जनरल इलेक्ट्रिक कह लो, स्टॉप लाइट कह लो, ट्रैफिक सिग्नल मॉडल कह लो, एक ही बात है।
ठीक है। This model has been used by General Electric Company, developed by GE with the assistance of consulting firm McKinsey and Company. इसे किसने यूज किया और किसने बनाया? जीई ने बनाया है मैकेंजी एंड कंपनी के साथ मिलके, जो कि एक कंसल्टिंग कंपनी है। ठीक है, जो कि एक कंसल्टिंग कंपनी उसने बनाया। इसको हम यूज करते हैं बिजनेस प्लानिंग मैट्रिक्स में। ये क्या कहलाती है? Known as business planning matrix. तो ये पांचों पॉइंट हो गया, बिजनेस प्लानिंग में इसका यूज होता है। इसे जीई नाइन सेल मैट्रिक्स भी कहते हैं या जीई मॉडल भी कहते हैं। जीई नाइन सेल भी इसका नाम है, जीई नाइन सेल भी इसी का नाम है। The strategic planning approach in this model has been inspired from the traffic control light. किससे इंस्पायर्ड है ये? किससे इंस्पायर्ड है ये? ये इंस्पायर्ड है ट्रैफिक कंट्रोल लाइट से। ट्रैफिक कंट्रोल लाइट से इंस्पायर्ड है ये। ठीक है। The light that are used at crossing to manage the traffic, जैसे ग्रीन मतलब गो, इन्वेस्ट करो, एम्बर और येलो मतलब कॉशन, सोच समझ कर पैसा लगाओ, और रेड स्टॉप, खतरे की घंटी है, पैसा मत लगाओ, सोचो समझो मार्केट किस डायरेक्शन में। This model uses two factor, इसमें दो फैक्टर है वाइल टेकिंग द डिसीजन, एक तो बिजनेस स्ट्रेंथ और दूसरा मार्केट अट्रैक्टिवनेस। तो दो फैक्टर्स पे ये काम करता है, एक है मार्केट स्ट्रेंथ और दूसरी है मार्केट अट्रैक्टिवनेस। तो नौ चीजें हमें जनरल इलेक्ट्रिक जी मॉडल के बारे में याद रखनी है। नौ चीजें हमें याद रखनी है। कितनी चीजें याद रखेंगे अपन? नौ चीजें याद रखेंगे हम लोग इसके बारे में। बात आई क्या समझ में सबको? What are the nine things about GE model? याद रखें, इस पे बहुत सारे एमसीक्यू हो सकते हैं। Batra Sir एमसीक्यू साथ साथ तैयार करा रहे हैं। हमारी क्लास में पढ़ाई टोटलिटी में होती है, हम एमसीक्यू साथ साथ तैयार करते हैं, कीवर्ड साथ साथ तैयार करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथ साथ बताते हैं, किस पे एमसीक्यू, किस पे बड़ा सवाल, किस पे केस सिनारियो हो सकता है वो भी डिस्कस कर रहे हैं। इतनी तैयारी कोई पढ़ने के साथ साथ करता चले तो बाद में उसको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की जरूरत कतई नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप Batra Sir की क्लासेस में हैं और अब Batra Sir बेटा खुद पढ़ा रहे हैं इस सब्जेक्ट को पिछले तैंतीस चौंतीस सालों से, तो जो एक्सपीरियंस आपको इस क्लास में मिलेगा बेटा वो अनप्रेसिडेंटेड होने वाला है, वो कोई दे भी नहीं सकता बेटा। यही Batra Sir की यूएसपी है, यूनिक सेलिंग पॉइंट है, यही Batra Sir की कोर कॉम्पिटेंस है, जिसको कोई ना तो कॉपी कर सकता है और ना बेटा डेवलप कर सकता है। और इसीलिए Batra Sir बेटा अपने कॉम्पिटिटर से एक कदम है आगे। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? क्या सबको समझ में आ रही है बेटा बात क्लियर तरीके से? तो जनरल इलेक्ट्रिक जो मॉडल होता है वो जनरल इलेक्ट्रिक जो मॉडल है वो स्टॉप लाइट मॉडल भी कहलाता है और इसे हम ट्रैफिक सिग्नल लाइट मॉडल भी कहते हैं। ये मॉडल जनरल इलेक्ट्रिक ने बनाया है विद मैकेंजी एंड कंपनी। किसके साथ बनाया है इन्होंने? ये मैकेंजी एंड कंपनी के साथ बनाया है। इसको बिजनेस प्लानिंग मैट्रिक्स भी कहा करते हैं अपन, और ये जी नाइन सेल मैट्रिक्स भी कहलाती है। इसमें जितनी लाइट्स होती हैं वो इंस्पायर्ड है ट्रैफिक लाइट से, जहां ग्रीन सिग्नल होता है गो के लिए, मतलब आप यहाँ पे पैसा लगा सकते हैं। एम्बर या येलो होता है कॉशन, सोच समझ के आगे बढ़ो, और रेड जो होता है वो स्टॉप के लिए होता है कि यहाँ पे रुक जाओ क्योंकि मामला गड़बड़ लग रहा है।
दो फैक्टर यहाँ ध्यान रखने के हैं, बिजनेस स्ट्रेंथ और मार्केट अट्रैक्टिवनेस। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो नौ पॉइंट याद रखने हैं। नंबर वन, इसका नाम जनरल इलेक्ट्रिक मैट्रिक्स है, ये स्टॉप लाइट मॉडल है, ये ट्रैफिक सिग्नल लाइट मॉडल भी कहलाता है। इसे जनरल इलेक्ट्रिक ने बनाया है मैकेंजी एंड कंपनी के साथ में। इसे बिजनेस प्लानिंग मैट्रिक्स भी कहते हैं, इसे जीई नाइन सेल मैट्रिक्स भी कहते हैं या जीई मॉडल भी कहते हैं। ये इंस्पायर्ड है ट्रैफिक सिग्नल लाइट से। ट्रैफिक सिग्नल में तीन लाइट्स होती हैं, ग्रीन फॉर गो, आप यहाँ पैसा लगा सकते हैं, एक्सपेंड कर सकते हैं, एम्बर और येलो कॉशन के साथ में जा सकते हैं, और रेड मतलब स्टॉप। अब यहाँ से हार्वेस्ट या डाइवेस्ट कर लो क्योंकि अब इसमें कुछ बचा नहीं है। इसके साथ साथ दो फैक्टर ध्यान रखना है स्ट्रेटेजिक चॉइस बनाते हुए टू डायमेंशन मैट्रिक्स में, बिजनेस स्ट्रेंथ और मार्केट अट्रैक्टिवनेस, ये दो फैक्टर का ध्यान रखना है हमें। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो आइए अब इसे बना लेते हैं। जीई को बनाया कैसे जाएगा? वर्टिकल एक्सेस पे हम बनाएंगे attractiveness, market attractiveness Y axis पे, और हॉरिजॉन्टल एक्सेस पे हम बनाएंगे बिजनेस स्ट्रेंथ, हम बनाएंगे बिजनेस स्ट्रेंथ। ठीक है, तो आओ टू डायमेंशन मैट्रिक्स बनाते हैं हम लोग। यह है एक्स एक्सेस और यह है वाई एक्सेस। एक्स एक्सेस पे हम क्या बनाएंगे? Business strength. Business strength. X axis के पे क्या बना रहे हैं अपन? बिजनेस स्ट्रेंथ। ठीक है, जिसे मार्केट शेयर भी कह सकते हैं। बीसीजी के शब्दों में ये बीसीजी जैसी है, मार्केट शेयर कहलाता है ये। ठीक है, वाई एक्सेस है वो मार्केट अट्रैक्टिवनेस को बताती है। ये मार्केट अट्रैक्टिवनेस को बताती है, जिसे हम मार्केट ग्रोथ भी कहते हैं बीसीजी के शब्दों में, मार्केट ग्रोथ भी कहते हैं बीसीजी के शब्दों में। तो ये बीसीजी जैसी है, सिमिलर है। बीसीजी में हॉरिजॉन्टल एक्सेस मार्केट शेयर बताती थी, यहां जीई मॉडल में हम उसको बिजनेस स्ट्रेंथ कहते हैं। जनरल इलेक्ट्रिक में मार्केट अट्रैक्टिवनेस वाई एक्सेस को कहते हैं, बीसीजी में इसको मार्केट ग्रोथ कहते थे। ये एक थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, टू डायमेंशन जरूर है लेकिन थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है।
इसमें तीन रो तीन कॉलम है, तीन रो तीन कॉलम है, टू डायमेंशनल है और थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स है। टू डायमेंशन कैसी है? एक्स और वाई, और डायमेंशन तीन बाय तीन की मैट्रिक्स में आती है। यहां तीन स्थितियां हैं, वहां बीसीजी में दो स्थितियां थी, हाई और लो, हाई और लो। यहां पे ऐसी नहीं है। यहां पे क्या है हमारे पास में स्थितियां अलग है। बिजनेस की स्ट्रेंथ कैसी होती है? बिजनेस की स्ट्रेंथ होती है स्ट्रांग, बिजनेस की स्ट्रेंथ होती है एवरेज, और ये होती है वीक। ठीक है, वहीं मार्केट अट्रैक्टिवनेस कैसी होती है आपकी? हाई, मीडियम और लो। फिर से देख लो कैसे बनाएंगे ये हम लोग थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स को। सबसे पहले तो समझ लो जनरल इलेक्ट्रिक मॉडल जो है वो कुछ हद तक बीसीजी मैट्रिक्स जैसा है। जहां हॉरिजॉन्टल एक्सेस पे बीसीजी में मार्केट शेयर बनाया जाता था, यहां उसका नाम बिजनेस स्ट्रेंथ है। ठीक है, पहली बात। वर्टिकल एक्सेस में बीसीजी में हम मार्केट ग्रोथ बनाते थे, यहां इसका नाम मार्केट अट्रैक्टिवनेस है। फर्क केवल इतना है, वो टू बाय टू थी, ये थ्री बाय थ्री है। ठीक है, यहां जो स्थितियां हैं क्या हैं देखें, बिजनेस स्ट्रेंथ या तो स्ट्रांग होगी जिसको हाई भी कह सकते हैं, एवरेज होगी जिसको मीडियम भी कह सकते हैं, और लो जिसको वीक भी कह सकते हैं। ठीक है, ये शब्द यूज होते हैं इसके लिए। और मार्केट अट्रैक्टिवनेस क्या है? हाई है, मीडियम है और लो है। क्लियर है? तो ये ढांचा आपको समझ में आ रहा है? क्या ये ढांचा आपको समझ में आ रहा है? क्या ये ढांचा आपको समझ में आ रहा है? बताओ रे, क्या ये ढांचा आपको समझ में आ रहा है? अब इसमें क्या है, जो ये वर्टिकल स्थिति है हमारी, वर्टिकल, ये वाली वर्टिकल, इसको पीले से भर दो, ये वर्टिकल को पीले से भर दो, वर्टिकल को पीले से भर दो। ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको हरे से भर दो, और जो नीचे वाला स्थिति है, स्थिति है इसको लाल से भर दो।
बात आई क्या समझ में? ये जो हरे वाला है, ये जो हरे वाला है, ये हरे वाला जो है, यहां पे हम क्या करेंगे? इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे या एक्सपेंड करेंगे। ये हरे वाला जो है ये इन्वेस्ट और एक्सपेंड के लिए, इन्वेस्ट और एक्सपेंड। ये जितना हरे वाला है वो इन्वेस्ट और एक्सपेंड के लिए है, ठीक है। और ये जो पीले वाला है, ये पीले वाला है, ये सेलेक्ट और अर्न के लिए है। सेलेक्ट कॉशियसली और अर्न करो, सेलेक्ट और अर्न करो। और जो लाल वाला है हमारा, यहां हार्वेस्ट करो या डाइवेस्ट करो, हार्वेस्ट और डाइवेस्ट, हार्वेस्ट या डाइवेस्ट, पार्शियली या फुल्ली, हार्वेस्ट और डाइवेस्ट। बात आई क्या सबको समझ में? मेहरप्रीत कह रहा है एग्जाम में डिफरेंट कलर के पेन यूज कर सकते हैं, प्रोहिबिटेड है, ब्लैक पेन से ही करें। बिल्कुल ब्लैक पेन से करें, आप लिख के आ जाना, ठीक है, लिख के आ जाना ग्रीन कलर। वहां पे आपको हरा पेन तो नहीं मिलेगा, पर आप लिखना ग्रीन कलर, येलो कलर, ठीक है, और लिख देना रेड कलर, ऐसे लिख देना। पर हम आपको समझा सकते हैं यहाँ पे, लेकिन एग्जाम में आपको ब्लैक ही मिलेगा तो वहां आप लिख के आओगे, ब्लैक पेन से लिख के आना, green colour, yellow colour, red colour. Clear है? क्लियर है? क्लियर है? कैसे बना फिर से देख लो कैसे बना। हमने X axis vertical horizontal axis पे मार्केट शेयर जो बीसीजी में कहलाता है और जीई में उसको बिजनेस स्ट्रेंथ कहते हैं, उसको बनाया है। वर्टिकल एक्सेस जो हमारी है वो मार्केट अट्रैक्टिवनेस और मार्केट ग्रोथ को बता रही है, ठीक है। यहाँ तीन तीन स्थितियां बनती हैं टू बाय टू की जगह। ये टू डायमेंशन जरूर है एक्स और वाई में, लेकिन मैट्रिक्स थ्री बाय थ्री की है, बीसीजी टू बाय टू की थी। बिजनेस स्ट्रेंथ हो सकती है स्ट्रॉन्ग, एवरेज और वीक। बिजनेस स्ट्रेंथ हो सकती है स्ट्रॉन्ग, एवरेज और वीक, और हमारी मार्केट अट्रैक्टिवनेस हो सकती है हाई, मीडियम और लो। ये जो हमारा डायगोनल है वो डायगोनल में पीला कलर भर देंगे और यहाँ पोजीशन होगी select and earn, select and earn. ऊपर की जितनी है वहां इन्वेस्ट और एक्सपेंड के लिए हरा कलर है और नीचे वाले जितने भी हैं वो हार्वेस्ट और डाइवेस्ट के हैं।
सेलेक्ट किसको करना है? सेलेक्ट करना है येलो में बिजनेस करना है कि नहीं करना है, कॉशियस के साथ चलना है। Whether you want to be here और you want to be out, यहां आपको सेलेक्ट करना है कि आप इसी बिजनेस में रहेंगे कि निकल जाएंगे। ऑप्शन आपको लेना है, कॉशियसली आपको ऑप्शन लेना है यहां पे कि आप इस बिजनेस में रहना चाहते हैं कि निकलना चाहते हैं। सेलेक्ट और अर्न, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। तो ये बनाना सीख लिया सभी ने, कोई दिक्कत नहीं है। तो हरे कलर में हम इन्वेस्ट करेंगे और पैसा डालेंगे। मतलब अगर बिजनेस स्ट्रेंथ स्ट्रांग है, मार्केट का शेयर हाई है, स्टार वाली पोजीशन जैसे बीसीजी में होती थी, और इन्वेस्ट करो। अगर बिजनेस आपकी स्ट्रेंथ स्ट्रांग है, मार्केट अट्रैक्टिवनेस मीडियम है, तब भी आप इन्वेस्ट करो और पैसा लगाओ इसमें। और अगर एवरेज आपकी बिजनेस स्ट्रेंथ है लेकिन मार्केट में आपका अट्रैक्टिवनेस हाई है, तब भी आप इन्वेस्ट करो। और इन सारी पोजीशंस में, इन सारी पोजीशन में आप क्या करेंगे, ऑप्शन लेंगे कि मुझे करना क्या है, मुझे रहना है कि निकलना है। लेकिन जो पोजीशन आपकी है एवरेज हो और मार्केट लो है तो बाहर निकलो, या वीक हो और मीडियम है तो बाहर निकलो, और वीक वीक है तो डेफिनेटली बाहर निकलो। तो कुछ पोजीशन ऐसी है जिनमें रहने का कोई फायदा ही नहीं है, एवरेज और वीक वाली। बाकियों में हम सेलेक्ट एंड अर्न कर सकते हैं या फिर हम इन्वेस्ट और एक्सपेंड करेंगे। बात आई क्या सबको समझ में? Is it clear, is it clear, is it clear? क्या ये बात सबको समझ में आई है जो अभी अभी आपको Batra Sir ने बताई है? अरे क्या सबको समझ में आई है, Batra Sir ने बताई है? बच्चे कह रहे हैं सौ परसेंट आई है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो नहीं आई है, एवरीथिंग इज आई है। चलिए, तो ये भी आपने बनाना हाथ से सीख लिया। आओ थोड़ा सा और एक्सप्लेनेशन कर देते हैं हम लोग। यहां जो मार्केट अट्रैक्टिवनेस होती है उसको कई सारे फैक्टर से समझा जा सकता है। Market attractiveness is understood by number of factor. Market attractiveness है, इसको समझने के कई फैक्टर है। Size of the market is big, market size बहुत बड़ा है। जैसे भारत में टेलीकॉम का मार्केट बहुत बड़ा है, ठीक है, एजुकेशन का मार्केट बहुत बड़ा है, मेडिकल का मार्केट बहुत बड़ा है। तो साइज ऑफ द मार्केट बड़े हैं, इसका मतलब मार्केट अट्रैक्टिवनेस है, हर एक आना चाहेगा। मार्केट ग्रोथ रेट, मार्केट में ग्रोथ कैसी है, जैसे अभी हम बात करें तो क्या है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल वाले मार्केट में बहुत है, ड्रोन टेक्नोलॉजी वाले में बहुत है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत है, तो ग्रोथ बहुत अच्छी है, इनमें आना फायदेमंद है। इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है, अगर इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी हाई है तो इसमें आना ही चाहिए। तो जिन इंडस्ट्री में हमारे पास प्रॉफिट अच्छा है उनमें हमें आना चाहिए। उसके बाद कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी, कंपटीशन ज़्यादा है कि कम है, अगर कंपटीशन कम है तो हमें आना चाहिए क्योंकि तब हमें प्रॉफिट मिलेंगे। कंपटीशन ज़्यादा है तो फिर शायद हम प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। अवेलेबिलिटी ऑफ टेक्नोलॉजी, अगर ईजीली अवेलेबल है, ईजीली है तो आना चाहिए। अगर टेक्नोलॉजी सबको सर्वसुलभ उपलब्ध है तो हमें आना चाहिए। Pricing trend, pricing trend favourable है, प्राइसिंग ट्रेंड फेवरेबल है तो हमें आना चाहिए। आना पड़ेगा, वादा निभाना पड़ेगा, फेवरेबल होने चाहिए। Overall risk of return in the industry low है, ओवरऑल रिस्क लो है, आना चाहिए। मार्केट अट्रैक्टिवनेस है। Opportunity for differentiation of product and service large है, बहुत ज़्यादा डिफरेंशिएशन कर सकते हैं हम, तो आना चाहिए। आपके पास भी ग्राहक आएंगे, मेरे पास भी आएंगे। Demand variability, demand variability less है, मतलब डिमांड बनी रहती है, आना चाहिए। डिमांड हमेशा बनी रहती है, आना चाहिए। देखा क्या आपने? तो जी मैट्रिक्स को समझ लो आप। मार्केट अट्रैक्टिवनेस कई सारे फैक्टर पर डिपेंड करती है। अगर मार्केट की साइज बहुत बड़ी है, टेलीकॉम, एजुकेशन, मेडिकल वगैरह, तो फिर आपको मार्केट अट्रैक्टिव लगेगा, आना चाहिए। मार्केट ग्रोथ रेट जो है, ईवी है, ड्रोन है, यही है, ग्रोथ रेट बहुत है, हाई है, इनमें क्या है, हाई है, तो आना चाहिए। बिग है तो आना चाहिए, ठीक है। इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी बहुत हाई है तो कौन ऐसा मार्केट छोड़ेगा, आना चाहिए। कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी कम है, आना चाहिए। अवेलेबिलिटी ऑफ टेक्नोलॉजी आसान उपलब्ध है, आना चाहिए। प्राइसिंग ट्रेंड फेवरेबल आना चाहिए। ओवरऑल रिस्क रिटर्न लो है, आना चाहिए। अपॉर्चुनिटी है, आना चाहिए। डिमांड वेरिएबिलिटी कम है, डिमांड बनी रहती है, डिमांड कम ही नहीं होती है आपकी, आना चाहिए। तो मार्केट अट्रैक्टिवनेस कई सारे फैक्टर से देखी और समझी जा सकती है। Size of the market, market growth rate, industry profitability, competitive intensity, availability of technology, pricing trend, overall risk of return in the industry, opportunity and demand variability. क्या ये सब समझ में आए आपको? क्या ये सब समझ में आए आपको? चलिए, तो अट्रैक्टिवनेस समझ में आ गई। अब आइए बिजनेस स्ट्रेंथ को समझ लेते हैं। ये तो हुई हमारी। अच्छा, इसके अलावा क्या है? नाइन्थ के बाद टेंथ और इलेवेंथ। टेंथ है सेगमेंट। सेगमेंट बड़ा है, सेगमेंट इज बिग, तो आना चाहिए। अगर आपका मार्केट सेगमेंट बहुत बड़ा है तो आपको आना चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रक्चर, मतलब डायरेक्ट रिटेलिंग के कई तरीके, डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रक्चर इज अवेलेबल, अगर अवेलेबल है तो आना चाहिए। तो डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रक्चर अगर आपके फेवरेबल में है, अवेलेबल है, तो आना चाहिए। अब हम बात करते हैं बिजनेस स्ट्रेंथ की। बिजनेस स्ट्रेंथ, उसके टिपिकल ड्राइवर्स कौन से हैं, बिजनेस स्ट्रेंथ को चलाने वाले कौन हैं? पहला, मार्केट शेयर कैसा है आपका, बिग। मार्केट शेयर आपका कैसा है, बिग, मतलब आपको बने रहना चाहिए। Number two, market share growth rate, market share growth rate favourable है तो आपको आना चाहिए या बने रहना चाहिए। प्रॉफिट मार्जिन्स इनफ है, आना चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी आपके लिए फेवर में है, आना चाहिए। ब्रांड इमेज अच्छी है, एक्सेलेंट है, गुड है, आना चाहिए।
Availability to compete on price and quality, ability है आपकी कंपीट करने की, यस एबिलिटी है, आना चाहिए। कस्टमर आपके साथ लॉयल है, यस आना चाहिए, बने रहना चाहिए। प्रोडक्शन कैपेसिटी लार्ज है आपकी, आना चाहिए, बने रहना चाहिए। टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी अवेलेबल है, आना चाहिए। Relatively cost position relative to other favourable है, आना चाहिए। मैनेजमेंट कैलिबर अवेलेबल है, आना चाहिए। तो आप बिजनेस स्ट्रेंथ को भी देख लें, उसके भी करीब बारह फैक्टर हैं। सेगमेंट का मतलब होता है हिस्सा या टुकड़ा, सेगमेंट का मतलब हिस्सा या टुकड़ा। अगर पूरे में से आपके पास साठ परसेंट मार्केट शेयर है तो आपके पास बड़ा सेगमेंट है, बड़ा सेगमेंट है आपके पास में। तो उसमें कितने पॉइंट थे? उसमें थे ग्यारह, इसमें है बारह। There are twelve business strength drivers. ग्यारह तो मार्केट अट्रैक्टिवनेस के लिए थे और बारह बिजनेस स्ट्रेंथ के लिए। और इससे बनती है ये हमारी बीसीजी मैट्रिक्स। ये बिजनेस स्ट्रेंथ को बता रही है, ये मार्केट अट्रैक्टिवनेस को बता रही है, strong, average, weak, high, medium, low, invest and expand, invest and expand, invest and select and earn, select and select and harvest, divest, harvest, divest, harvest. So this is our BCG, this is our GE model, stop light model, green, amber and red light. Clear है, क्लियर है, क्लियर है? बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ।
ओहो, गिनती गलत हो गई हमारी, आठ के बाद सीधा दस आ गया, नौ दस ग्यारह, दोनों में ग्यारह ग्यारह पॉइंट है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ओ जी क्लियर क्लियर हो गया, की करिए की करिए, ओ साडा कंसेप्ट क्लियर हो गया, की करिए की करिए, मिठाइयां वंडिए, भंगड़े पाइए, गिद्दे पाइए, नचिए टपिए, खुशियां मनाइए। तो देखें बिजनेस स्ट्रेंथ के ग्यारह टिपिकल ड्राइवर्स। मार्केट शेयर बड़ा होना चाहिए, market share growth rate favourable होना चाहिए, प्रॉफिट मार्जिन इनफ होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी फेवरेबल होनी चाहिए, ब्रांड इमेज एक्सेलेंट होनी चाहिए, ability to compete on price and quality में यस होना चाहिए, कस्टमर लॉयल्टी यस होनी चाहिए, प्रोडक्शन कैपेसिटी लार्ज होनी चाहिए, टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी अवेलेबल होनी चाहिए, रिलेटिव कॉस्ट पोजीशन फेवरेबल होनी चाहिए, मैनेजमेंट कैलिबर अवेलेबल होना चाहिए। ऐसी सब पोजीशन में हम कहते हैं आपके पास है बिजनेस स्ट्रेंथ अच्छी वाली। अब ये बिजनेस स्ट्रेंथ स्ट्रांग, एवरेज या वीक भी हो सकती है कंपनी के अनुसार। और तब हम थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स बनाएंगे। हॉरिजॉन्टल एक्सेस पे बिजनेस स्ट्रेंथ जिसकी तीन स्थितियां हैं, strong, average and weak. Vertical axis पे मार्केट अट्रैक्टिवनेस, तीन स्थितियां हैं, हाई, मीडियम एंड लो। ऐसे में हम डायगोनल पोजीशन पे येलो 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 कलर से भर देंगे और लिखेंगे select earn, select earn, select earn. Upper portion में हम इन्वेस्ट एक्सपेंड इन्वेस्ट एक्सपेंड करके हरा कलर भर देंगे और नीचे हम लाल कलर भर देंगे, harvest divest harvest divest harvest divest. Clear है, क्लियर है, क्लियर है। बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ। अब इससे नतीजा क्या मिलेगा हमें? इससे नतीजा क्या मिलेगा? ग्रीन कलर में हम इन्वेस्ट करेंगे, येलो में हम कॉशियसली आगे बढ़ेंगे, रेड में से हम बाहर निकल जाएंगे। सिंपल सी बात, देखो यही लिखा है। If a product falls in the green section, green में आता है, the business is at the advantage position, तो बिजनेस फायदे की स्थिति में है। टू रीप द बेनिफिट, फायदा उठाने के लिए the strategic decision can be expand और इन्वेस्ट। तो आप इन्वेस्ट करो, एक्सपेंड करो, ग्रोथ पाओ। तो ग्रीन सेक्शन में क्या करोगे आप? फेवरेबल पोजीशन देखते हुए एक्सपेंड करोगे, ग्रो करोगे।
यह है पहला। दूसरा क्या है, if the product is in the amber और येलो जोन, अगर आप येलो जोन में हैं, it needs caution and managerial discretion, तब आपको सोचना पड़ेगा मैनेजमेंट के लेवल पे कि क्या करना चाहिए अपनी स्ट्रेटेजिक चॉइसेस को बनाने के लिए। तो आपको सोचना पड़ेगा इस येलो जोन में आप कॉशियसली आगे बढ़े और अपनी चॉइसेस बनाएं कि करना क्या है। तीसरा, if the product is in the red zone, अगर आप रेड जोन में हो, it eventually lead to losses, इससे क्या होगा, आने वाले समय में नुकसान होंगे। That would make things difficult for the organisation. In such a cases appropriate strategy should be retrenchment, divestment and liquidation. तो आपको अप्रोप्रिएट स्ट्रेटजी अपनानी पड़ेगी जो क्या हो जाएगी, हार्वेस्ट डाइवेस्ट की, मतलब रिट्रेंच करना, डाइवेस्ट करना या लिक्विडेट करना रहेगा। बात आई क्या सबको समझ में? तो आप क्या करेंगे, एक्सपेंड या ग्रोथ पाएंगे हरे में, येलो में आप कॉशियसली आगे बढ़ेंगे और रेड वाले एरिया में आप रिट्रेंचमेंट, डाइवेस्टमेंट या लिक्विडेशन अपनाएंगे। This model is similar to BCG growth matrix. मैंने कहा ना बीसीजी जैसा है, लेकिन वो टू बाय टू था, ये थ्री बाय थ्री है अगर कंपैरिजन की बात करूं तो। There are differences. Firstly the market attractiveness replaces market growth rate. BCG में वो मार्केट ग्रोथ था, यहां उसका नाम मार्केट अट्रैक्टिवनेस है। As the dimension of the industry attractiveness include the broader range of factors, तो यहां पे तीन बाय तीन हो जाता है। Secondly competitive strength replaces market share. BCG में मार्केट शेयर था, यहां उसका नाम कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ है और डायमेंशन भी थ्री बाय थ्री की हो गई है। तो बीसीजी और इसमें अंतर क्या है? पहला, इसका नाम है बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप, इसका नाम है जनरल इलेक्ट्रिक। दूसरा टू इंटू टू है, ये थ्री इंटू थ्री है। तीसरा, यहां पोजीशन हाई और लो ही बनती है, यहां हाई, मीडियम और लो बनती है। बीसीजी में इसका नाम था market share versus market growth, यहां इसका नाम है मार्केट शेयर को हम यहां कहते हैं business position, business strength versus business strength versus market attractiveness, business strength versus market attractiveness.
तो ये दोनों में डिफरेंसेस हैं। तो ऐसा भी एक सवाल आ सकता है, what is the difference between the two, BCG और जीई में अंतर क्या है। बीसीजी का पूरा नाम है Boston consulting group method, GE का जनरल इलेक्ट्रिक है, ये टू बाई टू है, ये थ्री बाई थ्री है। ये हाई और लो में दो स्थितियों में बांटता है, ये हाई मीडियम लो तीन स्थितियों में बांटता है। Market share versus market growth के बीच में ग्राफ है, ये business strength versus market attractiveness के बीच में ग्राफ है। Batra Sir ने एक और सवाल आपको बातों बातों में तैयार कर दिया, ऐसे कोई नहीं पढ़ाएगा बेटा आपको। मैं उन अनफोर्सिन सवालों को भी देख पा रहा हूं जो इंस्टीट्यूट आपसे पूछ सकती है इन्फ्रेंस में, लेकिन बाकी के टीचर केवल किताब पढ़ के जो किताब में लिखा है वही बताएंगे। Batra Sir किताब के बियॉन्ड टीचर के दिमाग में एज एग्जामिनर और पेपर सेटर क्या आ सकता है, क्योंकि Batra Sir खुद भी रह चुके हैं बेटा एग्जामिनर और पेपर सेटर, तो मैं वो सवाल भी आपको बताऊंगा जो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। इसलिए आप Batra Sir के कहने के अनुसार अगर तैयारी करेंगे तो इस सब्जेक्ट में चालीस प्लस लाना सभी के लिए आसान है। और अगर आपको लगता है आज ये चौथा चैप्टर खत्म ही हो रहा है, ऑलमोस्ट खत्म ही कर दिया हमने, अब इसके बाद MCQ, summary chart, case scenario और डिस्क्रिप्टिव पढ़ने हैं, तो एक तरीके से चैप्टर चार पूरा हो गया, हमने अस्सी परसेंट कोर्स पूरा कर लिया। अगर आपको लगता है कि Batra Sir ने इस सब्जेक्ट को आपके साथ पढ़ा के जस्टिस किया है, आपने जो पे किया है सब्जेक्ट के लिए वो और जो आपको वैल्यू मिली उनमें रात दिन का अंतर है, इतने कम प्राइस पे बहुत ही high value value added product आपको मिला है, अगर आप इससे सेटिस्फाइड हैं तो आपकी ये मॉरल ड्यूटी बनती है आपके जो भी और फ्रेंड सर्कल में लोग हैं उन्हें इस कोर्स को रेफर करें। हम आपके रेफरेंस से उनको भी ये कोर्स आज भी 2500 में ही देने के लिए तैयार हैं। तो आपकी ड्यूटी बनती है जो इस सब्जेक्ट से हैं परेशान, उन्हें बेटा आप Batra Sir की क्लास सजेस्ट कर सकते हैं। अगर आप सेटिस्फाइड हो तभी करना, वरना मत करना। चलिए बताइए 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 बताइए, उन सारी चीजों को आपको हमने बता दिया जो कोई और नहीं बताएगा। चलिए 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 आगे चलते हैं। आरिश कह रहा है फुल्ली सेटिस्फाइड है हम तो।
आप अपने अपने शहरों में भी जिन बच्चों से संपर्क में आते हैं, जैसे आईटीटी ओटीटी की ट्रेनिंग पे आप जाते हैं, क्योंकि फाइनल से पहले वो करनी ज़रूरी है, आर्टिकलशिप से पहले करनी ज़रूरी होती है, या आप किसी ग्रुप में किसी और जगह पढ़ रहे हैं और वहाँ बच्चों से आपकी बातचीत होती है और आपको लगता है एसएम सब्जेक्ट को लेके वो बड़ी दुविधा में या वो पहले जिनसे कर रहे थे उतने सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप उन्हें रेफर कर सकते हैं। दो हज़ार पाँच सौ रुपये कोई ज़्यादा बड़ा प्राइस नहीं है, हम आपके रेफरेंस पे उन्हें इस पे देने के लिए तैयार है, वरना प्राइसेस बढ़ के वापस पुरानी पाँच हज़ार रुपये जा चुकी हैं। चलिए, तो फुल्ली सेटिस्फाइड, फुल्ली सेटिस्फाइड है। Okay, so this finishes our chapter.